हेलो एवरीवन, राधे राधे। आज के लेक्चर में मैं आप लोगों को mergers, acquisitions and corporate restructuring chapter के सारे कंसेप्ट डिटेल में रिवाइज करवाने वाला हूं। और जैसे ही अपना रिवीजन कंसेप्ट्स का कंप्लीट होगा उसके साथ ही मैं आपको जो कुछ स्पेसिफिक क्वेश्चंस है जिनमें स्पेसिफिक पॉइंट्स है वो भी मैं हाथ के हाथ आपको बता दूंगा। जो अपन ने रेगुलर लेक्चर में सारे क्वेश्चन सॉल्व करे थे उनको गो थ्रू अपन एक बार कर लेंगे। तो सबसे पहले अपन अपना रिवीजन स्टार्ट करें तो मैं आप लोगों को कुछ बातें बता देता हूं। देखिए ये जो चैप्टर है इसको अपन ने टोटल 5 पार्ट्स में कवर किया था, जिसमें अराउंड 24 टॉपिक्स अपन ने पढ़े हैं। तो इस चैप्टर को जब अपन ने स्टार्ट किया था तो मैंने बोला था आप लोगों को कि इस चार्ट को देख के घबराना नहीं है कि सर इतना बड़ा चैप्टर है, ये तो बहुत बड़ा चैप्टर है, बहुत सारे टॉपिक्स हैं, बहुत टफ तो नहीं होगा। तो मैंने आपको बोला था इससे आसान चैप्टर कोई नहीं है अगर इसको आपने समझ लिया। इस चैप्टर में टॉपिक्स बहुत सारे जरूर दिखते हैं पर छोटे छोटे से टॉपिक्स हैं जिनको एक बार आप समझ लो उसके बाद कुछ नहीं बचता है। तो ये चैप्टर सबसे आसान चैप्टर है, ये मैं अभी आपको गारंटी दे सकता हूँ। जो अपने रेगुलर लेक्चर्स में तो सारे क्वेश्चंस के साथ किया है, जो सिर्फ रिवीजन से कर रहे हैं मैं उन लोगों के लिए बता रहा हूँ कि इस चैप्टर में आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, बस जो मैं बताऊँगा वो आप फॉलो करते जाइएगा। तो इस चैप्टर के अंदर आपके कोई नए टॉपिक्स नहीं होते हैं, जो हम ऑलरेडी प्रीवियस चैप्टर्स में कोई टॉपिक्स पढ़े हैं या जो बेसिक्स हैं AFM के वही इस चैप्टर में काम में आते हैं, उन्हीं की एप्लीकेशन अलग तरीके से अपने को करनी है। तो देखिए इस चैप्टर में अपने को सीखना क्या है उसके लिए मैंने आपका फर्स्ट पार्ट बनाया है, part first introduction to mergers, acquisitions and corporate restructuring. इसमें आपको सबसे पहले कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग का मतलब समझना पड़ेगा, उसके बाद आपको समझ में आएगा कि ये चैप्टर आपको क्या सिखाना चाहता है। तो सबसे पहले मैंने टॉपिक बनाया मीनिंग ऑफ कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग। तो कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग का क्या मतलब है, तो सर क्या एग्जाम में ये पूछने वाला है? एग्जाम में ये सब नहीं पूछता, आपको बस पता होना चाहिए ताकि आप समझ पाओ कि इस चैप्टर में आप क्या सीखने वाले हो। तो कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग का मतलब एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कंपनी अपने ऑपरेशंस को रीऑर्गेनाइज करती है, कंपनी अपने बिजनेस को रीऑर्गेनाइज करती है ताकि वो अपनी एफिशिएंसी बढ़ा सके, अपनी कंपनी अपने बिजनेस में ग्रोथ ला सके। तो कंपनी अपने ऑपरेशंस को, अपने बिजनेस को रीऑर्गेनाइज करना चाहती है ताकि वो अपने अंदर एफिशिएंसी ला सके या अपने अंदर ग्रोथ ला सके। तो इसको अचीव करने के लिए बहुत सारे तरीके होते हैं जिन्हें बोला जाता है टाइप्स ऑफ कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग। उनमें से आपके कुछ वेज मैंने कुछ टाइप्स यहाँ पे नोट डाउन करे हैं, mergers and acquisitions, demerger, reconstruction जिसे आप फाइनेंशियल रिस्ट्रक्चरिंग भी बोलते हो, stock split up, bonus issue, equity buyback जिसे आप ओनरशिप रिस्ट्रक्चरिंग भी बोलते हो। तो ये 6 टाइप्स ऑफ कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग है और यही जो 6 टाइप्स ऑफ कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग है ये आपके सिलेबस का पार्ट है इस चैप्टर का, जो आपको इस चैप्टर में पढ़ना है। तो सर इस चैप्टर में ये सब पढ़ना क्या है, तो इसका एक बार मैं बेसिक आपको बताता हूँ, बाकी जैसे जैसे अपन इन टॉपिक्स में आगे बढ़ेंगे इन सभी टॉपिक्स को अपने को डिटेल में पढ़ना है तो और डिटेल में डिस्कशन हो जाएगा। सबसे पहले मैं MERGERS एंड ACQUISITIONS की बात करूँ तो ये आपने पढ़ा है ऑलरेडी कहीं ना कहीं। MERGERS एंड ACQUISITIONS का मतलब क्या है, मैं सामने वाली कंपनी को खरीदना चाहता हूँ, उसको खरीद के अपने अंदर मर्ज करना चाहता हूँ। तो MERGERS एंड ACQUISITIONS आपने अमालगमेशन के नाम से इंटरमीडिएट में अकाउंटिंग पढ़ी होगी, फाइनल में भी आप एफआर में इस चीज़ की अकाउंटिंग पढ़ते हो इंडियस के अकॉर्डिंग। तो MERGERS एंड ACQUISITIONS बहुत बार आपने पढ़ा है लेकिन अकाउंटिंग के पर्सपेक्टिव से। ऐसे Demerger क्या होता है, Demerger यानी कंपनी अपनी जो बिजनेस है उसमें मान लीजिए कंपनी के दो बिजनेस थे, एक लैपटॉप का एक मोबाइल का, एक ही कंपनी के अंदर।
कंपनी को लगता है कि उसका टॉप मैनेजमेंट लैपटॉप के बिजनेस पे तो फोकस कर रहा है पर मोबाइल पे नहीं कर रहा, तो कंपनी क्या कर रही है, उस मोबाइल के डिवीजन को निकाल के एक दूसरी कंपनी क्रिएट कर रही है, ताकि वो दूसरी कंपनी के अंदर उस बिजनेस पे पूरा का पूरा फोकस बना रहे, वो बिजनेस भी आगे ग्रोथ करे। तो ये होता है Demerger. ऐसे रिकंस्ट्रक्शन, जिसे आप फाइनेंशियल रिस्ट्रक्चरिंग बोलते हो, तो ये आपने पढ़ा है Internal Reconstruction के नाम से इंटरमीडिएट तक अकाउंटिंग के अंदर, कि कंपनी एकदम इंटरनली हालत खराब है कंपनी की फाइनेंशियली, तो कंपनी अपने आप को रिकंस्ट्रक्ट करती है, क्यों करती है, क्या करती है, वो सब डिटेल में वापस देखेंगे अपन। इसके बाद स्टॉक स्प्लिट अप, कंपनी अपने शेयर्स का स्प्लिट अप करती है। Bonus Issue, यानी कंपनी अपने शेयर होल्डर्स को फ्री बोनस शेयर्स इशू करती है। Equity Buyback, यानी कंपनी क्या करती है, मार्केट में जितने भी उसके आउटस्टैंडिंग शेयर्स है उनमें से कुछ शेयर्स वापस बाय कर लेती है शेयर होल्डर्स से, ताकि जो ओनरशिप का स्ट्रक्चर है वो चेंज कर सके, कंपनी को ऐसा करने की रिक्वायरमेंट हो तो। ये 6 तरीके के कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग है और मैं आपको बताऊं ये 6 के 6 आपने कहीं ना कहीं पढ़े हुए हैं, लेकिन अकाउंटिंग के अंदर आपने इंटरमीडिएट लेवल तक कहीं ना कहीं इन सब की अकाउंटिंग सीखी हुई है। लेकिन अकाउंटिंग की बात करिए तो क्या सर इस चैप्टर के अंदर हमें इन सारे टाइप्स ऑफ कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग की वापस से अकाउंटिंग दी गई है इस सब्जेक्ट के अंदर, वापस से एक साथ सभी की अकाउंटिंग पूछी जाएगी? तो ये पॉइंट आपका यहीं क्लियर हो जाना चाहिए। सब्जेक्ट अकाउंटिंग नहीं बताता, ये सब्जेक्ट डिसीजन मेकिंग की बात करता है। तो यहाँ कोई अकाउंटिंग नहीं पढ़नी है इन सब्जेक्ट की। तो सर इनमें सीखना क्या है, इन 6 टॉपिक्स के अंदर हम इस सब्जेक्ट में क्या सीखेंगे? तो बहुत सिंपल सी बात है। देखिए यहाँ आपको डिसीजन मेकिंग करनी है। अगर मैं मर्जर एंड एक्विजिशन का एग्जाम्पल लूँ तो मैं ए लिमिटेड हूँ, सामने मेरे रिलायंस लिमिटेड। मेरा बचपन से जुनून है रिलायंस लिमिटेड को खरीद के अपने अंदर मर्ज करने का, उसे खरीदने का। तो मुझे डिसीजन मेकिंग करनी है कि इसको खरीदने से मेरे ऊपर इंपैक्ट क्या आएगा, या सामने वाली कंपनी के शेयर होल्डर्स पे क्या इंपैक्ट आएगा, मर्जर से क्या फ़ायदा होगा, क्या नुकसान होगा, हमारी मार्केट प्राइस क्या हो जाएगी, कितना पैसा देना चाहिए, ये सारी कैलकुलेशंस यानी डिसीजन मेकिंग के लिए जो जो कैलकुलेशंस करनी होती है वो सब करनी है। ऐसे demerger, reconstruction, stock split up, bonus issue, equity buyback, इन सब में भी आपको डिसीजन मेकिंग वाली कैलकुलेशन करनी है कि अगर मान लो मैं Bonus Issue करूँ तो मेरी कंपनी के अर्निंग्स पे क्या फर्क पड़ जाएगा, मेरी कंपनी की मार्केट प्राइस पे क्या फर्क पड़ जाएगा, ऐसे Equity Buyback करने से कंपनी की मार्केट प्राइस पे क्या इंपैक्ट आ जाएगा, ये सब डिसीजन मेकिंग वाला पार्ट करना है। यानी ये जो सब्जेक्ट है ना, आपको ट्रांजेक्शन होने से पहले काम में आता है। मान लीजिए आपने मर्जर एंड एक्विजिशन कर लिया तो उसके बाद ट्रांजेक्शन हो गया, अब आपका जो इंपैक्ट आना था वो एक्चुअल में आ गया होगा, आपको ये डिसीजन मेकिंग की बात नहीं रही, अब तो डायरेक्टली जाओ अकाउंट्स की बुक्स में अकाउंटिंग कर लो। तो जब ट्रांजेक्शन हो जाता है उसके बाद का काम अकाउंटिंग सब्जेक्ट का होता है, और ट्रांजेक्शन से पहले वाला जो फेज होता है उस वक्त इस सब्जेक्ट का रोल प्ले होता है, क्योंकि उस वक्त आपको डिसीजन मेकिंग करनी होती है कि ये ट्रांजेक्शन करना है कि नहीं करना। तो इस सब्जेक्ट के अंदर ये जो कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग के टाइप्स हैं, इन सब में आपको डिसीजन मेकिंग वाला पार्ट करना है कि आपका ट्रांजेक्शन होने वाला है तो क्या आपको ये ट्रांजेक्शन करना चाहिए नहीं करना चाहिए, उसके बेसिस पे आप चेक करोगे कुछ इंपैक्ट्स वगैरह निकाल के। समझ में आया? तो ये सब आपको इस चैप्टर में सीखना है। तो सर इस चैप्टर का नाम कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग होना चाहिए। ये तो कोई डिटेल बातें हैं जो रेगुलर लेक्चर्स में मैं डिस्कस करता हूं, पर यहाँ पे भी एक बार बता देता हूँ।
क्योंकि सर हमें तो कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग के सारे टाइप्स डिस्कस करने हैं, पर इस चैप्टर का नाम तो merger acquisitions and corporate restructuring है, तो ऐसा क्यों? तो सर यहाँ पे जो मर्जर एंड एक्विजिशन वाला जो टाइप है ना कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग का, इंस्टीट्यूट का मेन फोकस इसी टाइप के ऊपर है इस चैप्टर में। इस चैप्टर में जब भी एग्जाम में क्वेश्चन आता है ना, मेन इसी टाइप के ऊपर आता है, मर्जर एंड एक्विजिशन से रिलेटेड ही क्वेश्चन पूछा जाता है। बाकी जितने भी टाइप्स है ना, बाकी अदर जो भी टाइप्स है कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग के, उनमें छोटे छोटे से पॉइंट्स हैं, वो तो फटाफट से कंप्लीट हो जाएंगे एक बार आपका ये कंप्लीट हो गया तो। उनमें तो कुछ ज़्यादा है भी नहीं और उनमें ज़्यादा क्वेश्चन एग्जाम में पूछे भी नहीं जाते। मेन फोकस इसी पे है, तो इस वजह से इंस्टीट्यूट ने मर्जर एंड एक्विजिशन नाम रखा और फिर बोल दिया other types of corporate restructuring भी पढ़ लो, इसलिए merger acquisition and corporate restructuring इस चैप्टर का नाम है। तो इस चैप्टर में क्या सीखना है वो आपको क्लियर हो गया, तो अब अपन आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले अपना जो मेन फोकस है इस चैप्टर में किस चीज़ के ऊपर है, mergers एंड एक्विजिशन। तो मर्जर एंड एक्विजिशंस के मैं कुछ बेसिक्स बता रहा हूँ इंट्रोडक्शन वाले पार्ट के अंदर। देखिए जो बेसिक्स है इनके कोई डायरेक्टली क्वेश्चन नहीं आते। मैं आपका मेरा जो पढ़ाने का तरीका आपको मालूम है, पूरा स्ट्रक्चर से मैं पढ़ाता हूँ आप लोगों को। तो सबसे पहले अपन कोई बेसिक्स की जरूरत होती है तो वो देखते हैं। एक तो मैंने आपको पूरे सब्जेक्ट रिलेटेड स्पेसिफिक बेसिक्स जो थे सब्जेक्ट रिलेटेड पूरे सभी चैप्टर्स में काम में आने वाले, वो मैंने एक बार स्टार्टिंग में दे दिए थे। वो तो आपके हर चैप्टर में काम में आएंगे और इस चैप्टर में भी काम में आते हैं। जब अपने क्लास में सॉल्यूशन किए थे तो आपको याद होना चाहिए, सारे बेसिक्स काम में आए थे जो AFM के अपन ने देखे थे, तो वो तो आपको रिवाइज सबसे पहले कर लेने होते हैं। इसके बाद ये स्पेसिफिक बेसिक्स है मर्जर एंड एक्विजिशन के क्वेश्चंस के। अगर मर्जर एंड एक्विजिशन आपको पढ़ना है तो ये बेसिक्स आपको सबसे पहले पता होने चाहिए। अगर ये ही नहीं पता ना तो जब आप आगे मर्जर एंड एक्विजिशन की कैलकुलेशंस वगैरह में जाओगे तो आप हमेशा डाउट में रहोगे, कहीं ना कहीं आप अटकोगे, आपका लॉजिक ही क्लियर नहीं रह पाएगा। तो ये ध्यान से सुनने के लिए मैं हमेशा बोलता हूँ, तो इस बेसिक पे हमेशा फोकस होना चाहिए। अब mergers एंड एक्विजिशन के बेसिक में सबसे पहले मैंने लिखा है meaning of merger and acquisition. Mergers and acquisition का मतलब क्या है, जिसे अपन शॉर्ट में M&A बोल रहे हैं, इसका मीनिंग क्या है सर? सबसे पहले यही पता होना चाहिए मर्जर और एक्विजिशन का मतलब क्या है। तो सर ये एग्जाम में आएगा नहीं, मीनिंग वगैरह कुछ एग्जाम में नहीं आएगा इनका। तो ये क्यों पढ़ रहे हैं सर? एक तो आपको पता होना चाहिए क्यों पढ़ रहे हैं। दूसरी चीज इसके अंदर मैं कोई स्पेसिफिक पॉइंट बताऊंगा कि इंस्टीट्यूट मर्जर एंड एक्विजिशन का क्या मतलब समझता है इस चैप्टर में, डिसीजन मेकिंग के पर्पज से FM के सिलेबस में क्या मीनिंग है वो आपको पता होना चाहिए। वो क्वेश्चन में बहुत रेलिवेंसी रखेगा, अभी मैं बताऊंगा किस तरीके से रेलिवेंसी रहेगी। तो मर्जर एंड एक्विजिशन का जो मीनिंग है वो है it occurs when one company buys another company, यानी जब एक कंपनी दूसरी कंपनी को खरीद लेती है और अपने अंदर मर्ज कर लेती है, इसे आप बोलोगे merger and acquisition. That is unification of two entities into one, यानी दो कंपनी मिलकर एक कंपनी बना रहे हैं, दो अलग अलग कंपनी मिलकर एक कंपनी बन रहे हैं। अपना एग्जाम्पल याद रखो, ये फिक्स एग्जाम्पल है जिससे मैंने आपको पूरा चैप्टर क्लियर करवाया था रेगुलर क्लास में। मैं हूं ए लिमिटेड, सामने रिलायंस लिमिटेड। मेरा बचपन से जुनून था रिलायंस लिमिटेड को अपना बनाने का, तो मैं रिलायंस लिमिटेड को खरीद के लेके आ रहा हूं, उसे अक्वायर कर रहा हूं और अक्वायर करके अपने अंदर मर्ज कर रहा हूं, अक्वायर करके अपने अंदर मर्ज कर रहा हूं। यानी मैं एक कंपनी हूं जो दूसरी कंपनी को खरीद रहा है और अपने अंदर मर्ज कर रहा है। इससे क्या हो रहा है, दो एंटिटीज मिलके एक एंटिटी हो रहे हैं। समझ में आई बात? ये आपको हमेशा ध्यान रखना है। अब मैं आपको कुछ स्पेसिफिक बातें बताता हूँ।
देखिए जैसे ही मैंने ये मीनिंग बोला ना तो आपके मन में आएगा, कुछ लोग है ना अकाउंटिंग वाले पार्ट से लिंक करने लग जाते हैं। मैं आपको बता देता हूँ, कोई भी जब चैप्टर पढ़ो, कोई भी सब्जेक्ट पढ़ो तो उस सब्जेक्ट के बाहर आपको नहीं निकलना है। जब आप एफएम पढ़ रहे हो तो अकाउंटिंग या कोई दूसरे सब्जेक्ट को बीच में नहीं लाना है, क्योंकि हर जगह अपने अलग कंसेप्ट होते हैं, अपना अलग सोचने का तरीका होता है। ये मैं आपको हर बार रेगुलर क्लास में बोलता हूँ, यहाँ पे भी वापस बोल रहा हूँ, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स गलती करते हैं। जो अदर स्टूडेंट्स होंगे उनकी तो ये हमेशा गलती होगी, क्योंकि उनका आदत होती है लिंक करने की, जहाँ लिंकेज नहीं लग रही वहाँ पर भी। तो आपको ये लिंकेज कभी भी नहीं करनी है, क्योंकि जिन्होंने अकाउंटिंग पढ़ी होगी मर्जर एंड एक्विजिशन की, बहुत डिटेल में अकाउंटिंग हम पढ़ते हैं एफआर के अंदर भी, तो वहां जब अकाउंटिंग पढ़ते हैं ना तो वहां हम समझते हैं कि सर मर्जर का तो ये मीनिंग होता है, एक्विजिशन का ये मीनिंग होता है, इस वाले केस को तो एक्विजिशन बोलते हैं, इस केस को मर्जर बोलते हैं। मर्जर में ये सोचने का तरीका होता है, उसके अकॉर्डिंग ये अकाउंटिंग होनी चाहिए, एक्विजिशन में ये सोचने का तरीका है, इसके अकॉर्डिंग ये अकाउंटिंग होनी चाहिए। पूरा डिटेल में पढ़ाया जाता है। किसी स्टूडेंट ने ध्यान से फोकस से वो अकाउंटिंग में पढ़ा होगा तो वही इन चीज़ों को लिंक करने लगता है। तो वो सोचता है सर मर्जर एक्विजिशन का वहां तो अलग मीनिंग बताया था और यहाँ मर्जर एंड एक्विजिशन का सेम मीनिंग बता रहे हो। बिल्कुल, जब भी आप डिसीजन मेकिंग की बात करोगे ना तो मर्जर और एक्विजिशन दोनों वर्ड का सेम मीनिंग होगा। क्वेश्चन में मर्जर लिखा जाए, एक्विजिशन लिखा जाए या मर्जर एंड एक्विजिशन लिखा जाए, कभी भी डिफ्रेंशिएट नहीं करोगे, सेम मीनिंग है। मीनिंग क्या है? सामने वाले को खरीद रहे हो और अपने अंदर मर्ज कर रहे हो। इससे क्या हो रहा है, सामने वाली कंपनी सेपरेटली रन करना बंद कर देगी, सेपरेटली उसकी कोई एग्जिस्टेंस नहीं बचेगी। मैंने सामने वाली रिलायंस लिमिटेड को उठाया और अपने अंदर मर्ज कर दिया। देखो डिसीजन मेकिंग के पर्पज से आपको इनका डिटेल्ड बाइफर्केशन करने की जरूरत नहीं होती कि ये वाला सिनेरियो मर्जर है, ये वाला एक्विजिशन है। वो अकाउंटिंग के लिए सोचने के तरीके हैं, अकाउंटिंग के रूल्स उस अकॉर्डिंग है, इसलिए अकाउंटिंग के टाइम सोचते हैं। डिसीजन मेकिंग में ये नहीं सोचा जाता कि ये वाले सिनेरियो में फॉलो हो रहा है या ये वाले सिनेरियो में फॉलो हो रहा है। यहाँ तो हमें डिसीजन मेकिंग करनी है सामने वाले को खरीदने की, तो एक ही थॉट प्रोसेस माइंड में रखना जो इंस्टीट्यूट भी चलाता है। इंस्टीट्यूट का सभी क्वेश्चंस में ये थॉट प्रोसेस रहेगा, ये माइंड में फिट कर लेना। आप सामने वाली कंपनी को खरीद रहे हो, मैं सामने वाली कंपनी को खरीद रहा हूं और उसे अपने अंदर मर्ज कर रहा हूं, इसे ही आप बोलोगे मर्जर एंड एक्विजिशन। चाहे मैं इसे मर्जर बोलूं, एक्विजिशन बोलूं, अब ये आपको क्लियर हो जाना चाहिए। समझ में आया? जैसे मैं सामने वाले को खरीदूंगा, अपने अंदर मर्ज करूंगा, सामने वाली कंपनी अलग से रन होना बंद हो जाएगी, सेपरेट, उसकी कोई एग्जिस्टेंस नहीं बचेगी, वो कंपनी सेपरेटली बंद हो जाएगी क्योंकि उसको मैंने अपने अंदर मर्ज कर लिया। यानी अक्वायरर कंपनी जो है वो अपना स्कोप बढ़ा रही है, अक्वायरर कंपनी अपना लेवल बढ़ा रही है मर्जर एंड एक्विजिशन से। मैं एक और एग्जाम्पल से आपको क्लास में बताया था जो कि फालतू था, बट फिर भी मैंने बोला था इससे आपको समझ में आएगा। देखिए मैंने क्या बोला था, मान लीजिए कि मेरी एक बिल्डिंग है, मेरी एक बिल्डिंग है एक फ्लोर की और एक और बिल्डिंग है बगल में एक फ्लोर की। मैंने क्या किया, जो दूसरी एक फ्लोर वाली बिल्डिंग थी ना, इसको अपनी बिल्डिंग के ऊपर लाके चिपका दिया। मेरी एक फ्लोर की बिल्डिंग है, एक दूसरी एक फ्लोर की और बिल्डिंग थी, उसको अपने ऊपर लाके चिपका लिया, तो मेरी बिल्डिंग क्या हो गई, 1 + 1 2 फ्लोर की। पर सामने वाली जहां बिल्डिंग थी वो जगह खाली हो गई। तो बस यही है आपका डिसीजन मेकिंग के लिए एफएम में आपको मर्जर एंड एक्विजिशन को इसी तरीके से समझना है। सामने वाली कंपनी को उठाया यानी एक्वायर किया और अपने अंदर मर्ज कर लिया, तो सामने वाली कंपनी सेपरेटली रन करना बंद हो गई और मेरा स्कोप, मेरा लेवल बढ़ गया। मैं कौन, अक्वायरर।
यानी अब मेरा लेवल बढ़ गया MERGER के बाद, यानी मर्ज्ड एंटिटी का लेवल बढ़ जाता है MERGER के बाद, यानी अक्वायरर का लेवल बढ़ता है, अक्वायरर का लेवल बढ़ता है, ये आपको पता होना चाहिए। बस ये आपका पॉइंट क्लियर है ना, तो कभी भी क्वेश्चन में नहीं अटकोगे, वरना बस हमेशा अटकते रहोगे सर MERGER का तो हम ये मतलब समझते थे, एक्विजिशन का ये, इसलिए मैंने यहाँ पे टाइम दिया आपको। इसके बाद देखिए परचेजिंग कंपनी जो है, जो कंपनी खरीद रही है उसे आप हमेशा अक्वायरर कंपनी बोलोगे, और जो कंपनी बिक रही है, सेलिंग कंपनी जो है, उसे आप टारगेट कंपनी बोलोगे, टारगेट बोलोगे। ये आपका इस चैप्टर में कॉमन वर्डिंग है जो हर क्वेश्चन में हर जगह कंसेप्ट समझते वक्त काम में आएगी, तो ये माइंड में फिट बैठा लेना, ठीक है। यानी जो कंपनी खरीद रही है, मैं हूं ए लिमिटेड, मैं खरीद रहा हूं रिलायंस को, तो मैं तो हूं अक्वायरर। सामने वाली कंपनी क्या हो रही है, बिक रही है, रिलायंस को खरीद रहा हूं तो वो बिक रही है ना, तो उसे आप बोलोगे टारगेट। टारगेट क्यों? क्योंकि बचपन से मेरे टारगेट पे थी ना, बचपन से मेरा जुनून था ना उसको खरीदने का, तो मेरे टारगेट पर थी वो कंपनी, इसलिए सामने वाली को टारगेट कंपनी बोला जाता है। तो ये है meaning of merger and acquisition, जो आपको क्लियर होना चाहिए डिसीजन मेकिंग के पर्पज से। पूरे चैप्टर में यही एक कॉमन मीनिंग रहेगा, इसमें कोई if and but आपको नहीं लगाना है। इसके बाद इसमें एक और पॉइंट है जो ध्यान से सुन लेना। देखिए अब सामने वाली कंपनी को मैं खरीदूंगा, तो जब भी आप कोई भी चीज़ खरीदते हो तो वो फ्री में तो आती नहीं है, उसके बदले पैसा देना पड़ता है। पैसा किसको देते हो? मालिक लोगों को। मान लीजिए बाजार से आपको लैपटॉप खरीदना है तो आप लैपटॉप खरीद के लाओगे तो उसके मालिक को पैसा दोगे। सेम ऐसे ही जब मैं कोई कंपनी खरीद रहा हूँ तो उसके मालिक को मुझे पैसा देना पड़ेगा। कंपनी के मालिक कौन होते हैं? Share holders. तो टारगेट कंपनी के जो शेयर होल्डर्स हैं उनको मुझे कंसीडरेशन देना पड़ेगा। टारगेट कंपनी के शेयर होल्डर्स को मुझे कंसीडरेशन देना पड़ेगा क्योंकि वो उसके ओनर है। सर शेयर होल्डर्स कौन से? इक्विटी की प्रेफरेंस। मैंने आपको बेसिक्स ऑफ AFM के टाइम पे क्लियर कर दिया था, प्रेफरेंस कभी एग्जिस्ट करता ही नहीं है। कोई एक आध क्वेश्चन में कभी किसी टॉपिक में मिलता है, वरना कहीं नहीं मिलता, इस चैप्टर में तो वैसे ही नहीं मिलता, ठीक है। तो प्रेफरेंस को तो भूल जाओ क्योंकि वो प्रैक्टिकली एग्जिस्ट ही नहीं करता। अदरवाइज ये इक्विटी होता है तो हम इक्विटी शेयर होल्डर्स ही मानते हैं। जब शेयर होल्डर्स वर्ड वगैरह मैं लिखूं तो हमेशा इक्विटी की बात हो रही है। ये मैंने बेसिक्स ऑफ AFM के टाइम पे अजम्पशन आपको बता दी थी, ठीक है। हमेशा इक्विटी की बात होती है, इक्विटी वाले मालिक होते हैं। तो टारगेट कंपनी के शेयर होल्डर्स यानी उसके ओनर्स को मेरे को कंसिडरेशन देना पड़ेगा। तो सर कंसिडरेशन जो दिया जाता है ना, उसको देने के दो तरीके हैं। कंसिडरेशन जो मैं पे करूंगा सामने वाली कंपनी को खरीदने के लिए, उसको डिस्चार्ज करने के, उसको देने के दो तरीके हैं। एक तो क्या है, मैं सामने वाली कंपनी के शेयर होल्डर्स को, ओनर्स को कैश पे कर दूं। मैं बोलूँ ये लो कैश और ये तुम्हारी कंपनी मेरे नाम करो और अब तुम निकल लो। सिंपल सा तरीका है भाई, तुम कैश लो, कंपनी मेरे नाम करो, निकल लो, ये सिंपल सी बात है। तो बाई पेइंग कैश, मैं कंसिडरेशन कैश में भी पे कर सकता हूँ, जिसे कैश ऑफर बोला जाता है। मैं सामने वाले को कैश में ऑफर दे रहा हूँ। एक दूसरा तरीका और होता है, by issuing equity shares of acquirer company. By issuing equity shares of acquirer company, जिसे शेयर ऑफर भी बोलते हैं। ये क्या तरीका है, मैं सामने वाली कंपनी खरीदने गया तो मैंने सामने वाली कंपनी खरीदने की बात करी और मैंने उसके शेयर होल्डर्स को बोला, मैंने बोला कि देखो भाई लोगों, तुम्हें पैसा चाहिए जितना तुम्हारी कंपनी का पैसा बनता है, मान लो तुम्हारी कंपनी का 10 करोड़ रुपया बनता है, हमारी ये बात हुई। तो एक तो था कि मैं 10 करोड़ कैश में दूं और कंपनी ले लूं। दूसरा मैंने बोला देखो तुम्हें 10 करोड़ रुपए जितना पैसा चाहिए ना, तो मैं 10 करोड़ का कैश नहीं दे रहा, एक काम करता हूँ मैं मेरी कंपनी के इक्विटी शेयर तुम लोगों को इशू कर देता हूँ। भाई मैं मेरी कंपनी के इक्विटी शेयर तुम लोगों को इशू कर देता हूँ, तुम्हें तो कंसिडरेशन से मतलब है ना, मैं 10 करोड़ रुपीज जितने इक्विटी शेयर दे देता हूँ।
तुम्हें तो 10 करोड़ जितने अमाउंट की जरूरत है ना उस कंपनी को बेचने के लिए, तो मैं उतने अमाउंट का तुम्हें मेरी कंपनी के इक्विटी शेयर इशू कर देता हूँ। भाई कंसिडरेशन तो किसी भी फॉर्म में दिया जा सकता है, कैश भी दे सकता हूँ या कोई और चीज़ दे सकता हूँ उतनी वर्थ की। तो मैंने अपनी कंपनी के इक्विटी शेयर इशू कर दिए, जिसे बोला जाता है शेयर्स ऑफर। मैंने सामने वाले को अपने शेयर ऑफर करे। अक्वायरर, मैं अक्वायरर ही तो हूँ, ये ध्यान से देखना, अक्वायरर शेयर ऑफर कर रहा है। यहाँ पे बहुत लोग कंफ्यूजन में आ जाते हैं, यहाँ कंफ्यूजन नहीं होना, मेरे को उसकी कंपनी खरीदनी है, उसके बदले मैं अपनी जेब से या तो कैश दे दूँ या फिर मेरी कंपनी के इक्विटी शेयर इशू करके दे दूँ। तो मैं अपनी कंपनी के इक्विटी शेयर इशू करके दे रहा हूँ, तो अक्वायरर अपने इक्विटी शेयर इशू करके दे देता है टारगेट के शेयर होल्डर्स को कंसिडरेशन ग्रुप में। इसका एक और एग्जांपल, जनरल एग्जांपल से मैंने बताया था आपको। मैं मार्केट में गया मान लो एक दिन लैपटॉप खरीदने, सामने वाले ने बोला 1 लाख रुपए का, मैंने जेब से 1 लाख रुपए निकाला, दिया और लैपटॉप अपने नाम किया, कोई दिक्कत नहीं। अब दूसरा सिनेरियो देखिए, मान लीजिए मैं एक बहुत बड़ा आदमी हूँ, बहुत बड़ी कंपनी का मालिक हूँ, मैं लैपटॉप खरीदने पहुंच गया एक दिन दुकान पे और 1 लाख रुपए का लैपटॉप था। मैंने बोला यार ये लैपटॉप दे, उसने बोला सर 1 लाख रुपए दीजिए। मैं बोला यार मैं बहुत बड़ी कंपनी का मालिक हूँ, जेब में कैश वैश लेके नहीं घूमता। बोला सर अब कुछ तो देना पड़ेगा, कंसिडरेशन तो देना ही पड़ेगा, मतलब फ्री में कैसे दे दूँ लैपटॉप। मैंने बोला बात तो सही है, लेकिन देख मेरी कंपनी बहुत बड़ी कंपनी है, तुझे भी मालूम है। बोला हाँ सर। तो एक काम करना, मैं तुझे मेरी कंपनी के 1 लाख रुपीज़ के वर्थ के इक्विटी शेयर दे देता हूँ, तो तू मुझे लैपटॉप दे दे। बोला हाँ सर कोई दिक्कत नहीं है, मुझे तो कंसिडरेशन से मतलब आपकी कंपनी के शेयर लेके मैं तो खुश हूँ, वैल्यू बढ़ेगी मेरी तो, और नहीं भी बढ़ेगी तो अभी रिडीम मार्केट में शेयर बेच के मैं 1 लाख वापस ले लूँगा, मतलब 1 लाख रुपये मिल जाएंगे मुझे। समझ में आई? तो कंसिडरेशन तो मैं किसी भी फॉर्म में दे सकता हूँ, बस म्यूचुअल एग्रीमेंट होना चाहिए। समझ में आया? तो ये दो तरीके हैं कंसिडरेशन देने के सामने वाली कंपनी के शेयर होल्डर्स को। आप उससे सामान खरीदो, आप नॉर्मल तरीके से सोचो कंपनी खरीदना एक सामान खरीदने जैसा, उसके बदले कंसिडरेशन। अब देखो ये दो तरीके हैं ना कंसिडरेशन देने के, इसी पे चैप्टर पूरा टिका हुआ है आपका। कैसे टिका हुआ है सर इस पे चैप्टर, ध्यान देना। देखिए ये वाला जो शेयर ऑफर वाला तरीका है और एक ये कैश ऑफर। आपको जो मैंने 5 पार्ट दिए थे इस चैप्टर के, जिसमें मैंने बोला कि 5 पार्ट में पढ़ाऊंगा, तो पार्ट सेकंड है merger and acquisition through shares offer और पार्ट थर्ड है merger and acquisition through cash offer। यानी जब आप शेयर में ऑफर करोगे कंसिडरेशन, तो ऐसे केस में जब मर्जर एंड एक्विजिशन होगा तो उसमें क्या क्या कैलकुलेशंस इन्वॉल्व होंगे डिसीजन मेकिंग में, वो अपन सीखेंगे। और जब हम कैश में ऑफर करेंगे कंसिडरेशन सामने वाले को, तो ऐसे केस में मर्जर एंड एक्विजिशन में क्या क्या कैलकुलेशंस इन्वॉल्व होंगी डिसीजन मेकिंग में, वो अपन थर्ड पार्ट में सीखेंगे। मैं आपको बता दूं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इन्हीं के अपने पास सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस होते हैं, पार्ट सेकंड और थर्ड, जिसमें भी सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है पार्ट सेकंड, ये वाला शेयर ऑफर के थ्रू कंसिडरेशन देने वाला। मोस्टली क्वेश्चंस एग्जाम में इसी पार्ट से आते हैं, इसको ढंग से समझ लो, उसके बाद तो चैप्टर में कुछ भी नहीं है। ठीक है, तो ये था आपका बेसिक्स में सबसे पहला पॉइंट। इसके बाद देखिए बेसिक्स में नेक्स्ट पॉइंट, बेसिक्स में नेक्स्ट पॉइंट क्या है, promoters and non promoters holding in a company. ये क्या चीज़ है, इसके लिए समझिए एक बार आप लोग। एक कंपनी जो है वो मार्केट में इक्विटी शेयर्स इशू करती है। एक एग्जांपल मैंने आपको दिया था, उसी एग्जांपल से समझते हैं अपन।
देखिए अपन रिलायंस लिमिटेड का एग्जाम्पल लेते हैं। रिलायंस लिमिटेड जो कंपनी है, सामने वाली कंपनी सपोज, उस कंपनी ने मार्केट में 1 लाख शेयर्स इशू करे हुए हैं, ठीक है, 1 लाख शेयर्स इशू करे हुए हैं, जिन्हें बोला जाता है number of equity shares outstanding. देखो कोई भी कंपनी जो मार्केट में इक्विटी शेयर्स इशू करती है तो वो इक्विटी शेयर्स को आप बोलते हो number of equity shares outstanding. ये बेसिक वर्डिंग है, ये आपको पता होनी चाहिए, पूरे चैप्टर में काम में आएंगी ये वर्डिंग्स। तो ये जो इक्विटी शेयर आउटस्टैंडिंग वर्डिंग है ये आप 11th class से सीखते आ रहे हो, जब से आपने कॉमर्स पढ़ी है। तो जो मार्केट में शेयर इशू करे जाते हैं उन्हें बोला जाता है number of equity share outstanding. Sir outstanding क्यों बोला जा रहा है? तो लाइबिलिटी के लिए बोला जाता है। तो इक्विटी शेयर एक तरीके से लाइबिलिटी तो है। आप अपना बचपन याद करो, बैलेंस शीट में आप इक्विटी एंड लाइबिलिटी साइड में दिखाते थे इक्विटी शेयर कैपिटल, ऐसे बाकी अदर लाइबिलिटीज वगैरह सब दिखाते थे। तो लाइबिलिटी साइड में क्यों दिखाया जाता था? क्योंकि इनके अगेंस्ट आपको पैसा देना है भाई। इक्विटी शेयर वालों से आपने इनिशियली पैसा कलेक्ट किया था तो फ्यूचर में पैसा देना है ना। बस ये बात है कि इनको पैसा कितना देना है वो ऐसा फिक्स नहीं होता, कंपनी के पास रहेगा तो दे देगी, नहीं रहेगा तो उनका भी पैसा डूब जाएगा। बाकी अदर लाइबिलिटी वालों को पैसा देना मैंडेटरी जैसा होता है, बस इतना फर्क होता है। है तो एक तरीके से ये भी लाइबिलिटी इक्विटी वाले, इसी वजह से इनको आउटस्टैंडिंग शेयर्स बोला जाता है। तो एक कंपनी मार्केट में मान लो 1 लाख शेयर्स इशू कर रखी है रिलायंस, समझ में आया? तो ये इसके number of equity shares outstanding होंगे, सपोज 1 लाख है। अब देखिए जो रिलायंस कंपनी है, कंपनी आपने पढ़ा है, मैं आपको कुछ बेसिक बातें बता रहा हूँ जो आपके लिए इस टॉपिक को समझने के लिए जानना जरूरी है, जो बचपन में आपने सीखी हुई है कॉमर्स के टाइम पे। कंपनी के बारे में आपने पढ़ा है कि कंपनी एक सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, सेपरेट लीगल एंटिटी है, कंपनी अपने आप में एक अलग एंटिटी है। तो यह कंपनी सेपरेट लीगल एंटिटी है तो वो मार्केट में शेयर इशू कर रही है, ठीक है, पैसा उसको उठाना है इस वजह से ताकि वो पैसा कैपिटल ला सके और बिजनेस में फिर आगे उस पैसे को लगा सके। तो कंपनी जो है उसको क्रिएट कौन करता है? आप सोचो ना, सेपरेट लीगल एंटिटी है पर उसको भी कोई क्रिएट करा होगा, क्योंकि वो लिविंग थिंग तो है नहीं, नॉन लिविंग थिंग है भाई, कंपनी अपने आप से जाके क्रिएट थोड़ी हो जाती है। तो एक दिन अंबानी जो पर्सन था उसके मन में ख्याल आया कि मुझे रिलायंस कंपनी खोलनी है, तो उसने जाके कंपनी रजिस्टर करा के क्रिएट करी रिलायंस लिमिटेड। तो एक्चुअल में रिलायंस लिमिटेड का मालिक कौन है? अंबानी। एक्चुअल में रिलायंस लिमिटेड का मालिक अंबानी है। इन लोगों को बोला जाता है प्रमोटर्स। वो लोग जो कंपनी को क्रिएट करते हैं, वो लोग जो कंपनी को क्रिएट करते हैं, इन्हें बोला जाता है प्रमोटर्स लोग, इन्हें बोला जाता है प्रमोटर्स, जिन्होंने कंपनी को प्रमोट किया है यानी क्रिएट किया है, प्रमोटर्स लोग। तो अंबानी रिलायंस लिमिटेड का प्रमोटर है, तो एक्चुअल में तो अंबानी मालिक है इस कंपनी का। लेकिन सर हमने तो कंपनी एक्ट के अंदर पढ़ा है कि कंपनी के इक्विटी शेयर जिस बंदे के पास होंगे, यानी जो भी इक्विटी शेयर होल्डर होगा उस कंपनी का, वही उस कंपनी का ओनर है। हमने तो यही पढ़ा है इक्विटी शेयर होल्डर ओनर होता है। बिल्कुल लीगली देखा जाए तो इक्विटी शेयर होल्डर ओनर है, पर एक्चुअल में प्रमोटर्स ही ओनर होते हैं। भाई अंबानी के मन में आया मुझे कंपनी बनानी है रिलायंस लिमिटेड, उसने कंपनी बनाई, कंपनी मार्केट में शेयर इशू कर रही है, वो शेयर जिस लोगों के पास होंगे आप उसे ओनर बोल दोगे, तो अंबानी बोलेगा मैं पागल हूँ क्या, मैंने इतनी कंपनी बनाई और ओनरशिप किसी और की। तो सर ऐसा कैसे होगा, मतलब अंबानी ओनर तो हो ही नहीं सकता लीगली। तो इसके लिए देखो एक प्रोविजन होता है कंपनीज एक्ट या सेबी वगैरह के रेगुलेशंस पढ़ोगे ना, तो कंपनी क्या होती है ना, जब क्रिएट होती है तो वो मार्केट में शेयर इशू करती है।
तो जब वो शेयर इशू करती है ना, उसमें से कुछ शेयर है ना प्रमोटर्स को लेना मैंडेटरी होता है, उसमें से कुछ शेयर्स प्रमोटर्स को ही खरीदने पड़ते हैं, प्रमोटर्स ही कुछ शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करता है, कुछ शेयर्स में प्रमोटर्स को मिनिमम इन्वेस्टमेंट करना ही करना पड़ता है। ऐसा क्यों रूल बनाया गया? ताकि प्रमोटर्स के पास इस कंपनी का कंट्रोल आ जाए। भाई उसको ओनर बनाना है लीगली, लीगली ओनर कब बनेगा? जब उसके पास उस कंपनी के इक्विटी शेयर होंगे। तो कुछ शेयर्स जो कंपनी के होते हैं वो प्रमोटर्स हेल्ड करते हैं, यानी जो कंपनी मार्केट में शेयर इशू करती है ना उसको दो कैटेगरी के लोग हेल्ड करते हैं, एक तो प्रमोटर्स और एक नॉन प्रमोटर्स, जिसे आप माइनॉरिटी भी बोलते हो। एक तो प्रमोटर्स और एक नॉन प्रमोटर्स, दो तरीके के लोग शेयर्स हेल्ड करते हैं। अब ये प्रमोटर्स के पास कितने भी शेयर हो सकते हैं, 30, 40, 50, 60% कुछ भी। सर 30-40% में कंट्रोल कैसे आएगा? अरे वो एक अलग पार्ट है, डेफिनेशन है पूरी कंट्रोल की, वो आपके यहाँ सिलेबस का पार्ट नहीं है, तो वो डिस्कशन नहीं करेंगे अपन, ठीक है। तो समझ में आई आपको बात? जब कंपनी शेयर इशू करती है मार्केट में तो दो लोग उन शेयर्स में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, एक प्रमोटर्स और एक नॉन प्रमोटर्स, दो लोग करते हैं। तो मान लेते हैं कि रिलायंस ने 1 लाख शेयर मार्केट में इशू करे, जिसमें से 60% शेयर तो अंबानी ने ही ले लिए, यानी 60,000 शेयर्स में तो अंबानी ने इन्वेस्टमेंट कर दिया, यानी प्रमोटर्स के share, number of shares held by promoters. Plus अब सर बचे हुए 40,000 शेयर्स, तो सर क्या होता है ना, कंपनी ने जैसे ही 1 लाख शेयर इशू करे 60,000 अंबानी ने खरीद लिए, बाकी 40,000 शेयर्स कंपनी है ना शेयर मार्केट में जाके लिस्ट करा देगी, NSE BSE जानते हो ना आप, स्टॉक एक्सचेंज, वहां लिस्ट करा देगी। और बाकी जो जनरल पब्लिक है ना, आप जैसे लोग, मेरे जैसे लोग, अपन जैसे लोग जाके वो शेयर्स खरीदते हैं। कोई 100 शेयर खरीदेगा, कोई 10 खरीदेगा, कोई 50 खरीदेगा। तो हम जैसे लोग होंगे माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स, क्योंकि हमारे पास थोड़े थोड़े शेयर्स होते हैं, नॉन प्रमोटर्स, हम प्रमोटर्स नहीं है इस कंपनी के। समझ में आई बात? तो एक कंपनी के शेयर दो लोग हेल्ड करते हैं, एक प्रमोटर्स एक नॉन प्रमोटर्स। ये आपको पता होना चाहिए, किसी क्वेश्चन में छोटा सा पॉइंट बन के आएगा ये आपके पास, डायरेक्टली क्वेश्चन नहीं आता। समझ में आई आपको? ये आपको पता होना चाहिए। इसमें मैं आपको एक और बात बताता हूँ डिटेल में, थोड़ी नॉलेज पर्पज से। जो मार्केट में आप देखते हो ना शेयर्स ट्रेड होते हैं स्टॉक एक्सचेंज में, वो केवल ये नॉन प्रमोटर्स के शेयर ट्रेड होते हैं, माइनॉरिटी वाले। प्रमोटर्स के शेयर कभी भी मार्केट में ट्रेडिंग के लिए अवेलेबल नहीं होते, प्रमोटर्स अपने शेयर रखते हैं अपने पास। जो नॉन प्रमोटर्स माइनॉरिटी वाले शेयर्स होते हैं ना, वही मार्केट में ट्रेडिंग के लिए अवेलेबल होता है। जो बाई सेलिंग होती है ना शेयर्स की, वही नहीं 40,000 शेयर्स की होती है। समझ में आई? तो ये आपको पॉइंट क्लियर होना चाहिए। एक कंपनी मार्केट में शेयर इशू करती है तो वो दो लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं उनमें, एक तो प्रमोटर्स एक नॉन प्रमोटर्स, ये आपको पता होना चाहिए। अगर मान लिया आपसे पूछा जाए क्वेश्चन में प्रमोटर्स की होल्डिंग परसेंटेज बताइए, कंपनी में प्रमोटर्स की होल्डिंग परसेंटेज कितनी है, प्रमोटर्स से कितने शेयर्स होल्ड कर रखे हैं, बहुत सिंपल है। प्रमोटर्स के पास कितने शेयर अपने एग्जांपल में 60,000 डिवाइड बाय कंपनी ने टोटल कितने इशू करे थे 1 लाख इंटू 100 कंप्लीट। तो number of equity shares held by promoters divide by number of equity share outstanding in company into 100, यानी अपने एग्जांपल में 60%। ऐसे नॉन प्रमोटर्स की होल्डिंग परसेंटेज पूछी जाए तो नॉन प्रमोटर्स के पास कितने शेयर है डिवाइड बाय कंपनी ने टोटल कितने शेयर्स इशू करे थे, यानी number of equity share outstanding multiply by 100। ये बेसिक सा पॉइंट आपको पता होना चाहिए, क्वेश्चंस में कहीं ना कहीं काम में आ जाएगा, ये पूछ लेता है इंस्टीट्यूट कई बार।
इसके बाद देखिए बेसिक्स में third point, types of market capitalisation. देखिए मार्केट कैपिटलाइजेशन के बारे में मैंने बेसिक्स ऑफ AFM में भी बताया था क्या होता है। अब यहाँ पे इस चैप्टर में थोड़ी डिटेल में बात हो जाएगी। मार्केट कैपिटलाइजेशन दो तरीके की हो सकती है। एक होती है नॉर्मल मार्केट कैपिटलाइजेशन जो आप समझते हो, बेसिक्स में भी बताया था, जिसे मार्केट कैपिटलाइजेशन वर्ड से लिखा जाता है। इसका मतलब होता है टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन। इसका मतलब टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन, वर्डिंग में कहीं पे भी टोटल नहीं लिखा जाता, नॉर्मली लिखा जाता है मार्केट कैपिटलाइजेशन, पर इसका मतलब होता है टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन, यानी market value of all equity share holders. Market capitalisation का मतलब क्या था, बेसिक्स ऑफ AFM में बताया हुआ है कि कंपनी के टोटल शेयर्स की मार्केट वैल्यू क्या है, तो बस market value of all equity share holders, फिर चाहे वो प्रमोटर्स हो या नॉन प्रमोटर्स हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, कंपनी के जितने भी इक्विटी शेयर होल्डर्स है टोटल, उन सबकी मार्केट वैल्यू क्या है। बहुत आसान है, कंपनी की एक शेयर की मार्केट वैल्यू यानी MPS, market price per share, multiply by total number of shares को आप क्या बोलते हो, number of equity shares outstanding in company. For example अभी अपना जो एग्जांपल था उसमें एक शेयर की मार्केट प्राइस सपोज 10 रुपीज थी, number of equity share outstanding कितने थे, 1 लाख, यानी 10 लाख रुपीज हो गई मार्केट कैपिटलाइजेशन। इसको निकालने का एक और तरीका है, EATESH into PE ratio. Sir ये EATESH क्या है, earning available to equity share holders, वही बेसिक्स ऑफ AFM में चले जाओ, सब पढ़ाया हुआ है, मतलब जो बेसिक्स में सारी चीजें मैंने कवर कराई है वो रिपीट होती हैं आपकी बार बार, तो वो आपको याद होनी चाहिए। स्टेटमेंट बनवाया था मैंने, तो EATESH into PE ratio, इससे कैसे आ रहा है sir market capitalisation? PE ratio का फॉर्मूला क्या था, MPS by EPS। MPS को भी नंबर ऑफ शेयर से मल्टीप्लाई करो, EPS को भी नंबर ऑफ शेयर से मल्टीप्लाई करो, तो MPS into number of shares क्या हुआ, market capitalisation. EPS into number of shares क्या हुआ, earning available to equity share holders. तो earning available to equity share holder निकालना है तो आपका फॉर्मूला क्या बन जाएगा, सॉरी मार्केट कैपिटलाइजेशन निकालना है तो earning available to equity share holders into PE ratio. ये मैंने आपको डिराइव करके बेसिक्स के टाइम पे भी बताया हुआ है, तो इस पर अपन ज़्यादा डिटेल में बात नहीं करते। इसके बाद दूसरे टाइप की मार्केट कैपिटलाइजेशन होती है free float market capitalisation. Free float market capitalisation का क्या मतलब है, market value of non promoters equity share holder. जो नॉन प्रमोटर्स यानी माइनॉरिटी वाले इक्विटी शेयर होल्डर्स हैं उनकी कितनी मार्केट वैल्यू है। तो सर माइनॉरिटी वाले शेयर होल्डर्स का मतलब number of equity shares held by minority, अपने एग्जांपल में 40,000 शेयर्स इंटू एक शेयर की मार्केट प्राइस, यानी माइनॉरिटी वाले लोगों के पास, नॉन प्रमोटर्स लोगों के पास कितने शेयर्स हैं उनको मल्टीप्लाई कर दो एक शेयर की प्राइस से, तो आपको मिल जाएगा फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन। कई बार ये पूछ लिया जाता है। तो सर इसे फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन क्यों बोला गया? अभी मैंने आपको एक क्लैरिफिकेशन दिया था कि जो मार्केट में शेयर ट्रेडिंग होती है ना, वो केवल नॉन प्रमोटर्स माइनॉरिटी वाले शेयर्स की ट्रेडिंग ही होती है, ठीक है। प्रमोटर्स के शेयर कभी भी मार्केट में ट्रेड नहीं होते, यानी केवल माइनॉरिटी वाले शेयर्स ऐसे हैं जो मार्केट में ट्रेड होते हैं, यानी फ्लोट होते हैं, फ्लोटिंग होती है उनकी, फ्रीली ट्रेडिंग के लिए अवेलेबल है, फ्रीली उनकी फ्लोटिंग अवेलेबल होती है मार्केट में। इसी वजह से इसे बोला जाता है फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन, यानी ऐसे शेयर जो मार्केट में फ्री फ्लोट में है, यानी जिनकी ट्रेडिंग होती है, यानी जिनको आप बाय सेल कर सकते हो, वो शेयर्स की मार्केट वैल्यू, यानी नॉन प्रमोटर्स वाले शेयर्स की मार्केट वैल्यू, ये आपको ध्यान रखना है। अब इसमें पता है गलती क्या कर देते हैं कुछ स्टूडेंट्स, ये तो निकाल लेते हैं, क्वेश्चन में मार्केट कैपिटलाइजेशन पूछा तो जल्दबाजी में क्या सोचते हैं, फ्री फ्लोट वाली नॉन प्रमोटर्स की मार्केट वैल्यू है तो नॉर्मल मार्केट कैपिटलाइजेशन प्रमोटर्स की मार्केट वैल्यू होगी। तो ये गलती मत करना, मार्केट कैपिटलाइजेशन मतलब टोटल शेयर होल्डर्स की market value, promoters plus non promoters, ठीक है। मैं आपको वो पॉइंट भी बताता हूँ जहां आप जल्दबाजी में एग्जाम में गलती करते हो। तो ये थे आपके बेसिक्स इंट्रोडक्शन वाला पार्ट इस चैप्टर का। अब आ जाइए सेकंड पार्ट इस चैप्टर का, mergers and acquisitions through shares offer. Share offer के थ्रू अगर आप मर्जर एंड एक्विजिशन करते हो तो क्या क्या कैलकुलेशंस इन्वॉल्व होंगे डिसीजन मेकिंग में, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जिसमें से सबसे ज़्यादा आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस चैप्टर के अंदर, तो यही आपको अच्छे से समझना होता है। तो इसके कंसेप्ट अब अपन रिवाइज करेंगे। देखिए mergers and acquisition through shares offer का क्या मीनिंग है वापस एक बार अपन समझते हैं। मैं ए लिमिटेड हूँ, सामने रिलायंस लिमिटेड, मुझे रिलायंस लिमिटेड को खरीदना है तो मैं उसे खरीदने पहुंच गया। तो मैं उसके ओनर्स यानी उसके शेयर होल्डर्स को मैंने बोला कि देखो तुम तुम्हारी रिलायंस लिमिटेड मेरे नाम कर दो, मैं उसे अक्वायर करके अपने अंदर मर्ज करूंगा और अपना स्कोप बढ़ा लूंगा। समझ में आई बात? ये मैं वापस चीज़ें रिपीट कर रहा हूँ ताकि आपको याद हो जाए। तो ये करने के लिए मैं आप लोगों को जो कंसिडरेशन दूंगा वो अपनी कंपनी के इक्विटी शेयर इशू करके देना चाहता हूँ। मैं अपनी कंपनी के अक्वायरर, मैं हूं अक्वायरर, अक्वायरर अपनी कंपनी के इक्विटी शेयर इशू करके सामने वाले के शेयर होल्डर्स को कंसिडरेशन देना चाहता है, यानी मैं शेयर ऑफर करना चाहता हूं। तो इस केस में डिसीजन मेकिंग मुझे जो करनी है वो किस तरीके से होगी, क्या क्या मैं कैलकुलेशंस करूंगा। जब मैं ये पार्ट पढ़ा रहा हूँ, ये वाला जो पार्ट अपन पढ़ेंगे कंसेप्ट में आपको रिवाइज कराऊंगा, लेक्चर्स में भी बोला था रेगुलर और यहाँ पे भी बोल रहा हूँ। इस पार्ट के कंसेप्ट समझते वक्त कैश ऑफर बिल्कुल भी दिमाग में मत लाना। अगर आपने वो मिक्स किया तो बस फिर ये मिक्स तो छोड़ो, पूरा भूल भुलैया हो जाएगा टॉपिक ही, ठीक है। तो आपके दिमाग से सब कुछ क्लिक ही नहीं होगा। जब मैं कैश ऑफर पढ़ाऊंगा तब आप आराम से लिंक करना, मैं खुद ही लिंक करवा दूंगा। तो अभी आप सिर्फ शेयर ऑफर माइंड में चलना चाहिए, कैश ऑफर दूर दूर तक आपको सोचना भी नहीं है। पहले अपन शेयर ऑफर वाले केस की बात करते हैं। तो देखिए शेयर्स ऑफर में मैं मर्जर एंड एक्विजिशन करूंगा तो इसमें सबसे पहला टॉपिक क्या रिक्वायरमेंट है, मैं सामने वाले को कंसीडरेशन में शेयर्स कितने दूंगा। भाई सबसे पहले यही तो कैलकुलेशन करूंगा कि मैं उसे नंबर ऑफ इक्विटी शेयर कितने इशू करके दे रहा हूं अपनी कंपनी के, यानी number of equity shares of acquirer to be issued to share holders of target. Target company के शेयर होल्डर्स यानी सामने वाली कंपनी के मालिक लोगों को मैं अपनी कंपनी के कितने इक्विटी शेयर इशू करूंगा। पहला पॉइंट तो मेरे दिमाग में यही आएगा ना, आप क्लिक करो, पहला पॉइंट क्या क्लिक होगा कि भाई ठीक है शेयर ऑफर के थ्रू मर्जर एंड एक्विजिशन करना है तो उसको शेयर कितने इशू करके दूं सामने वाले के शेयर होल्डर्स को, भाई सामने वाली कंपनी के शेयर होल्डर्स को मैं अपनी कंपनी के कितने शेयर्स इशू करके दूं, पहला पॉइंट आपके दिमाग में ये आएगा। तो मैंने इसके लिए एक एग्जाम्पल लिया था, सपोज ये एग्जाम्पल है आपके सामने, इसको अभी समझेंगे अपन, बहुत आसान है। तो मैंने लिखा अक्वायरर कंपनी और टारगेट कंपनी, दोनों कंपनी के number of equity shares outstanding आपको क्वेश्चन में गिवन है, क्या 1 लाख और 1 लाख। अक्वायरर के 1 लाख शेयर्स आउटस्टैंडिंग है, यानी अक्वायरर ने मार्केट में 1 लाख शेयर इशू करा है। अभी MERGER वगैरह कुछ नहीं हुआ, प्री MERGER बातें हैं, ठीक है, नॉर्मल डेटा दो अलग अलग कंपनी का दे रखा है, कोई मर्ज्ड एंटिटी की बात नहीं हो रही अभी, नॉर्मल तरीके से। तो अक्वायरर ने मार्केट में नॉर्मल 1 लाख शेयर इशू कर रखे हैं। ऐसे टारगेट कंपनी ने मार्केट में नॉर्मल 1 लाख शेयर इशू कर रखे हैं, दोनों कंपनी ने। ए लिमिटेड मैं हूँ, टारगेट मेरे एग्जाम्पल में रिलायंस, ठीक है, उसने भी मार्केट में 1 लाख शेयर इशू कर रखे हैं।
तो सर सामने वाली कंपनी के शेयर होल्डर्स को मैं अपनी कंपनी के कितने शेयर्स इशू करके दूं ताकि वो उनकी कंपनी मेरे नाम कर दें, उनको मैं कितने शेयर्स इशू करके दूंगा? तो सर आपके माइंड में आएगा कितने शेयर्स करें, आप थोड़ा सा सोचोगे तो आपके दिमाग में एक पॉइंट आएगा कि सामने वाली कंपनी के जो शेयर होल्डर्स हैं, यानी वो सामने वाली कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखे हैं, सामने वाली कंपनी के इक्विटी शेयर्स में इन्वेस्टमेंट कर रखे हैं, यानी उन शेयर होल्डर्स के पास सामने वाली कंपनी के कितने शेयर्स हैं, 1 लाख। अरे भाई सामने वाली कंपनी ने मार्केट में 1 लाख शेयर्स इशू कर रखे हैं, इसका मतलब उन शेयर होल्डर्स के पास सामने वाली कंपनी के 1 लाख शेयर्स हैं। अब मैं उन शेयर होल्डर से उनकी जो 1 लाख शेयर्स जिस कंपनी में इन्वेस्टमेंट है वो कंपनी खरीद रहा हूँ, तो बदले में मैं अपनी कंपनी के अब उनको शेयर्स देना चाहता हूँ। मैं उनको ये बोलूंगा देखो तुम्हारे पास पहले उस कंपनी के शेयर्स थे, अब तुम मेरी कंपनी के शेयर्स ले लो, बस बदले में तुम्हारी ये कंपनी मेरे नाम कर दो। बात तो इतनी हो रही है ना। तो सर आपके मन में आएगा उनके पास पहले सामने वाली कंपनी के 1 लाख शेयर थे, तो आप अपनी कंपनी के अक्वायरर, मैं जब अपनी बात करूँ समझ जाना मैं अक्वायरर की बात कर रहा हूँ, तो आप सर अपनी कंपनी के 1 लाख शेयर इशू करके दे दो उनको। भाई उनके पास 1 लाख शेयर ही तो थे टारगेट कंपनी के, तो अक्वायरर अपने खुद के 1 लाख शेयर और इशू करके उनको दे देगा ताकि उनके पास सेम शेयर्स हो जाएं। तो क्या ऐसा पॉसिबल है ऐसा करना? क्या ऐसा ही होगा? फिर तो ये टॉपिक पढ़ाने की जरूरत ही नहीं थी। ठीक है, ऐसा नहीं होता। सामने वाली कंपनी के शेयर होल्डर्स के बाद सामने वाली कंपनी के मान लो 2 लाख शेयर्स होते, तो क्या मैं अपनी कंपनी के 2 लाख शेयर्स उनको इशू करके देता? ऐसे डायरेक्टली शेयर्स नहीं इशू करे जाते कि सामने वाले के शेयर होल्डर्स के पास सामने वाली कंपनी के कितने शेयर्स थे उतने ही इशू कर दो। मैं वो डाउट्स ले रहा हूँ जो आपके मन में जनरली आ सकता है। अगर आप कंसेप्ट पढ़ो, कोई ज़्यादा दिमाग अपना चलाता है, बिना बात का जो दिमाग चलाता है उनके मन में आता है कई बार। तो ऐसा नहीं कर सकते आप। क्यों नहीं कर सकते उसके पीछे का रीज़न है, आप रीज़न समझो। रीज़न क्या है? देखो मार्केट प्राइस पर शेयर देखो दोनों कंपनीज की। मेरी कंपनी के एक शेयर की मार्केट प्राइस है ₹50 और सामने वाले के कंपनी के एक शेयर की मार्केट प्राइस है 40 रुपीज़। सामने वाले की कंपनी के एक शेयर की मार्केट प्राइस है 40 रुपीज़। तो आप सोचो सामने वाली कंपनी का जो एक शेयर है ना मेरे मुकाबले कम वैल्यू का है, सामने वाली कंपनी का एक शेयर है मेरे मुकाबले कम वैल्यू का है, तो अब मैं उसके एक शेयर के बदले अपना एक शेयर कैसे दे दूं? सामने वाले कंपनी के शेयर होल्डर्स को उस कंपनी के एक शेयर के बदले मैं अपना एक शेयर कैसे दे दूं? उसका शेयर तो बहुत कम वैल्यू का है मेरे मुकाबले। समझ में आई बात? आपको लॉजिकली सोचना पड़ेगा। तो इस केस के लिए इस वजह से नंबर ऑफ इक्विटी शेयर जो अक्वायरर इशू करेगा सामने वाले के शेयर होल्डर्स को, उसके लिए मैंने दो स्टेप्स में वर्किंग बताई है। दो स्टेप्स में आपको आंसर मिलेगा। ये एज it is follow करना है जो भी स्टेप्स वगैरह मैं दूंगा, तो आपका एक भी क्वेश्चन नहीं रुकेगा। और अपना दिमाग लगाया, कोई बाजार के नोट्स फॉलो करे, किसी के भी कुछ भी उठा लिया, फिर आप कुछ भी करते रहोगे, कभी भी चैप्टर में क्लैरिटी नहीं मिलेगी। बस ये फॉलो कर लेना। सबसे पहले आप एक्सचेंज रेशियो कैलकुलेट करो, जिसे आप स्वैप रेशियो भी बोल सकते हो, जिसे शॉर्ट में अपन ER बोलेंगे। ER के एब्रीविएशन यानी शॉर्ट फॉर्म। इस तरीके के एब्रीविएशन इस चैप्टर में बहुत बार मैं अब लिखने वाला हूं। ये एब्रीविएशन आपको याद होने चाहिए कंसेप्ट्स के पर्पज से, तभी चैप्टर को कंसेप्ट में समझ पाओगे। एग्जाम में लिखने की कोई जरूरत नहीं होती, मैं आगे और क्लैरिफाई कर दूंगा, बस कंसेप्ट समझने के पर्पज से ये एब्रीविएशन आप ध्यान रखना।
एक्सचेंज रेशियो या स्वैप रेशियो सबसे पहले कैलकुलेट करना पड़ेगा। इसका मतलब क्या है, सामने वाली कंपनी के शेयर्स के बदले मैं अपने कितने शेयर दूं। एक्सचेंज का मतलब है उसके शेयर्स के बदले मैं अपने कितने शेयर दूं। भाई सामने वाले के शेयर होल्डर्स को मुझे अपनी कंपनी के शेयर इशू करके देने हैं, तो सामने वाले शेयर होल्डर्स के बाद टारगेट कंपनी के शेयर्स थे, तो अब उसके पास जितने शेयर्स थे उनके बदले मैं अपने कितने शेयर्स दूं, ये जो रेशियो होगा इस रेशियो को बोला जाएगा एक्सचेंज रेशियो। ये मुझे पता करना पड़ेगा। अब ये पता कैसे करेंगे, इसको पता करने के दो तरीके हो सकते हैं। एक्सचेंज रेशियो दो चीज़ों पे बेस हो सकता है, दो चीज़ों पे बेस हो सकता है, या तो पॉजिटिव पैरामीटर या नेगेटिव पैरामीटर। पॉजिटिव पैरामीटर क्या होंगे, ईपीएस, एमपीएस, बीवीपीएस, ये सब। ईपीएस यानी earning per share, MPS market price per share, BVPS book value per share. सबके बेसिक्स ऑफ AFM के टाइम पे फॉर्मूला आपको बताया हुआ है। नेगेटिव पैरामीटर जैसे कि एनपीए, नॉन परफॉर्मिंग एसेट, जो बैंक के केस में होती है, उसकी अब हम अभी थोड़ी देर में बात करते हैं, पहले पॉजिटिव पैरामीटर की बात करते हैं। अब सर आप है ना एक्सचेंज रेशियो जब डिसाइड करोगे ना तो क्या होगा, दोनों कंपनीज मिलेंगी, मैं हूँ ए लिमिटेड, सामने रिलायंस लिमिटेड के शेयर होल्डर्स, हमारी मीटिंग होगी। मीटिंग में हम डिस्कशन करेंगे कि भाई देखो हमें कंपनी खरीदनी है, बताओ कितना एक्सचेंज रेशियो दें आपको। तो हमारा डिस्कशन होगा, उसमें हम डिसाइड करेंगे कि ईपीएस को बेस बनाया जाए एक्सचेंज रेशियो के लिए, एमपीएस को बेस बनाया जाए कि बीवीपीएस को बेस बनाया जाए, ठीक है। उसके बेसिस पे आपका एक्सचेंज रेशियो आएगा। एक्सचेंज रेशियो आता कैसे है, टारगेट का पैरामीटर ले लो, टारगेट कंपनी का, डिवाइड में पैरामीटर ऑफ अक्वायरर। सर ये फॉर्मूला है, इस चैप्टर में फॉर्मूला नहीं होते, कंसेप्चुअली बनाई गई चीजें हैं, ये कोई फॉर्मूला नहीं है, एग्जाम में नहीं लिखना है आपको फॉर्मूला, आपको कैलकुलेशन करनी है, कोई फॉर्मूला आपको बुक में मिलने वाला भी नहीं है। ये कंसेप्ट को समझने के लिए बनाए गए हैं, लॉजिकल फॉर्मूला एक तरीके से जो लॉजिकली डिराइव होते हैं, कोई अलग तरीके से इनकी मैथमेटिकल डेरिवेशन नहीं होती है। अभी मैं आपको समझाऊंगा, इस चैप्टर में पूरा वही वर्किंग चलेगी, एग्जाम में कुछ लिखने भी नहीं है ये सब फॉर्मूला वगैरह, बस आपको नोट्स में लिखे हैं ताकि आपको रिवीजन में हेल्प हो। तो टारगेट का पैरामीटर ऊपर लो, डिवाइड में पैरामीटर ऑफ अक्वायरर। कैसे क्यों कर रहे हैं ये सब अब आप समझिएगा। एक बार ये टॉपिक हो जाए ना, उसके बाद तो इस चैप्टर में आपको सारे टॉपिक लाइन से समझ आने लग जाएंगे। इस टॉपिक को ध्यान से समझ लेना बस। देखिए अपने एग्जाम्पल में क्या है, अपने एग्जाम्पल में दो कंपनी है, एक्वायरर और टारगेट, दोनों कंपनी ने मार्केट में 1-1 लाख शेयर्स इशू करे हुए हैं, ठीक है। दोनों ने 1-1 लाख शेयर इशू कर रखे हैं। एक की एक्वायरर के शेयर की प्राइस कितनी है, एक्वायरर के शेयर की प्राइस 50 है, टारगेट के शेयर की प्राइस 40 है। हमने बोला कि एक्सचेंज रेशियो हम एमपीएस के बेसिस पे डिसाइड करेंगे, तो एमपीएस के बेसिस पे डिसाइड करना है ना, तो यानी पैरामीटर ऑफ टारगेट क्या है 40 एमपीएस, पैरामीटर का मतलब एमपीएस ऑफ टारगेट डिवाइड में पैरामीटर ऑफ एक्वायरर यानी एमपीएस ऑफ एक्वायरर, तो एक्वायरर टारगेट की एमपीएस डिवाइड में एक्वायरर की एमपीएस, 40/50 यानी 4/5, और सॉल्व करा जाए तो 0.80। इसका मतलब हुआ 0.80:1। भाई 0.80 इसके डिवाइड में कुछ नहीं लिखा तो डिवाइड में 1, डिवाइड वाली चीज़ों को इस टू करके भी लिखा जा सकता है, ये आपको पता होना चाहिए रेशियो का साइन। मैं 0.80:1 लिखूँ, इसका मतलब है 0.80 डिवाइड बाई 1। ये बेसिक मैथमेटिक्स की चीज़ें हैं जो मैंने आपको बता रखी। ये आपका एक्सचेंज रेशियो आ जाएगा। इसका मतलब है कि सामने वाले के एक शेयर के बदले मैं अपना 0.80 शेयर इशू करके दूंगा, सामने वाले के 1 शेयर के बदले मैं अपना 0.80 शेयर इशू करके देने वाला हूँ। तो सर ये आपका डिराइव कैसे हुआ, ये लॉजिक बना कैसे, बहुत आसान है, अब समझना। देखो मेरा एक शेयर कितने का है, 50 रुपीज़ का है एक्वायरर का, मुझे अपने शेयर इशू करके देने, मुझे क्या करना है, सामने वाले के शेयर होल्डर्स को अपनी कंपनी के शेयर्स इशू करके देने हैं। तो मेरा शेयर सर 50 रुपीज़ का है, अब मेरे शेयर के कंपैरिजन में सामने वाले का शेयर कितने का है, 40 का। तो सर मेरा शेयर के कंपैरिजन में सामने वाले का शेयर कितना वर्थ बनता है मेरे के कंपैरिजन में, तो मेरा डिनोमिनेटर में आएगा, सामने वाले के शेयर की वैल्यू न्यूमरेटर में आएगी। बेसिक मैथमेटिक्स है, सोचना। मुझे मेरा शेयर इशू करके देना है, तो मेरा शेयर तो सर 50 रुपए का है, तो सर 50 रुपए के शेयर के कंपैरिजन में सामने वाले का शेयर कितनी वर्थ रखता है, 40। तो यानी सर मेरे शेयर के कंपैरिजन में सामने वाले के शेयर की वैल्यू 0.80 है, 0.80 है सामने वाले के शेयर की वैल्यू। यानी उसके एक शेयर के बदले अगर मैंने अपना 0.80 शेयर दे दिया ना, तो बराबर हुआ है हिसाब, तो बराबर हुआ है। ऐसा नहीं है कि उसके 1 लाख शेयर के बदले मैं 1 लाख शेयर इशू कर दूं, ऐसा नहीं, वैल्यू देखो आप। तो मेरे शेयर की एक शेयर की वैल्यू 50 है, उसके शेयर की वैल्यू 40 है। तो सर मेरा जो शेयर है और उसका जो शेयर है उसमें कंपैरिजन कितने का है, 0.80 है, यानी उसका शेयर मेरे मुकाबले 0.80 है, यानी उसका एक शेयर मेरे मुकाबले 0.80 है। तो सर उसके एक शेयर के बदले मैं अपनी कंपनी का 0.80 शेयर दे दूंगा सामने वाले को। समझ में आ गई बात? तो उसके वन शेयर के बदले, उसके एवरी वन शेयर के बदले, टारगेट के एवरी वन शेयर के बदले मैं अपनी कंपनी के 0.80 शेयर इशू करूंगा। टारगेट कंपनी ने मार्केट में टोटल शेयर्स कितने इशू कर रखे हैं, 1 लाख। तो उन 1 लाख शेयर होल्डर्स जो है, 1 लाख शेयर्स, उनको मैं 0.80 के अकॉर्डिंग यानी अपनी कंपनी के 80,000 शेयर्स इशू करने वाला हूँ। सिंपल सी बात है भाई, एक शेयर के बदले, उसके एक शेयर के बदले मैं अपना 0.80 दूंगा, तो 1 लाख के बदले कितना दूंगा, 1 lakh into 0.80। Unitary basic method mathematics का वो लगा है। समझ में आई बात? बस यही कैलकुलेशन है, यही कैलकुलेशन है। समझ में आया? तो आप देखो ये जो पॉजिटिव पैरामीटर होते हैं, इसका मतलब क्या है, ऐसे पैरामीटर जो पॉजिटिव चीज को रिफ्लेक्ट करते हैं, यानी कंपनी की ग्रोथ को रिफ्लेक्ट करते हैं। यानी अगर ये पैरामीटर जितने ज्यादा होंगे उतना ही कंपनी के लिए अच्छा होता है। बताओ ईपीएस कंपनी का कम होगा कि तो अच्छा है या बढ़ेगा तो अच्छा है? सर ईपीएस ज्यादा होगा तो अच्छा है। ऐसे ही एमपीएस और बुक वैल्यू पर शेयर भी जितनी ज्यादा होगी उतनी अच्छी बात है। तो सर ऐसे पैरामीटर में आप टारगेट का ऊपर रखो और अक्वायरर का नीचे। मान लो ईपीएस के बेस में निकालना है तो EPS of target divide by EPS of acquirer, BVPS के बेस पे निकालना है तो BVPS of target divide by BVPS of acquirer. ठीक है, यानी अक्वायरर के कंपैरिजन में सामने वाले का वो पैरामीटर कितना बनता है उसके अकॉर्डिंग अपन एक्सचेंज रेशियो दे देंगे सामने वाले को। ये आपको पॉइंट क्लियर हो जाना चाहिए। मान लीजिए ईपीएस है, ईपीएस अक्वायरर का 5 है, टारगेट का 3 और ईपीएस के बेस पे एक्सचेंज रेशियो निकालना है तो 3/5 हो गया कंप्लीट। बीवीपीएस अक्वायरर का 15 है, टारगेट का 12 है, इसके बेसिस पे एक्सचेंज रेशियो यानी 12/15 खत्म। बस यही है एक्सचेंज रेशियो और कुछ भी नहीं। लॉजिकली ये जो फॉर्मूला है, कोई फॉर्मूला डिराइव होके कुछ नहीं आता, ये लॉजिकली बनाए गए हैं, बिल्कुल लॉजिकली, इसमें कुछ अलग स्पेशल बातें नहीं। समझ में आ जाना चाहिए पॉइंट। सर ऐसा होता मान लो अभी अक्वायरर का एमपीएस है 50, एमपीएस के बेसिस पे एक्सचेंज रेशियो देना है, सामने वाली टारगेट कंपनी की मार्केट प्राइस पर शेयर 100 है, तो यानी 100/50 2:1 आ जाता। तो क्या ये पॉसिबल है? बिल्कुल पॉसिबल है भाई। सामने वाली कंपनी के अगर शेयर की प्राइस मेरे से ज़्यादा है, इसका मतलब क्या है, सामने वाली कंपनी मेरे से अच्छी है, तो उसके शेयर होल्डर्स को उसकी कंपनी के एक शेयर को मेरे को अपने ज़्यादा शेयर देने पड़ेंगे ना।
भाई सोचो उसके शेयर की एक प्राइस 100 है, मेरे की 50 है, तो 2:1 आया। इसका मतलब क्या है, उसके 1 शेयर के बदले मुझे अपने 2 शेयर्स इशू करके देने पड़ेंगे। और ऑब्वियस बात है कि भाई वो कंपनी मेरे से अच्छी है, भाई ये सारे पैरामीटर क्या हैं पॉजिटिव, ये बताते हैं वो कंपनी मेरे कंपैरिजन में कितनी है। इसका मतलब वो कंपनी मेरे से अच्छी है तभी तो उसकी मार्केट प्राइस ज़्यादा है, तो मुझे उसके एक शेयर होल्डर्स को अब दो शेयर इशू करके देने पड़ेंगे, ठीक है, एक शेयर के बदले 2 देने पड़ेंगे। तो ये पूरा लॉजिकल मेथड है, कुछ भी इसमें नहीं है। अब देखिए negative parameter. Negative parameter example NPA generally bank के केस में होगा, जब बैंक वाला MERGER का क्वेश्चन होगा। देखिए बैंक्स में एक एनपीए होता है नॉन परफॉर्मिंग असेट, यानी बैंक का नॉन परफॉर्मिंग असेट, यानी बैंक ने किसी को लोन दिया और वो रिकवर नहीं कर पा रही, यानी बैंक का नुकसान हो रहा है, तो वो होता है एनपीए का परसेंटेज। एनपीए का परसेंटेज बैंक्स वाले निकालते हैं। तो बैंक्स वालों ने एनपीए का परसेंटेज निकाला। देखो अक्वायरर जो बैंक था उसका एनपीए परसेंटेज है 5 और टारगेट जो बैंक था उसका एनपीए परसेंटेज है सपोज 20। ये आपको क्वेश्चन में गिवन है। अब आपको बोला कि एक्सचेंज रेशियो निकालो, आपके दिमाग में आएगा टारगेट का पैरामीटर यानी टारगेट का एनपीए 20, अक्वायरर का पैरामीटर यानी अक्वायरर का एनपीए 5, यानी ये आ गया 4:1, यानी सामने वाली कंपनी के 1 शेयर के बदले मुझे अपना 4 शेयर्स इशू करने हैं। वाह कितनी अच्छी बात है। मतलब अगर आप ये दिमाग रखते हो ना तो बहुत ही गलत है, और ये बहुत सारे स्टूडेंट्स करते हैं, पता नहीं कहाँ से क्या पढ़ रखा है उन्होंने, ये करते हैं और इसमें बोलते हैं कि इंस्टीट्यूट ने गलत कर रखा है, इसको सही करवा दो सर। इंस्टीट्यूट ऐसा नहीं करता, तो ये गलत है, इंस्टीट्यूट ने सब सही कर रखा है, आप गलत कर रहे हो। भाई एनपीए नेगेटिव पैरामीटर है। एनपीए बताओ जितना ज़्यादा होगा उतना अच्छा है कि जितना कम होगा उतना अच्छा है? जितना कम होगा उतना अच्छा है। आप पता है क्या कर रहे थे, सामने वाली कंपनी मेरे से ज़्यादा बर्बाद है, मेरा 5 का एनपीए, सामने वाले बैंक का 20 का एनपीए, ठीक है, उसमें से 100 में से 20 लोन उसके नॉन परफॉर्मिंग है और मेरे 100 में से 5 ही नॉन परफॉर्मिंग है। मतलब वो कंपनी मेरे से बर्बाद है, फिर भी मैं उसके एक शेयर के बदले अपने 4 शेयर इशू करके दे दूँ। वाह कितनी अच्छी बात बोली है सर आपने। आप खुद लॉजिकली एक बार सोच के देखो, इस चैप्टर में कोई फॉर्मूला नहीं होता, सिर्फ लॉजिकली दिमाग लगाना होता है, ठीक है। तो नेगेटिव पैरामीटर होगा तो आपको फॉर्मूला यानी अपना जो लॉजिकल फॉर्मूला है कहीं से डिराइव होकर नहीं आता उसको उल्टा करना है। यानी आपको क्या करना है, पैरामीटर ऑफ अक्वायरर ऊपर रखना है और डिवाइड में रखना है पैरामीटर ऑफ टारगेट, तो आएगा एक्सचेंज रेशियो अगर नेगेटिव पैरामीटर है। यानी अक्वायरर का एनपीए कितना है आपको वो पहले रखना है 5 और टारगेट का कितना है 20, तो अब क्या आया 1/4 यानी 1:4। इसका मतलब सामने वाले के 4 शेयर्स के बदले मैं अपना 1 शेयर इशू करने वाला हूँ, यानी सामने वाली कंपनी के जिस बंदे के पास 4 शेयर्स होंगे ना उस बंदे को मेरी कंपनी का 1 शेयर मिलेगा MERGER करते टाइम। तो अब सही हुआ ना, बिल्कुल सही बात है, ऐसा ही होना चाहिए। वो कंपनी मेरे से बर्बाद है, उसका एनपीए मेरे से 4 गुना ज़्यादा है, तो यही होना चाहिए था ना। क्लियर है, कंसेप्ट समझ में आना चाहिए बस। तो अब आपको इस क्वेश्चन में भी कभी दिक्कत नहीं आएगी, क्वेश्चन में आता है।
ठीक है, ये पॉइंट आपको क्लियर हो चुका है। इसमें मैंने एक नोट लिखा है, वो देखिए। If exchange ratio is to be calculated using more than one parameter, then weighted exchange ratio is calculated by applying the weights to each exchange ratio arrived using a parameter as follows. Exchange ratio कैसे निकालोगे? ER1 into weight 1 plus exchange ratio 2 into weight 2 plus जहां तक exchange ratio into n वाला प्लस वेट n। क्या मतलब है सर इसका? बहुत सिंपल सा है। कई बार क्वेश्चन में आपको बोलेगा एक्सचेंज रेशियो आपको एक से ज़्यादा पैरामीटर के बेसिस पे निकालना है, बोलेगा calculate exchange ratio using following parameters. मान लो बोल दिया कि EPS, MPS और BVPS, इन तीनों पैरामीटर को यूज में लेके एक्सचेंज रेशियो निकालना है। सर तीनों को यूज में लेके कैसे? भाई या तो EPS के बेसिस पे बोलो, MPS बोलो, BVPS, तीनों को यूज में लेके कैसे निकालें? तो सर ऐसे केस में फिर तीनों के वेट बताएगा आपको, तीनों पैरामीटर बताएगा और फिर तीनों के वेट भी बताएगा। यानी क्वेश्चन में अगर बोले डिफरेंट पैरामीटर्स को यूज में लेके एक्सचेंज रेशियो निकालो तो वो पैरामीटर भी बताएगा, उसके वेट भी बताएगा। फॉर एग्जांपल आपको बोला कि इन तीन पैरामीटर को यूज में लेके एक्सचेंज रेशियो निकालो तो तीनों के वेट क्वेश्चन में देगा। तो अब आपको पता है क्या करना है, बस तीनों पैरामीटर यूज में लेके एक्सचेंज रेशियो निकाल देने हैं। तीनों के वेट मालूम है तो तीनों एक्सचेंज रेशियो जो आए उनको वेट रेस्पेक्टिव वेट से मल्टीप्लाई करके final exchange ratio weighted average निकाल लेना है। वही होगा आपका फाइनल एक्सचेंज रेशियो जो आपको काम में लेना है। देखिए एग्जाम्पल है, आपको डेटा दे रखा है, ये अक्वायरर और टारगेट कंपनी दोनों के EPS, MPS, BVPS सारे पॉजिटिव पैरामीटर हैं, तो parameter of target divide by parameter of acquirer करके हमने EPS के बेस पे एक्सचेंज रेशियो निकाल दिया, MPS के बेस पे और BVPS के बेस पे। तीनों के वेट कितने थे, EPS वाले का इतना, MPS, BVPS, तीनों के वेट अप्लाई करें, ये आ गया फाइनल और इसका टोटल किया तो ये है आपका वेटेड एक्सचेंज रेशियो। ये काम में लेना है। ये क्या है 0.76, इसका मतलब सामने वाले के 1 शेयर के बदले मैं अपना 0.76 शेयर इशू करने वाला हूँ। तो ये कई बार क्वेश्चंस में आपको मिलता है, ध्यान रखना है। आपको क्या करना है, बस सिंपल सी कैलकुलेशन है, आपको वेटेड एक्सचेंज रेशियो निकाल लेना है एक से ज़्यादा पैरामीटर बोले तो। ये एग्जाम्पल मैंने दिया था, समझाया। तो फर्स्ट स्टेप है आपका एक्सचेंज रेशियो पता करने का। एक्सचेंज रेशियो या तो क्वेश्चन में गिवन होगा, गिवन नहीं होगा तो आप पता कर सकते हो, समझा दिया मैंने कैसे पता करना है। अब स्टेप नंबर 2, एक्सचेंज रेशियो पता चल गया तो अब तो बिल्कुल आसान है। सामने वाली कंपनी के शेयर होल्डर्स को अक्वायरर वाले कितने number of equity shares issue करेंगे, तो number of equity shares of acquirer company to be issued to share holders of target company कैसे आएगा? बहुत आसान है, NT into ER। Sir ये क्या फॉर्मूला बना दिया, एग्जाम में लिखना है क्या? नहीं, कोई भी फॉर्मूला इस चैप्टर में एग्जाम में नहीं लिखना, वापस क्लैरिफाई कर रहा हूँ, ठीक है, ध्यान से सुन लेना है, फॉर्मूला कहीं नहीं मिलने वाले, मैंने बना के दिए स्पेसिफिकली आपको। एक बार ये नोट्स पढ़ लोगे ना, वीडियो सुन लोगे, आपको इस चैप्टर से प्यार हो जाएगा, इतने शानदार तरीके से बना के दिए आप लोगों को स्ट्रक्चर करके। अब सर यहाँ पे एब्रीविएशन लिखे हैं, मैंने बोला एब्रीविएशन ध्यान से सुन लेना, उनका मीनिंग याद करना, आगे काम में आते जाएंगे। ER का मतलब एक्सचेंज रेशियो था सर, NT का मतलब क्या है, N यानी number of equity shares outstanding, एक कंपनी में आउटस्टैंडिंग नंबर ऑफ शेयर्स क्या है। T का मतलब number of equity share outstanding in target company, T मतलब टारगेट, ठीक है, T मतलब टारगेट कंपनी, यानी टारगेट कंपनी में नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग कितने थे प्री MERGER, ठीक है, ये इंडिविजुअल टारगेट की बात हो रही है, यानी pre merger, target company pre merger ही तो एग्जिस्ट करती है, MERGER के बाद तो वो बचेगी नहीं।
ठीक है, वो तो मेरे अंदर मर्ज हो जाएगी। तो टारगेट कंपनी के इक्विटी शेयर आउटस्टैंडिंग कितने थे प्री MERGER, वो मल्टीप्लाई बाय एक्सचेंज रेशियो। बस अब ध्यान रखना इसका मीनिंग, इसमें कभी भी कंफ्यूजन अपनी होना चाहिए। NT into ER ये माइंड में क्लिक हो जाना चाहिए, एग्जाम में लिखना है नहीं लिखना, डायरेक्ट कैलकुलेशन करनी है। अरे भाई ऊपर वाले एग्जाम्पल में बताया था, सामने वाली कंपनी के शेयर होल्डर्स के पास 1 लाख शेयर्स है, उसने मार्केट में ये तो इशू करे हुए हैं, मैं उसके 1 शेयर के बदले 0.80 इशू करने वाला हूँ, तो 1 लाख के बदले कितना करूंगा, 1 लाख इंटू 0.80 यानी 80,000 शेयर्स। आया कैसे था, 1 लाख यानी NT, 0.80 यानी एक्सचेंज रेशियो यानी NT into ER। अब इसमें कभी भी डाउट नहीं आना चाहिए आपको। आगे बढ़ते हैं बाबा, इसमें कुछ नोट्स हैं इसी टॉपिक में, ध्यान देना अब इन नोट्स पे। देखिए इसमें नोट नंबर 1, कई बार क्या होगा क्वेश्चन में आपके पास कंसीडरेशन का अमाउंट क्वेश्चन में गिवन होगा कि सामने वाली कंपनी के शेयर होल्डर्स को कंसीडरेशन कितना देने वाले हैं अपन, consideration to be discharge to share holders of target company is given in question, ऐसा हो सकता है कई बार कंसीडरेशन का अमाउंट आपको अमाउंट ऑफ कंसीडरेशन गिवन होगा। तो सर कंसीडरेशन का अमाउंट क्वेश्चन में गिवन होगा, इसका क्या मतलब है, मान लीजिए आपको क्वेश्चन में बोल दिया गया कि सामने वाली जो कंपनी है उसके शेयर होल्डर्स को आप 40 लाख रुपीज़ का कंसीडरेशन देना है आपको। तो सर ये तो फिर कैश ऑफर हो गया ना। नहीं, कैश ऑफर बीच में मत लाओ, मुझे उसे 40 लाख रुपीज़ जितना कंसीडरेशन देना है, पर कैसे, अपनी कंपनी के शेयर्स इशू करके। तो सर ऐसे वाले केस में number of equity shares to be issued कैसे निकालेंगे फिर? बहुत आसान है इस केस में, number of equity shares of acquirer company to be issued to share holders of target company. आपको क्या करना है, कंसीडरेशन का अमाउंट क्वेश्चन में गिवन है वो ले लो, divide by MPS of A कर दो। एमपीएस ऑफ ए, अभी एब्रीविएशन पता होना चाहिए, एमपीएस ऑफ ए का मतलब क्या है, market price per share of A, A मतलब अक्वायरर कंपनी, टी का मतलब टारगेट, ए का मतलब अक्वायरर, अब ये याद रखना। तो अक्वायरर कंपनी की मार्केट प्राइस पर शेयर देख लो प्री MERGER क्या है। अरे सिंपल सी बात है, अपना एग्जाम्पल देखो, मैंने क्या बोला, सामने वाले को क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि आपको 40 लाख रुपीस का कंसिडरेशन देना है, मेरे को सामने वाले को मैं 40 लाख का कंसिडरेशन देना है, लेकिन कैसे देना है, अपनी कंपनी के इक्विटी शेयर इशू करके। तो सर 40 लाख रुपीस के शेयर्स देने हैं, इसका मतलब 40 लाख रुपीस के मुझे शेयर इशू करने हैं। मेरे एक शेयर की वर्थ कितनी है सर, मेरा एक शेयर 50 रुपीज़ का है, तो अक्वायरर का मार्केट प्राइस, उससे डिवाइड कर दो तो मिल जाएगा क्या, 80,000 शेयर्स। बेसिक बातें हैं, इसमें कुछ स्पेशल था ही नहीं, बताओ। तो एक आध क्वेश्चन में ऐसा आएगा, बाकी जनरली सभी क्वेश्चन में एक्सचेंज रेशियो वाला ही आएगा, ठीक है। ये कोई एक आध क्वेश्चन में आता है वो मैं आपको अभी दिखा भी दूंगा, एक बार अपन कंसेप्ट रिवाइज कर लेते हैं जो अपने रेगुलर लेक्चर्स में किए थे, आपको याद होगा जिन्होंने लेक्चर्स अटेंड करे हैं पूरे। क्लियर। तो ये वाले सिनेरियो में नंबर ऑफ शेयर्स कैसे इशू होंगे वो मैंने बता दिया। इसके बाद इस वाले सिनेरियो में एक्सचेंज रेशियो निकालना हो तो एक्सचेंज रेशियो की क्या जरूरत है, एक्सचेंज रेशियो तो यही निकालने में काम में आता है ना, कितने शेयर्स इशू करने हैं, वो तो जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन जब भी ये चैप्टर के क्वेश्चन आता है ना MERGERS का, तो क्वेश्चन में सिर्फ एक ही पार्ट नहीं पूछा जाता, क्वेश्चन में 4-5 चीज़ें पूछता है इंस्टीट्यूट, क्योंकि छोटे छोटे से पार्ट्स होते हैं, इसमें बहुत सारे क्वेश्चन मिक्स करके आते हैं, बहुत सारे टॉपिक्स मिक्स करके आते हैं।
तो किसी आने वाले पार्ट में, मान लो पहले पार्ट में ये पूछा था, इसकी जरूरत थी, अपन ने निकाल लिया। नेक्स्ट जो पार्ट था क्वेश्चन का उसमें आपको एक्सचेंज रेशियो की जरूरत पड़ने वाली है सपोज, तो एक्सचेंज रेशियो तो हमें मालूम ही नहीं है, तो सर इस केस में एक्सचेंज रेशियो कैसे आएगा? बिल्कुल आसान है भाई। एक्सचेंज रेशियो आपने निकाला कैसे था अभी, sorry number of shares to be issued कैसे निकाले थे एक्सचेंज रेशियो वाले केस में? Number of shares outstanding in target into exchange ratio. तो एक्सचेंज रेशियो निकालना है तो क्या होगा, number of shares issued to target, और ये एंटी मल्टीप्लाई में तो सामने चला जाएगा डिवाइड में, यानी divide by number of shares outstanding in target. तो number of equity share issued to share holders of target divide by number of equity shares outstanding in target pre merger कितने आउटस्टैंडिंग थे। लॉजिकली देख लो, सामने वाली कंपनी में 1 लाख शेयर्स आउटस्टैंडिंग थे, मैं कितने शेयर्स इशू करने वाला हूँ उनको 80,000, तो भाई उनके 1 लाख के बदले मैं अपने 80,000 इशू करूंगा। इसी को तो एक्सचेंज रेशियो बोलते हो कि सामने वाले के शेयर के बदले हम कितने इशू करने वाले हैं। तो लॉजिकली भी आप ध्यान रख सकते हो। तो ये आ गया 0.80, क्लियर। तो इस तरीके का क्वेश्चन का केस हो तो आप इस तरीके से कैलकुलेशन कर लो। सेकंड नोट देखिए अब आप लोग, calculation of number of equity shares outstanding in merged entity. जो मर्ज्ड एंटिटी बनेगी उसमें नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग कितने होंगे, number of equity shares outstanding, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान से देखना आप लोग। देखिए मर्ज्ड एंटिटी कौन है, मैं हूं ए लिमिटेड अक्वायरर, सामने है रिलायंस लिमिटेड टारगेट, उसे मैं खरीद के अपने अंदर मर्ज कर रहा हूं। ये बेसिक कंसेप्ट इस चैप्टर का चलता है, मैंने पहले बताया था, उसे खरीद रहा हूं, अपने अंदर मर्ज कर रहा हूं, वो सेपरेटली रन करना बंद कर देगी। तो हमारी क्या बन जाएगी, मर्ज्ड एंटिटी। मर्ज्ड एंटिटी पता कौन होगी, ए लिमिटेड। भाई ए लिमिटेड मैं हूं और मैंने सामने वाले को खरीद के अपने अंदर मर्ज कर लिया, तो बस मैंने अपना स्कोप बढ़ाया। मर्ज्ड एंटिटी होगी हमेशा वही जो अक्वायरर है, अक्वायरर ही मर्ज्ड एंटिटी बन जाता है। सामने वाले को खरीदने के बाद अक्वायरर अपना स्कोप ही तो बढ़ा रहा है, कोई नई कंपनी नहीं है, बस अक्वायरर ही अपना स्कोप बढ़ा रहा है। ये ध्यान रखना, ये पॉइंट फिक्स रहेगा इस चैप्टर में। कंसेप्ट समझना है तो आपको इस चैप्टर में डिसीजन मेकिंग के लिए ये हमेशा सेम इसी थॉट प्रोसेस से आपको चलना पड़ेगा। आप नॉर्मली, मैं आपको एक और एग्जाम्पल से देता हूँ, जनरल जो एग्जाम्पल मैंने रेगुलर लेक्चर में दिया था। मान लीजिए एक केक है, आप एक केक मंगवाते हो बाजार से, तो उस केक में आप ऊपर से चेरी ऐड करते हो कई बार, या ऊपर से कोई फ्रूट्स वगैरह लाके ऐड करते हो, पर जो केक का बेस है वो तो हमेशा सेम रहता है ना, उसमें कुछ अलग चीज़ें आप ऊपर से ऐड करते हो, आप बोलते हो तो उसे केक ही हो ना, वो केक ही रहता है, ऊपर से आप उसमें कुछ भी और मर्ज कर दो। तो सेम वही चीज़ है कि ए लिमिटेड एक कंपनी है, ए लिमिटेड एक कंपनी है, ठीक है, ये कंपनी है, इस कंपनी ने क्या किया, सामने वाले को खरीद के, रिलायंस लिमिटेड को खरीद के अपने अंदर मर्ज कर लिया, अपने अंदर मर्ज कर लिया, ठीक है, इसने अपने अंदर रिलायंस को खरीद के मर्ज कर लिया, तो है तो ये ए लिमिटेड ही ना, बस अब की बार आप इसे ए लिमिटेड को मर्ज्ड एंटिटी के नाम से बोल दोगे MERGER के बाद। MERGER के बाद इसे ए लिमिटेड को मर्ज्ड एंटिटी के नाम से बोल दोगे, पर नाम तो इसका ए लिमिटेड ही रहेगा। भाई ए लिमिटेड हमेशा बेस एंटिटी है, इस वर्ड पे मैं बार बार इसलिए फोकस कर रहा हूँ क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट थॉट प्रोसेस है जो आपके माइंड में होना चाहिए इस चैप्टर के क्वेश्चन करने के लिए। अगर ये प्रोसेस क्लियर है थॉट प्रोसेस, तो कभी क्वेश्चन गलत नहीं होंगे, ठीक है। तो बस ये माइंड में फिट कर लेना, ए लिमिटेड ही मर्ज्ड एंटिटी बन जाती है आफ्टर मर्जर, बस उसने अपना स्कोप या लेवल बढ़ा लेती है। क्लियर। तो number of shares outstanding in merged entity कैसे निकालोगे सर? उसका मैंने फॉर्मूला यहाँ लिखा है, एक तरीके से लिखना कोई फॉर्मूला नहीं है, कोई फॉर्मूला एग्जिस्ट नहीं करता, लॉजिकल है। NAT, N का मतलब number of equity shares outstanding होता है, AT मतलब अब की बार मैंने AT दो वर्ड एक साथ लिखे हैं, यानी मर्ज्ड एंटिटी की बात हो रही है। जब AT word आएगा, ये एब्रीविएशन माइंड में फिट रख लेना, AT word आएगा यानी मर्ज्ड एंटिटी की बात हो रही है। NAT का मतलब है number of equity shares outstanding in merged entity. Merged entity में आउटस्टैंडिंग शेयर्स कितने हैं, वो कैसे आएंगे sir? NA plus NT into ER। NA का मतलब सर, N का मतलब number of equity shares outstanding, A का मतलब अक्वायरर, तो number of equity shares outstanding in acquirer pre merger. भाई जब सिंगल वर्ड आए ना A या T, तो वो प्री MERGER की बात करेगा, और AT एक साथ आएगा अपने नोट्स में तो वो मर्ज्ड एंटिटी की बात करेगा। ये आप माइंड में क्लियर रखना। तो यानी अक्वायरर के प्री MERGER वाले शेयर्स ले लो, प्लस NT into ER यानी टारगेट के शेयर्स इंटू ER यानी टारगेट को कितने शेयर्स इशू करे अपन ने अक्वायरर के, वो लिए। सर ये कैसे आया? बहुत ईजी है, ध्यान से सुनना। देखो मर्ज्ड एंटिटी कौन होता है? अक्वायरर। अक्वायरर हूँ, सामने वाले को लिया अपने अंदर मर्ज किया, मैं बन गया अब मर्ज्ड एंटिटी। तो यार अक्वायरर में बेस एंटिटी थे, वो हमेशा से अक्वायरर था, तो अक्वायरर ने जो प्री MERGER मार्केट में शेयर्स इशू कर रखे थे अपने खुद के NA, जिसे अपन NA बोल रहे हैं, वो तो मर्ज्ड एंटिटी में भी रहेंगे भाई, उनके साथ थोड़ी ना छेड़छाड़ हो रही है, वो तो एज it is continue करेंगे, इसलिए NA as it is आ गया। लेकिन अक्वायरर ने मर्जर के लिए सामने वाली कंपनी को, सामने वाली कंपनी के शेयर होल्डर्स को कुछ शेयर्स इशू करके दिए हैं, सामने वाली कंपनी के शेयर होल्डर्स को कुछ शेयर्स इशू करके दिए। तो सर ये शेयर्स तो सामने वाले के शेयर होल्डर्स को इशू हो रहे हैं, ये शेयर्स इशू हो रहे हैं, कौन इशू करा है? अक्वायरर। तो ये शेयर्स भी तो मर्ज्ड एंटिटी में इशूड कैपिटल में आएंगे, तो ये भी होगी NAT में। समझ में आ गया? ये भी नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग होंगे मर्ज्ड एंटिटी में, NA plus NT into ER। यहाँ पे टारगेट के शेयर डायरेक्टली ऐड मत कर देना, टारगेट को जो अक्वायरर ने इशू करे हैं वो आएंगे, क्योंकि वही तो शेयर्स यहाँ से मर्ज्ड एंटिटी से इशू हुए, अक्वायरर ने इशू करे, अक्वायरर ही तो मर्ज्ड एंटिटी बन जाता है। क्लियर है? कुछ लोग है ना थोड़ा ज़्यादा अलग ही दिमाग चलाते हैं, जिनके बेसिक्स कभी क्लियर ही नहीं होते मर्जर एंड एक्विजिशन के। वो मैं एक पॉइंट बताता हूँ क्या है। कुछ लोग समझते हैं कि जब मैं शेयर इशू कर रहा हूँ ना अक्वायरर सामने वाले को, तो हम शेयर सामने वाली कंपनी को इशू कर रहे हैं। कुछ लोग ऐसा समझते हैं, ऐसा कभी नहीं होता। आप जो कंसिडरेशन देते हो ना मालिक को देते हो, शेयर होल्डर्स को, तो शेयर होल्डर्स कंसिडरेशन लेते हैं, ना कि कंपनी। कुछ लोग सोचते हैं कि हमने उस कंपनी को शेयर्स इशू करे हैं तो उस कंपनी के शेयर्स भी तो एज it is आने चाहिए, पता नहीं क्या क्या अलग अलग दिमाग लगा लेते हैं। तो ऐसा कुछ नहीं होता। शेयर्स आपने सामने वाले के शेयर होल्डर्स को इशू करे हैं, उन शेयर होल्डर्स के लिए अब इन्वेस्टमेंट हो गया, उस कंपनी को कुछ नहीं दिया जाता, वो तो खत्म हो चुकी कंपनी। क्लियर? तो ये पॉइंट आपके माइंड में फिक्स होने चाहिए।
तो ये आ गया NAT। इसके बाद देखिए कई बार आपसे क्वेश्चन में पूछेगा प्रमोटर्स होल्डिंग परसेंटेज बताओ मर्ज्ड एंटिटी में, प्रमोटर्स होल्डिंग परसेंटेज क्या होगी मर्ज्ड एंटिटी में। बहुत आसान है, प्रमोटर्स होल्डिंग परसेंटेज निकालना सिखाया था, कैसे निकालते हैं बेसिक्स में, number of equity shares held by promoters divide by number of equity shares outstanding in company multiply by 100। तो देखो multiply by 100 as it is है, डिवाइड में नीचे क्या आता है डिनोमिनेटर में number of equity share outstanding in company. आपकी बार कौन सी कंपनी में प्रमोटर्स होल्डिंग परसेंटेज में निकालना है, मर्ज्ड एंटिटी। तो मर्ज्ड एंटिटी में आउटस्टैंडिंग शेयर्स को हम क्या बोलते हैं, NAT। अब ये एब्रीविएशन ऐसे काम में आते जाएंगे, अब आपको याद हो जाने चाहिए, अब ये वापस रिपीट नहीं होंगे। तो NAT divide में आ गया डिनोमिनेटर में। न्यूमरेटर में क्या चाहिए, प्रमोटर्स के पास कितने शेयर्स है, प्रमोटर्स ने कितने हेल्ड कर रखे हैं। तो प्रमोटर्स में कितने हेल्ड कर रखे हैं वो दो कैलकुलेट होंगे। एक तो अक्वायरर कंपनी के अंदर प्रमोटर्स ने कुछ शेयर्स होल्ड कर रखे होंगे, भाई अक्वायरर कंपनी थी उसके शेयर्स प्रमोटर्स ने कुछ हेल्ड कर रखे होंगे प्री MERGER, और वही shares as it is merged entity में भी आएंगे, क्योंकि भाई अक्वायरर ने जो मार्केट में शेयर इशू कर रखे थे उनको थोड़ी ना छेड़ा गया है। देखो अपने एग्जाम्पल में मान लेते हैं अक्वायरर जो है उसने मार्केट में 1 लाख शेयर इशू कर रखे थे प्री MERGER, NA आपको याद हो तो अपने एग्जाम्पल में, उसमें से मान लेते हैं 50% प्रमोटर्स के पास शेयर थे, तो अक्वायरर में प्रमोटर्स के पास कितने शेयर थे, 50,000। तो सर वो 1 लाख शेयर तो एज it is नई एंटिटी में भी आए हैं आउटस्टैंडिंग, क्योंकि अक्वायरर के शेयर के साथ तो कोई छेड़छाड़ हुई नहीं है, तो वो एज it is आए हैं। तो जो 50,000 प्रमोटर्स के पास पहले से थे वो अभी भी है। एक तो ये आ जाएगा number of equity shares held by promoters in acquirer, plus इसके बाद जो टारगेट कंपनी के शेयर होल्डर्स थे उनको हमने हमारी कंपनी के शेयर्स इशू करके दिए थे। देखो जब आप शेयर इशू करके देते हो ना सामने वाली कंपनी को खरीदते वक्त, तो सारे के सारे शेयर होल्डर को शेयर इशू करके देते हो, क्योंकि हम पूरी कंपनी को अपना बनाते हैं, पूरी A to Z shares वालों को शेयर इशू करके। उस वक्त आप प्रमोटर नॉन प्रमोटर नहीं देखते। तो सामने वाली कंपनी के जो शेयर होल्डर्स थे उसमें कुछ प्रमोटर्स होंगे कुछ नॉन प्रमोटर्स, सभी को मैंने अपने शेयर्स इशू करके दे दिए थे, सभी को, ठीक है, सभी को शेयर्स इशू करके दे दिए थे। तो सर सामने वाली कंपनी में 60% प्रमोटर्स थे, रिलायंस लिमिटेड के 1 लाख में से 60,000 शेयर्स प्रमोटर्स के पास थे ना, यानी जिनके पास 60,000 शेयर थे उनको मैंने अपनी कंपनी के कितने शेयर इशू करके दिए होंगे, 60,000 इंटू 0.8, यही एक्सचेंज रेशियो था, यानी 48,000 शेयर। यानी सर सामने वाली कंपनी टारगेट कंपनी के प्रमोटर्स को, टारगेट कंपनी के प्रमोटर्स को मैंने कितने शेयर्स इशू करके दिए अक्वायरर ने, 48,000 शेयर्स। भाई उनके 60,000 शेयर थे, इनको 0.8 के अकॉर्डिंग एक्सचेंज रेशियो था, तो उसको भी 48,000 शेयर्स इशू हुए होंगे। तो सर वो मैंने ही तो इशू करके दिए हैं। तो सर MERGER के बाद प्रमोटर्स के पास टोटल शेयर्स कितने थे, अक्वायरर के प्रमोटर्स के पास इतने और टारगेट के प्रमोटर्स के पास 48,000। भाई प्रमोटर्स तो वो भी है ना, हमें प्रमोटर्स का पूछा गया है, प्रमोटर्स तो वो भी है ना, बस वो टारगेट के थे, तो उनको शेयर्स कितने इशू हुए MERGER के बाद वो आपको देखना है, क्योंकि मर्ज्ड एंटिटी में शेयर्स इशूड वाले लेंगे अपन, जो मर्ज्ड एंटिटी ने किया, क्योंकि मर्ज्ड एंटिटी की बात करिए, मर्ज्ड एंटिटी में कितने शेयर्स होंगे प्रमोटर्स के पास, तो मर्ज्ड एंटिटी में प्रमोटर्स के पास कितने होंगे, जो अक्वायरर में प्रमोटर्स के पास शेयर थे वो as it is, plus target company के प्रमोटर्स को जो हमने शेयर्स इशू करे, तो टारगेट कंपनी के प्रमोटर्स के बाद प्री MERGER कितने शेयर्स थे, मल्टीप्लाई बाय एक्सचेंज रेशियो, वही नॉर्मल तरीके से, ठीक है, डिवाइड बाय मर्ज्ड एंटिटी के आउटस्टैंडिंग शेयर्स NAT into 100। Complete हो चुका है ये पॉइंट। इसी के साथ ये टॉपिक आपका कंप्लीट है, number of equity shares to be issued. ये टॉपिक थोड़ा फिर भी आपके लिए समझने वाला पॉइंट था जिसमें आपको थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, टाइम देना पड़ेगा। ये टॉपिक समझ आ जाता है तो आगे की चीज़ें बस आप नॉर्मल तरीके से चलते जाएंगे, कोई इनमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता। देखिए अब आगे नेक्स्ट टॉपिक है पोस्ट MERGER बुक वैल्यू, यानी बुक वैल्यू आफ्टर MERGER. देखिए अब मैं सामने वाली कंपनी को खरीद रहा हूँ, कंसिडरेशन उसको शेयर इशू करके दे रहा हूँ, अपनी कंपनी के शेयर इशू करके दे रहा हूँ। इस केस में अब मैं ये चेक करना चाहता हूँ कि अब MERGER हो जाएगा तो उसके बाद मेरी कंपनी की बुक वैल्यू क्या होगी, यानी मर्ज्ड एंटिटी की book value, post merger book value, यानी बुक वैल्यू क्या हो जाएगी MERGER के बाद। तो MERGER के बाद की जब भी बात करें समझ जाना मर्ज्ड एंटिटी की बात हो रही है। भाई MERGER के बाद तो मर्ज्ड एंटिटी बचेगी। मैं अक्वायरर था, सामने वाले को खरीद के अपने अंदर मर्ज करके मैंने अपना लेवल बढ़ा लिया था, उसके बाद मैं अपने आप को क्या बोल रहा था, मर्ज्ड एंटिटी, ठीक है। बेस एंटिटी इसमें भी अक्वायरर ही होती है, बस लेवल बढ़ के अपने आप को मर्ज्ड एंटिटी बोल देता हूँ। तो पोस्ट MERGER बुक वैल्यू यानी बुक वैल्यू MERGER के बाद क्या होगी, यानी मर्ज्ड एंटिटी की बुक वैल्यू क्या होगी, हम देखना चाहते हैं। इसके ऊपर ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते, फिर भी दो चार क्वेश्चन में इंस्टीट्यूट पूछता है, इसलिए मैंने बताया, इस पर ज़्यादा फोकस करने की भी जरूरत नहीं है, बस सुन लेना ये, क्योंकि इसमें बहुत से स्टूडेंट दो चार क्वेश्चन में है, पर वो दो चार क्वेश्चन कोई भी स्टूडेंट सॉल्व नहीं कर पाता, क्योंकि उनके टॉपिक्स क्लियर ही नहीं है। रटने की आदत है ना, यूट्यूब पे से क्वेश्चन कोई सॉल्व करा रहा है बस वो रट के चले जाए, फिर पेपर में एक दो घुमा के दे दिया तो पेपर टफ है टफ है बोल दे, तो वो वाली आदत पड़ चुकी है। तो क्या करें उसका, तो उसका निवारण इस तरीके से होगा, कंसेप्ट पढ़ना चालू करो। तो पोस्ट MERGER बुक वैल्यू, अब पोस्ट MERGER बुक वैल्यू क्या होती है? देखो बुक वैल्यू का मीनिंग आपको पता होना चाहिए सबसे पहले। पोस्ट MERGER बुक वैल्यू का मतलब बुक वैल्यू मर्ज्ड एंटिटी की। बुक वैल्यू का मीनिंग क्या है? बेसिक्स ऑफ AFM में चले जाओ, बुक वैल्यू का मीनिंग बताया था। बुक वैल्यू यानी net worth, share holders fund, सब वर्ड्स का सेम मीनिंग था। निकालते कहते हैं share capital plus reserves and surplus, share capital plus reserves and surplus, यही आपकी बुक वैल्यू होती है, यही बुक वैल्यू होती है। कुछ प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस वगैरह बैलेंस शीट में आ रहे हो तो वो लेस करना है, जो कि इंस्टीट्यूट की गलती है, आज के टाइम एडजस्ट नहीं करते, पर कभी दे दे तो लेस करते हैं। एक क्वेश्चन में आपको मिलता है बैंक वाले में, तो वो आप लेस करना, वो ध्यान रखना आप लोग, ठीक है। अदरवाइज बुक वैल्यू आप इस तरीके से निकालते हो, ये बेसिक आपका फॉर्मूला होता है। अब देखिए book value, share capital plus reserve, ये फॉर्मूला होता है बुक वैल्यू का। मर्ज्ड एंटिटी की बुक वैल्यू क्या होगी? अरे सर मर्ज्ड एंटिटी की शेयर कैपिटल, शेयर कैपिटल क्या होती है sir? Number of shares into face value. भाई शेयर कैपिटल बुक्स में क्या आती है? यहाँ पे इस टॉपिक में आप अकाउंटिंग को लिंक करिए, मैं भी आपको लिंक कराऊंगा, आपको समझ में आएगा। ये टॉपिक अकाउंटिंग से लिंक है, ठीक है, अकाउंटिंग से ही समझ आता है, बुक वैल्यू अकाउंटिंग वाला ही टॉपिक होता है। तो आप शेयर कैपिटल किस वैल्यू पे दिखाते हो? Face value. तो नंबर ऑफ शेयर्स कितने आउटस्टैंडिंग है into face value. Merged entity में नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग को आप क्या बोल रहे हो? एनएटी। एनएटी तो होते हैं मर्ज्ड एंटिटी में number of shares outstanding into face value per share. अब एक शेयर की फेस वैल्यू लेनी है कौन सी सर? Merged entity.
एंटिटी यानी अक्वायरर। भाई अक्वायरर कंपनी ही मर्ज्ड एंटिटी होता है, अक्वायरर जो था उसने अपना स्कोप बढ़ाया, बस ये पॉइंट इसलिए मैं बार बार बोल रहा था क्लियर रखना, वरना इस चैप्टर में कभी आगे क्लैरिटी नहीं मिलेगी। इसलिए स्टार्टिंग से बोलता रहा हूँ ये पॉइंट क्लियर रखना, अक्वायरर सामने वाले को खरीद के अपने अंदर मर्ज करके अपना लेवल बढ़ा रहा है। जो मर्ज्ड एंटिटी है उसमें बेस एंटिटी अक्वायरर है, तो अक्वायरर की जो फेस वैल्यू थी वही मर्ज्ड एंटिटी की फेस वैल्यू रहेगी, यानी शेयर कैपिटल मर्ज्ड एंटिटी की क्या होगी, NAT into face value per share of acquirer, खत्म। प्लस रिजर्व चाहिए तो sir reserves of acquirer as it is आ जाएंगे, reserves of acquirer as it is ले लो। आप थोड़ी सी अकाउंटिंग याद करो, अकाउंटिंग थोड़ी सी याद करना है एक बार। मर्जर अमालगमेशन के टाइम पे आप क्या करते थे, जब कंसोलिडेशन करते थे तो अक्वायरर जो होता था वो अपना डेटा तो बैलेंस शीट में एज it is ले लेता था, अपनी share capital, reserve and surplus सब कुछ ले लेता था, प्लस अपनी एसेट्स लाइबिलिटी सब कुछ, और सामने वाले की नेट असेट्स टेक ओवर करते थे अपन। तो अक्वायरर अपने रिजर्व तो एज it is लेगा, भाई अक्वायरर एंटिटी तो मर्ज्ड एंटिटी बनी है, तो अक्वायरर के पास जितने रिजर्व्स थे वो तो मर्ज्ड एंटिटी में है ही रिजर्व्स, प्लस तो टारगेट के रिजर्व्स और ले लेने चाहिए हमें क्योंकि हमने उसको खरीद लिया। बस यही गलती होती है रटने वालों की, टारगेट के रिजर्व्स आप ऐसे डायरेक्टली नहीं ले सकते। आपको याद है कभी भी आपने टारगेट के रिजर्व्स लिए? आप अकाउंटिंग के अंदर सामने वाली कंपनी के रिजर्व्स नहीं लेते थे ऐसे, आप किस तरीके से करते थे वो अकाउंटिंग थोड़ी सी आपको याद दिलाता हूँ। अब आप उसमें कॉमन कंट्रोल वगैरह, आप common pool of interest method, pooling of interest method वगैरह में चल जाओगे, उसकी बात नहीं करूंगा मैं, एक्सेप्शन की, जनरल सिनेरियो की बात कर रहा हूँ। एक्सेप्शन में जाके फिर आप ढूंढोगे तो कुछ नहीं होना। यहाँ जो सिनेरियो सोचने का है वो नॉर्मल सिनेरियो से सोचेंगे, वो देख लेना आप लोग। देखिए आपको थोड़ी सी अकाउंटिंग याद दिलाता हूँ। आप एंट्री क्या पास करते थे, नेट असेट टेकन ओवर करते थे, सामने वाली कंपनी की असेट्स डेबिट टू लाइबिलिटीज, यानी नेट असेट में एक बार के लिए डेबिट कर रहा हूँ। हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन अकाउंटिंग नहीं करनी, बस समझो इस लॉजिक को समझने के लिए। इसके बाद हम उसको शेयर ऑफर के थ्रू दे रहे हैं तो शेयर कैपिटल इशू करते थे शेयर, तो हम क्या करते थे, टू इक्विटी शेयर कैपिटल, किस अमाउंट से, number of share issued into face value. भाई इक्विटी शेयर कैपिटल तो फेस वैल्यू पे ही बुक होती है हमेशा अकाउंटिंग में, याद करो। तो नंबर ऑफ शेयर इशूड यानी NT into ER into face value, share कौन इशू कर रहा है, अक्वायरर, तो अक्वायरर के शेयर की फेस वैल्यू। भाई मेरी बुक्स में तो अकाउंटिंग हो रही है, तो face value of acquirer, NT into ER यानी number of share issued into face value of acquirer, क्योंकि हमें अमाउंट के टर्म्स में शेयर कैपिटल देखनी है, ठीक है, याद है। तो हम क्या करते थे, net asset taken over करी, कंसीडरेशन दिया इक्विटी शेयर कैपिटल से, डिफरेंस क्या आता था हमारा, कैपिटल रिजर्व, तो ये कैपिटल रिजर्व आएगा। आप बोलोगे सर हमारा तो गुडविल वगैरह भी आता था डेबिट साइड में, यहाँ ऐसा कुछ नहीं होगा, यहाँ कैपिटल रिजर्व ही बोलेंगे, यहाँ कोई अकाउंटिंग नहीं करनी, जो प्रॉपर तरीके से डिफरेंस निकालो। और वो क्यों नहीं आ रहा, आपके मन में आएगा कि सर यहाँ पे टू सिक्योरिटीज प्रीमियम भी होना चाहिए, शेयर कैपिटल तो आपने दिखा दी फेस वैल्यू पे, लेकिन मार्केट प्राइस ज़्यादा है तो सिक्योरिटीज प्रीमियम, फिर गुडविल कैपिटल रिजर्व निकालना चाहिए। अरे भाई वो अकाउंटिंग है, यहाँ एफएम में डिसीजन मेकिंग देखनी है, तो आपको एक्यूरेसी पे नहीं जाना। सिक्योरिटीज प्रीमियम निकाल लोगे तो भी क्या हो गया, वो भी रिजर्व्स का पार्ट बनेगा ना, हमें तो रिजर्व्स देखने हैं कितने आएंगे, तो इसे कॉमन हम यहाँ पे कैपिटल रिजर्व बोलेंगे बस। डिफरेंस को, ये जो डिफरेंस रहेगा इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस रहेगा इसे आप डायरेक्टली कैपिटल रिजर्व बोलोगे, हमेशा कैपिटल रिजर्व आएगा, नेगेटिव भी आता तो भी कैपिटल रिजर्व नेगेटिव वाला, क्लियर। बाकी वो आएगा नहीं क्योंकि हम शेयर कैपिटल वही फेस वैल्यू पे ले रहे हैं, सिक्योरिटीज प्रीमियम वगैरह नहीं डाल रहे, वरना वो भी रिजर्व का पार्ट बनता, अल्टीमेटली रिजर्व तो उतने ही बनते हैं ना।
बस इस तरीके से करना है हमें, अल्टीमेटली डिसीजन मेकिंग के पर्पज से देखना है। तो यानी सामने वाली कंपनी को जब आप खरीदते हो तो कैपिटल रिजर्व आता है, सामने वाले को खरीदने पे कैपिटल रिजर्व आता है। कैसे आता है sir? Net asset taken over minus सामने वाले को शेयर कैपिटल में क्या दिया आपने, शेयर क्या दिया आपने, उसकी वैल्यू। तो यानी सर सामने वाले की नेट असेट टेकन ओवर कैसे निकालोगे sir? Net asset taken over कैसे निकलती है? नेट असेट टेकन ओवर का मतलब total assets minus total liabilities, यही होता है आपका total asset minus total liability. Basic of AFM में चले जाओ, किसका फॉर्मूला था? Book value. अरे बुक वैल्यू निकालने का एक और तरीका था ना, share capital plus reserve and surplus कर दो, या फिर total asset minus total liability कर दो, एक ही बात है। तो यानी सामने वाली कंपनी की बुक वैल्यू ले लो, टारगेट कंपनी की बुक वैल्यू ले लो, उसमें से माइनस क्या करना है, जो हमने शेयर इशू करे उनकी वैल्यू, यानी NT into ER, share कितने इशू करे, multiply by face value per share of acquirer, भाई यही तो शेयर कैपिटल मैं दे रहा हूँ, बस ये आ जाएगा capital reserve on acquisition of target. तो बस रिजर्व्स में क्या आएगा मर्ज्ड एंटिटी में? अक्वायरर के रिजर्व्स प्लस टारगेट कंपनी को एक्विजिशन पे क्या कैपिटल रिजर्व बना, टारगेट कंपनी को अक्वायर करने पे हमें क्या कैपिटल रिजर्व मिला, समझ में आई? बस ये होता है total book value after merger, यानी मर्ज्ड एंटिटी की बुक वैल्यू। अब देखिए post merger book value per share, BVPS जिसे शॉर्ट में बोलते हो। बुक वैल्यू पर शेयर निकालिए पोस्ट MERGER, MERGER के बाद यानी मर्ज्ड एंटिटी का कुछ नहीं है, BVPS निकालना है। BVPS 80, 80 यानी मर्ज्ड एंटिटी का, यानी BVPS 80 यानी post merger BVPS, that is BVPS of merged entity. ये एब्रीविएशन आपके माइंड में फिट हो जाने चाहिए। कैसे आएगा सर? BVPS निकालना आता है, बेसिक्स ऑफ AFM में चले जाओ, सब कुछ बेसिक्स ऑफ AFM में है। मैंने बोला इस चैप्टर में कोई नई चीज नहीं है, थोड़ी बहुत ही है, बाकी सारी चीजें तो बेसिक्स ही है, जो पहले हमने प्रीवियस चैप्टर्स में देखा वही काम में आते हैं। तो टोटल बुक वैल्यू ले लेते हो, divide by number of shares outstanding, ये आ जाती है BVPS। बस क्या करना है, मर्ज्ड एंटिटी का निकालना है तो total post merger book value जो अभी अपन ने निकाली वो divide by number of shares outstanding in merged entity, यानी NAT, खत्म। अब इसमें कुछ बताना था बताओ, इतना आसान चैप्टर है, मैं हमेशा बोलता हूँ इससे आसान कोई चैप्टर नहीं है आपके सिलेबस में। फ्री के मार्क्स मिलेंगे अगर इसको सही तरीके से कर लिया, और सिर्फ क्वेश्चन रटने के चक्कर में रहेगा यूट्यूब पे क्वेश्चन देख देख के तो बस हो गया फिर तो काम, फिर कुछ नहीं कर सकते। सिलेबस हमेशा टफ लगेगा आपके लिए, सीए फाइनल सबसे बड़ा टफ एग्जाम रहेगा और जिंदगी में वही हाल चलते रहेंगे, वही साइकिल घूमती रहेगी। देखिए नेक्स्ट टॉपिक, अब पोस्ट MERGER अर्निंग्स या अर्निंग्स आफ्टर MERGER. जैसे हमने बुक वैल्यू देखी MERGER के बाद क्या होगी कंपनी की, ऐसे ही MERGER के बाद कंपनी की अर्निंग्स क्या हो जाएंगी, यानी मर्ज्ड एंटिटी की अर्निंग्स क्या हो जाएंगी, यानी मर्ज्ड एंटिटी अपने इक्विटी शेयर होल्डर्स को, मर्ज्ड एंटिटी अपने इक्विटी शेयर होल्डर्स को क्या अर्निंग्स कमा के देगी, तो वो हमें निकालनी है, जिसे हम बोल रहे हैं पोस्ट MERGER अर्निंग्स। तो सर मर्ज्ड एंटिटी क्या अर्निंग्स कमा के देगी अपने इक्विटी शेयर होल्डर्स को, बहुत आसान है, बहुत आसान है। कैसे निकालोगे, सिंपल सा है। देखो पहले एक्वायरर कुछ अर्निंग्स कमा के दे रहा होगा इक्विटी शेयर होल्डर्स को, जिसे आप बोलते हो earning available to equity shareholders of acquirer pre merger जो भी होंगी, जिसे आप EA से डिनोट कर रहे हो। टारगेट कंपनी अपने इक्विटी शेयर होल्डर्स को पहले कुछ अर्निंग कमा के दे रही होगी, जिसे आप EATESH of target company pre merger यानी ET से डिनोट कर देंगे अपन, EA और ET। ये कोई फॉर्मूला याद नहीं करना, ये एब्रीवेशन मैंने बना के दिया नोट्स में रिवीजन के लिए, एग्जाम में कुछ नहीं लिखना, डायरेक्ट कैलकुलेशंस करनी है, कोई एग्जैक्टली फॉर्मूला एग्जिस्ट भी नहीं करते कहीं पे। अब लोग कॉपी करना चालू करेंगे वो अलग बात है, जो मार्केट में बहुत लोग कर लेते हैं, ऑलरेडी कर चुके हैं बहुत बार, तो अब ये और अच्छे से करेंगे।
तो इसमें देखो क्या होगा, बहुत सिंपल सा है। अक्वायरर पहले कुछ अर्निंग्स कमा के दे रहा था इक्विटी शेयर होल्डर्स को। अब अक्वायरर ने क्या किया, सामने वाली रिलायंस को मैंने खरीद के अपने अंदर मर्ज कर लिया। तो मर्ज करने से क्या हुआ, अब वो जो रिलायंस की जो कैपेबिलिटी थी उससे अर्निंग्स आएंगी, यानी रिलायंस जो अर्निंग्स जनरेट कर रही थी, अब वो अर्निंग्स भी तो मर्ज्ड एंटिटी जनरेट करके देगी अपने इक्विटी शेयर होल्डर को। भाई मर्ज्ड एंटिटी अब अपने इक्विटी शेयर होल्डर को क्या जनरेट करके देगी, अर्निंग्स। भाई अक्वायरर जो जनरेट करके दे रहा था वो अर्निंग्स तो आएंगी आएंगी, रिलायंस जो अपने शेयर होल्डर्स को अर्निंग्स जनरेट करके दे रही थी वो भी आएंगी, यानी अब इन दोनों अर्निंग्स का टोटल कर लो बस। तो मर्ज्ड एंटिटी अपने इक्विटी शेयर होल्डर्स को कितनी अर्निंग्स जनरेट करके देगी, जिसे आप बोलोगे EAT। EAT का मतलब post merger earnings, that is earning available to equity shareholders of merged entity. Merged entity अपने इक्विटी शेयरहोल्डर्स को कितनी अर्निंग्स जनरेट करके देगी, यानी EA plus ET, यानी अक्वायरर की EATSH और टारगेट का EATSH pre merger. भाई सिंपल सी बात है, अपने एग्जाम्पल अपन ने लिया था, अपना जो एग्जाम्पल था ना इसके अंदर EPS के बेसिस पे अगर आप निकालोगे तो अक्वायरर 5 लाख की अर्निंग जनरेट कर रहा था और टारगेट कंपनी 3 लाख की अर्निंग जनरेट कर रही थी इक्विटी शेयर होल्डर्स के लिए। Earning available to equity shareholders आपको आना चाहिए, बेसिक्स में इनकम स्टेटमेंट में लिखवाया था, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में से आप प्रेफरेंस का डिविडेंड कुछ है तो हटा दो तो आ जाता है, बाकी क्वेश्चन में प्रेफरेंस वगैरह कभी मिलेगा नहीं, तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स ही profit available to equity shareholders बन जाएगा, ये मैंने आपको बता रखा है। तो ये दोनों अर्निंग्स दोनों कंपनी रेस्पेक्टिवली अपने अपने शेयर होल्डर्स को अर्न करके दे रही थी। अब जब कंपनी मर्ज हो गई तो ये total earnings merged entity generate करेगी ना, बस सिंपल सी बात है, तो ये जनरेट होगा। इस फॉर्मूला में बस एक एक्स्ट्रा चीज है, plus synergy in earnings if any, plus synergy in earnings if any, एक एक्स्ट्रा चीज हो रहा है। ये क्वेश्चन में देगा तो आपको कंसीडर करना है। क्वेश्चन में बोला कि कंपनी जैसी मर्ज होगी अक्वायर करके तो अर्निंग्स जो है उसमें 2 लाख रुपीस की सिनर्जी आएगी, यानी अर्निंग 2 लाख रुपए से बढ़ जाएगी। ये क्या होता है, देखिए जब मैं सामने वाली कंपनी को खरीद के अपने अंदर मर्ज करता हूँ तो उस कंपनी को खरीद के मर्ज करने की वजह से कुछ सिनर्जी के बेनिफिट्स मिलते हैं। बेनिफिट्स मतलब मान लीजिए हम दोनों सेम फील्ड की कंपनी थे, अब वो कंपनी अपनी अलग मार्केटिंग करती थी पहले, मैं अपनी अलग करता था। अब उस कंपनी को खरीद के मैंने अपने अंदर मर्ज कर लिया तो अब मार्केटिंग एक बार ही होगी, तो मार्केटिंग की कॉस्ट रिड्यूस हो गई। पहले उसने अपना अलग स्टाफ बैठा रखा था अकाउंटिंग का, मान लो मैंने अलग बैठा रखा था, अब मैंने उसको खरीद के अपने अंदर मर्ज कर लिया तो अब एक कॉमन स्टाफ बैठाऊंगा ना, वो फालतू की कॉस्ट मैं कट कर दूंगा। ऐसे मान लो उस कंपनी को मैंने खरीदा तो उसको खरीदने की वजह से मुझे ग्रोथ मिलेगी, बिजनेस में ब्रांड वैल्यू और बढ़ेगी, तो हो सकता है फ्यूचर में अब अर्निंग्स और ज़्यादा बढ़े क्योंकि कस्टमर अब ज़्यादा आएंगे, ठीक है ना, लोग देखेंगे यार ये कंपनी बहुत बड़ी बन गई है, अब इसी के प्रोडक्ट लेते हैं, तो सिनर्जी अर्निंग्स में मिल सकती है। ऐसा क्वेश्चन में देगा तो आपको कंसिडर करना है, अपने मन से मत ले लेना कि सर हमने अज्यूम कर लिया कि इतनी सिनर्जी इन अर्निंग्स है, फिर इंस्टीट्यूट भी अज्यूम करके 0 मार्क्स देगा। आपको अपनी अजम्पशन नहीं लेनी है, क्वेश्चन में देगा सिनर्जी इन अर्निंग्स तो कंसिडर करना है, वरना कुछ नहीं है, बस अक्वायरर और टारगेट की अर्निंग्स को जोड़ देना, खत्म। अब इसके बाद देखो पोस्ट MERGER EPS पूछे आपसे, MERGER के बाद मर्ज्ड एंटिटी का ईपीएस क्या होगा, post merger earning per share. EPS का बेसिक्स ऑफ AFM में फॉर्मूला क्या था, earning available to equity shareholders divide by number of shares outstanding. तो पोस्ट MERGER ईपीएस कैसे आएगा, ईपीएस एटी यानी EPS of merged entity, earning available to equity shareholders of merged entity जिसे आप ईएटी बोल रहे हो, divide by number of shares outstanding in merged entity जिसे आप एनएटी बोल रहे हो, खत्म।
मतलब ये टॉपिक खत्म हो चुका है। यही क्वेश्चन एग्जाम में इसी टॉपिक के भयंकर क्वेश्चन आते हैं इन टॉपिक्स के, जो मैंने आपको यहाँ पे करवाया है। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक देखो, पोस्ट MERGER मार्केट वैल्यू या मार्केट वैल्यू आफ्टर MERGER, जिसे आप बोल सकते हो कि MERGER के बाद जो कंपनी बनेगी उसकी मार्केट वैल्यू क्या होने वाली है, मर्ज्ड एंटिटी की मार्केट वैल्यू। भाई हमने मर्ज्ड एंटिटी की बुक वैल्यू की बात करी, मर्ज्ड एंटिटी की अर्निंग्स की बात करी, अब बात करेंगे मर्ज्ड एंटिटी की मार्केट वैल्यू की। मार्केट वैल्यू क्या होगी, जिसे आप मार्केट कैपिटलाइजेशन भी बोलते हो, मार्केट कैपिटलाइजेशन बोलो या मार्केट वैल्यू बोलो, एक ही बात है। यानी शेयर्स की टोटल मार्केट वैल्यू क्या हो जाएगी मर्ज्ड एंटिटी की, यह हम कैलकुलेशंस करना चाह रहे हैं, क्या हो जाएगी। तो सेम उसी तरीके से जैसे अभी अपन जिस पैटर्न पे पढ़ रहे थे। अब इसमें एक पॉइंट देखना, मैं एक चीज़ नोटिस करवाता हूँ। जब हम पोस्ट MERGER बुक वैल्यू की बात कर रहे थे, पहले हमने total post merger book value देखी, फिर पर शेयर देखी। पोस्ट MERGER अर्निंग्स की बात करें तो पहले हमने टोटल पोस्ट MERGER अर्निंग्स देखी, फिर हमने पोस्ट MERGER ईपीएस देखा। लेकिन जब हम पोस्ट MERGER मार्केट वैल्यू की बात करेंगे ना, तो पहले हमें post merger market price per share निकालनी पड़ेगी। पहले हम पोस्ट MERGER एमपीएस निकालेंगे, मर्ज्ड एंटिटी की मार्केट प्राइस पर शेयर निकालेंगे, उसके बाद post merger total market value निकालेंगे। बस ये ध्यान रखना एग्जाम में। इंस्टीट्यूट जो फॉलो करता है मैं उसी पैटर्न पे चीज़ें करवाता हूँ आपको, और इसी पैटर्न पे इंस्टीट्यूट फॉलो करता है। अगर आपने पहले पोस्ट MERGER मार्केट वैल्यू निकाल ली वो भी पॉसिबल है, लेकिन उस केस में फिर राउंडिंग ऑफ का डिफरेंस आ सकता है आपका। तो जो मैं कराता हूँ वो फुल एंड फाइनल है, उससे आपके हर एक चीज़ मैच होगी। क्लास में तो सारे सॉल्यूशन कराए हैं तो आपको मालूम है, जिसने क्लास अटेंड करी आपके लिखे हुए हैं सॉल्यूशन, तो यही फॉलो करना आप लोग। अब ये मैं आपको पढ़ाना स्टार्ट करूँ उससे पहले एक बात और बता देता हूँ। इस टॉपिक को जब मैं पढ़ा रहा हूँ तो थोड़ा ध्यान से सुन लेना, क्योंकि इस टॉपिक की वजह से मैक्सिमम 99% बच्चों के डाउट्स रहते हैं इस चैप्टर के अंदर, जो इंस्टीट्यूट के क्वेश्चन को गलत ठहरा देते हैं, सिरे से बोल देते हैं कि इंस्टीट्यूट का क्वेश्चन ही गलत है, उनको क्वेश्चन बनाने नहीं आते, जबकि उन्होंने ये टॉपिक कभी ढंग से पढ़ा ही नहीं है, क्योंकि वही चीज़ क्वेश्चन रटने की आदत है, यूट्यूब पे आओ वीडियो देखो क्वेश्चन करो, और फिर उनको बोल दो भगवान है हमारे क्वेश्चन करा रहे, भगवान ही है, वो टाइम वेस्ट करके आपके दुश्मन है, आपको बेवकूफ़ बना रहे हैं, जिनको खुद को कंसेप्ट नहीं पता। तो ये टॉपिक अगर ढंग से पढ़ लिया ना, कभी आप गलत करोगे नहीं क्वेश्चन, आपको समझ में आ जाएगा अच्छा इस क्वेश्चन में इस वजह से ये किया है, ये आपको पूरी क्लैरिटी यहाँ पे मिलेगी। देखो वो क्लैरिटी क्या है, ध्यान से सुन लेना आप लोग। देखो post merger market price per share आपको निकालनी है, पोस्ट MERGER एमपीएस क्या है पहले वो निकालोगे आप। तो पोस्ट MERGER एमपीएस आपको निकालनी है ना, तो उसके दो सिनेरियो होंगे आपके पास, दो सिनेरियो हैं, दो तरीके से निकाली जा सकती है पोस्ट MERGER एमपीएस, दो तरीके से, दो सिनेरियो हैं, वो ध्यान रखना। एक सिनेरियो क्या है, मर्ज्ड एंटिटी का पी रेशियो आपको क्वेश्चन में गिवन है, मर्ज्ड एंटिटी का जो नई एंटिटी बनेगी MERGER के बाद उसका पी रेशियो क्वेश्चन में गिवन है। और दूसरा सिनेरियो है कि मर्ज्ड एंटिटी का पी रेशियो क्वेश्चन में गिवन नहीं है। दोनों सिनेरियो में मार्केट प्राइस पर शेयर निकालने का तरीका बिल्कुल अलग है और आंसर भी बदल जाएगा। कोइंसिडेंटली सेम आ जाए वो अलग बात है, वरना आंसर बदल जाता है, ये ध्यान रखना।
और इसी वजह से क्वेश्चन को गलत ठहरा दिया जाता है, क्योंकि हम ये सब नोटिस करते ही नहीं है, हमें वो आदत है ही नहीं ना कंसेप्चुअली पढ़ने की। तो देखो पहला वाला सिनेरियो, अगर मर्ज्ड एंटिटी का पी रेशियो क्वेश्चन में गिवन है, मर्ज्ड एंटिटी का पी रेशियो क्वेश्चन में गिवन है, तो पोस्ट MERGER मार्केट प्राइस कैसे निकालोगे? बहुत आसान है। MPS AT, देखो आपको बेसिक्स ऑफ AFM के टाइम पे बताया है, पी रेशियो का फॉर्मूला था MPS by EPS। तो MPS निकालना है तो कैसे निकालोगे? EPS into P ratio, भाई यही तो बनेगा फॉर्मूला है, EPS into P ratio. तो MPS निकालनी है तो EPS into P ratio, ये फॉर्मूला बनता है। मर्ज्ड एंटिटी की MPS निकालनी है यानी MPS AT, post merger MPS that is MPS of merged entity. कैसे आएगा? EPS of merged entity यानी EPS AT into P ratio of merged entity. खत्म, इतना आसान सा है, फ्री के मार्क्स हैं, बस आप समझ जाओ कि किस तरीके से निकालना है। अगर मर्ज्ड एंटिटी का पी रेशियो क्वेश्चन में गिवन है तो ये तरीका आप यूज में लोगे। तो सर मर्ज्ड एंटिटी का पी रेशियो क्वेश्चन में गिवन है, हमें कैसे ढूंढने को मिलेगा, कैसे पता करेंगे मतलब? तो क्वेश्चन में या तो साफ बोलेगा कि जो MERGER के बाद एंटिटी बनेगी उसका पी रेशियो सपोज 10 रहने वाला है, ऐसा क्वेश्चन में लिख दिया कि expected P ratio of merged entity is 9। समझ जाओ बस मर्ज्ड एंटिटी का पी रेशियो गिवन है, कुछ दिमाग नहीं लगाना है, ये फॉर्मूला लगाना है, खत्म। या फिर इसको एक और तरीके से बोला जाता है और मैक्सिमम क्वेश्चन में वही तरीका मिलेगा। वो लाइन आपको बता रहा हूँ किस तरीके से मिलेगी, क्वेश्चन में दिखाऊंगा भी आप लोगों को, जो अपन ने रेगुलर क्लास में नोटिस करी थी। क्या लाइन मिलेगी कि P ratio of acquirer will remain unchanged after merger, P ratio of acquirer will remain same after acquisition, या P ratio of acquirer will remain unchanged. इस तरीके की वर्डिंग आपको क्वेश्चन में मिलेगी। इसका मतलब क्या है सर, इन वर्डिंग का अगर मैं हिंदी में ट्रांसलेशन करूं, अक्वायरर का पी रेशियो MERGER के बाद चेंज नहीं होने वाला है, या फिर अक्वायरर का पी रेशियो MERGER के बाद सेम रहेगा, अक्वायरर का पी रेशियो एक्विजिशन के बाद सेम रहेगा, MERGER एक्विजिशन सबका मीनिंग सेम है। यानी बोलना क्या चाह रहा है कि सर अक्वायरर का पी रेशियो MERGER के बाद सेम रहेगा, ये बोलना चाह रहा है क्वेश्चन में। अगर ऐसी वर्डिंग लिखी हुई है क्वेश्चन में, इसका मतलब क्या बोलना चाह रहा है कि जो अक्वायरर का पी रेशियो वही है मर्ज्ड एंटिटी का पी रेशियो। अरे भाई अक्वायरर ही तो आफ्टर MERGER मर्ज्ड एंटिटी बनता है, स्टार्टिंग से यही तो समझाता आ रहा हूँ इस चैप्टर में। मैं बार बार बोला था कि बेसिक में ये जो बात बोल रहा हूँ ना, ये मन में बैठा लेना। अगर किसी के मन में ये बात बैठी नहीं है, जो मैंने मीनिंग बताई थी कि अक्वायरर सामने वाले को खरीदता है, अपने अंदर मर्ज करता है, सामने वाली कंपनी बंद हो जाती है अलग से चलना, और अक्वायरर का लेवल स्कोप बढ़ जाता है। बेस कंपनी अक्वायरर ही रहती है, बस उसका लेवल या स्कोप बढ़ जाता है। ये बार बार मैं बोलता आ रहा हूँ और इसी वजह से बोल रहा था। इस चैप्टर में ये थॉट प्रोसेस अगर आपके माइंड में क्लियर है तो कभी भी एक भी क्वेश्चन आप गलत नहीं करोगे, चाहे कितना ही नया क्वेश्चन आ जाए एग्जाम में। समझ गए? तो यानी अक्वायरर का पी रेशियो कंटिन्यू होने वाला है आफ्टर MERGER, अक्वायरर का P ratio after merger same रहने वाला है। इसका मतलब भाई ये आपको मर्ज्ड एंटिटी का पी रेशियो गिवन है, आफ्टर MERGER अक्वायरर का पी रेशियो जो होगा, इसका मतलब आफ्टर MERGER अक्वायरर क्या बन जाएगा, मर्ज्ड एंटिटी, यानी यही मर्ज्ड एंटिटी का पी रेशियो है। यानी अक्वायरर का जो पी रेशियो होगा बिफोर MERGER वही मर्ज्ड एंटिटी का पी रेशियो रहेगा। समझ गए? तो ये वाली लाइन सबसे ज्यादा क्वेश्चन में आपको मिलेगी। MPS AT आप निकाल लोगे, अब आपको तकलीफ नहीं होनी चाहिए कभी भी किसी भी क्वेश्चन में। अभी भी गलत करते हो फिर वो आपकी जिम्मेदारी है, अपन कुछ नहीं कर सकते।
ये पॉइंट आपका कंप्लीट है, बहुत आसान था, कोई भी इसमें दिक्कत की बात नहीं। दूसरा सिनेरियो, अगर क्वेश्चन में मर्ज्ड एंटिटी का पी रेशियो नहीं गिवन, नहीं दे रखा, मैं आपको बताऊं ये वाला जो सिनेरियो है ना, कोई 4-5 क्वेश्चन में मुश्किल से मुश्किल लगने वाला है। बाकी सारे क्वेश्चन में ये वाला सिनेरियो होता है, ये कुछ क्वेश्चंस में है बस, बाकी सारे क्वेश्चन में ये वाला ही लगता है जो कि एकदम ईजी है। ये भी ईजी है अगर समझ गए तो, बाकी ये तो एकदम नॉर्मल था ही, इसमें तो कुछ था ही नहीं। अब देख लो ये वाला क्वेश्चन मैंने बोला कि कुछ सिनेरियो में लगता है, क्वेश्चन में आपको पता चलेगा कैसे। अब सर क्वेश्चन में मर्ज्ड एंटिटी का पी रेशियो नहीं दे रखा, तो सर ऐसे क्वेश्चन में हम अज्यूम कर लें अक्वायरर का कंटिन्यू रहेगा? नहीं, कोई अजम्पशन नहीं लेनी। देखो क्वेश्चन में कुछ नहीं लिखा हुआ कि पी रेशियो मर्ज्ड एंटिटी का क्या होगा, और ना ही क्वेश्चन में ये बोला हुआ कि अक्वायरर का पी रेशियो कंटिन्यू करेगा या अक्वायरर का P ratio after merger unchange रहेगा या सेम रहेगा, ऐसा कुछ भी नहीं बोला। तो आप अपने मन से मत सोच लेना कि अक्वायरर का पी रेशियो आगे सेम रहेगा, वो लाइन लिख के आ जाओ और मान लो कि मर्ज्ड एंटिटी का पी रेशियो अक्वायरर के बराबर है ना, वो अपने मन से कुछ नहीं क्वेश्चन में बोले तो यानी वो इसलिए बोल रखा है क्योंकि वो मर्ज्ड एंटिटी का पी रेशियो बताना चाहता है आपको, ठीक है। अगर क्वेश्चन में कुछ भी नहीं बोला ना, मर्ज्ड एंटिटी के पी रेशियो के बारे में एक वर्ड ही भी नहीं बोला, तो आपको कुछ फालतू की अजम्पशंस नहीं लेनी, कुछ भी अजम्पशन नहीं लेनी। नॉर्मल तरीके से आप एमपीएस निकालोगे। कैसे निकालोगे? नॉर्मल तरीके से। अब आप सोचोगे, आपको क्या सोचना पड़ेगा, अब आपका थोड़ा थोड़ा सा थॉट प्रोसेस जो है, सोचने का तरीका है वो थोड़ा अलग होगा। अब क्या तरीका होगा देखना, जो आपका अर्निंग्स के केस में था, जो अर्निंग्स के केस में था ना, वो वाला तरीका होगा। क्या होगा सर, मैं हूँ अक्वायरर ए लिमिटेड, सामने रिलायंस लिमिटेड, मैंने खरीद के उसको अपने अंदर मर्ज कर लिया, तो खरीद के मर्ज किया तो क्या हुआ सर, MERGER के बाद जो मर्ज्ड एंटिटी बनी उसकी टोटल मार्केट वैल्यू क्या होगी सोचो। अक्वायरर कंपनी अपनी खुद की मार्केट वैल्यू लेके आएगा, प्री MERGER जो वैल्यू थी मर्ज्ड एंटिटी में, टारगेट वाले अपनी प्री MERGER मार्केट वैल्यू लेके आएंगे मर्ज्ड एंटिटी में, यानी VA plus VT। जैसे टोटल पोस्ट MERGER अर्निंग्स क्या थी, अक्वायरर जो अर्निंग्स जनरेट कर रहा था अपने शेयर होल्डर्स के लिए, टारगेट जो अर्निंग्स जनरेट कर रहा था अपने शेयर होल्डर्स के लिए, पोस्ट MERGER यही टोटल अर्निंग्स आएगी मर्ज्ड एंटिटी में। सेम वही चीज यहाँ लगानी है कि अक्वायरर की प्री MERGER मार्केट कैपिटलाइजेशन क्या थी प्लस टारगेट की प्री MERGER मार्केट कैपिटलाइजेशन क्या थी। अरे सिंपल सा अब आपके माइंड में यही प्रोसेस आना चाहिए, अक्वायरर की सर ये मार्केट वैल्यू थी प्री MERGER, टारगेट की ये pre merger total market value थी। मार्केट वैल्यू निकालनी आती है ना, market capitalisation MPS into number of shares, acquirer के pre merger number of shares into MPS, target के pre merger number of shares into MPS। तो दोनों की प्री MERGER मार्केट वैल्यू मिल जाएगी दोनों कंपनी की। अरे भाई दोनों कंपनी मर्ज होंगी तो हम ये मान लेंगे कि भाई दोनों कंपनी की मार्केट वैल्यू भी टोटल हो जाएगी, दोनों कंपनी की मार्केट वैल्यू भी टोटल हो जाएगी, यही मानना पड़ेगा, ठीक है। पी रेशियो वगैरह नहीं दे रखा तो VA plus VT कर देना आप, ठीक है। VA मतलब market capitalisation of acquirer, VT मतलब market capitalisation of target pre merger वाली, क्लियर। इसके आगे और भी चीजें लिखी है, उस पर अभी आप इग्नोर करना, जितना बोल रहा हूँ उतना सुनना, इसमें डिटेल बातें होती हैं कुछ।
Plus synergy in market value if any question में दे रखी है। क्वेश्चन में बोला कि दोनों कंपनी मिल गई, दोनों कंपनी मर्ज होकर मैंने अक्वायर करके उसको मर्ज कर लिया तो मार्केट वैल्यू में सिनर्जी होगी, मार्केट वैल्यू 10 लाख रुपीज से बढ़ जाएगी, सिनर्जी इन मार्केट वैल्यू। तो वो भी कंसिडर करो ना भाई, दोनों की प्री MERGER वैल्यू का टोटल प्लस सिनर्जी इतनी है, बस यही टोटल मार्केट वैल्यू होगी मर्ज फर्म की, डिवाइड बाय मर्ज फर्म के number of shares outstanding NAT, तो क्या आ जाएगी MPS 80। बहुत आसान है, कुछ नहीं, टोटल मर्ज फर्म की market value divide by merge firm के नंबर ऑफ शेयर्स, तो मार्केट प्राइस है। अब मर्ज फर्म की मार्केट वैल्यू कैसे ली यहाँ पे, VA plus VT plus synergy in market value. VA मतलब pre merger market capitalisation of acquirer, VT मतलब pre merger market capitalisation of target. Synergy in market value का मतलब क्या है, PV of future gains और सेविंग्स। क्वेश्चन में ऐसा दे सकता है कि फ्यूचर के गेन्स का अगर आप PV करोगे तो इतना अमाउंट बनता है, इसका मतलब वो आपको सिनर्जी इन मार्केट वैल्यू दे रहा है। क्वेश्चन में इनडायरेक्टली देता है, एक आध क्वेश्चन में दे भी रखा है, नोटिस करवाऊंगा आपको, अभी क्वेश्चन को रिवाइज करवाऊंगा। तो फ्यूचर गेन्स या फ्यूचर में सेविंग्स होंगी उनका PV दे रखा है तो वो सिनर्जी इन मार्केट वैल्यू है। सर ऐसा कैसे हुआ, लॉजिक है क्या कुछ? बिल्कुल है। आपको बताया फ्यूचर में हर साल इतनी इतनी सेविंग्स आप करोगे MERGER की वजह से, तो सर फ्यूचर की सेविंग्स को PV करते हो तो उसी से तो वैल्यू आती है। वैल्यूएशन चैप्टर में पढ़ा ही है पूरा, वैल्यूएशन चैप्टर में पढ़ा क्या था, आप फ्यूचर की जो अर्निंग्स वगैरह उनको PV करने से वैल्यू आती है। तो फ्यूचर में जो सेविंग्स होंगी, अर्निंग्स जो बढ़ेंगी, चेंज इंक्रीज गेन जो होगा अर्निंग्स में, उसका PV करोगे तो इंक्रीज इन मार्केट वैल्यू मिलेगा, सिनर्जी इन मार्केट वैल्यू मिलेगी। समझ में आई बात? क्योंकि फ्यूचर की सेविंग जो है वही तो मार्केट वैल्यू को बढ़ाएंगी, तभी तो मार्केट वैल्यू बढ़ रही है। क्लियर है? तो ये आ जाएगी MPS 80, normal है। अब इसमें मैंने बोला थोड़ी डिटेल में और बात करनी है जो यहाँ ब्रैकेट्स में मैंने लिखी है उसको मैं बता देता हूँ। रेगुलर लेक्चर में थोड़ी बाद में अपन क्वेश्चन जब क्वेश्चन पे आए थे तब मैंने आपको करवाई थी ये बात, माना ये मिक्सअप हो सकता है, लेकिन अब रिवीजन चल रहा है तो अब मैं यहीं पे आपको डिस्कशन करूंगा इस चीज़ का, ध्यान से सुन लेना, थोड़ा डिटेल ले लूंगा चाहे मैं इसका पॉइंट का डिस्कशन। देखो मैंने इसमें आपको क्या बोला, अगर पी रेशियो आपको अवेलेबल नहीं है क्वेश्चन में तो VA ले लोगे, VT ले लोगे, plus synergy in market value ले लोगे, डिवाइड ये हो गई total market value divide by number of shares, तो MPS 80 आ जाएगी। अब यहाँ VA और VT की बात करें तो ये आप प्री MERGER मार्केट कैपिटलाइजेशन लेने की बात कर रहा था दोनों कंपनी के। आप ध्यान से सुनना, मान लो टारगेट कंपनी जो है सामने वाली कंपनी, उसका आपको वैल्यू कैलकुलेट करने का एक मेथड क्वेश्चन में दिया हुआ है। वैल्यूएशन, बिजनेस वैल्यूएशन में जो सिखा रखे हैं मैंने, बिजनेस वैल्यूएशन में वैल्यू करने के तरीके सिखाए थे, वहां बोला था वैल्यू क्यों कर रहे हैं हम, क्योंकि हमें मर्जर एंड एक्विजिशन के पर्पज से उस कंपनी की शेयर की वैल्यू चाहिए कि कितने वर्थ का शेयर है, ताकि हम डिसीजन ले सके कि मर्जर एंड एक्विजिशन करना है कि नहीं करना। समझ में याद आ रही है आपको? पूरा लिंकेज करवाता आ रहा हूँ मैं हर चैप्टर वाइज, उस अकॉर्डिंग ही पढ़ाता हूँ। तो टारगेट कंपनी के शेयर की वैल्यू पता करने का कोई तरीका आपको दे रखा है, और जनरली क्वेश्चन में वो डिविडेंड ग्रोथ फॉर्मूला वाला तरीका देता है MERGER वाले चैप्टर में। तो टारगेट कंपनी के शेयर्स का आपको एक तरीका दे रखा है कि आप MERGER वगैरह करोगे तो उससे इस कंपनी में इतनी ग्रोथ हो जाएगी, यानी डिविडेंड ग्रोथ फॉर्मूला वगैरह लगा के आप उस कंपनी की वैल्यू निकाल लो।
यानी वीटी आप पता है उस केस में क्या लोगे, प्री मर्जर मार्केट वैल्यू मत लेना। फिर आप जो कैलकुलेटेड वैल्यू आपने निकाली है ना, उस वैल्यूएशन अप्रोच से जो क्वेश्चन में मेथड गिवन था उस मेथड से जो वैल्यू आई है वो काम में लेना। फिर यहाँ पे वीटी में कौन सी वैल्यू लोगे, जो कैलकुलेटेड वैल्यू आई है यूजिंग वैल्यूएशन अप्रोच, ये ध्यान रखना आप लोग। क्वेश्चन आएगा उससे दिखा दूंगा, देखो इस क्वेश्चन में इसलिए ऐसा किया था। तो वीटी में प्री मर्जर मार्केट वैल्यू लोगे आप अगर वो अवेलेबल है तो, लेकिन अगर आपको कैलकुलेटेड वैल्यू कोई valuation approach valuation method question में दे रखा है और उससे आप उस कंपनी की वैल्यू निकाल सकते हो तो फिर वो वाली वैल्यू लेना। ऐसे वीए के केस में प्री मर्जर वैल्यू लोगे, मार्केट वैल्यू लोगे अक्वायरर की, लेकिन अगर अक्वायरर की वैल्यू निकालने का कोई तरीका दे रखा है वैल्यूएशन अप्रोच वाला, तो वो वैल्यू निकाल के जो वैल्यू आई वो लोगे आप वीए के अंदर, ये ध्यान रखना। ऐसा क्यों कर रहे हैं सुनना। देखो वैल्यूएशन अप्रोच से जो वैल्यू आती है ना उसमें हम ये कंसीडर कर लेते हैं कि मर्जर का इफेक्ट लेके इसकी वैल्यू क्या होनी चाहिए। इस कंपनी को मर्ज करने के पर्पज से हम वैल्यू कैलकुलेट करते हैं, बिजनेस वैल्यूएशन के टाइम करवाया भी था मैंने। तो मर्जर का इफेक्ट लेने के बाद ये ग्रोथ आएगी, उसके अकॉर्डिंग अपन वैल्यू निकाल रहे हैं। यानी ये जो वैल्यू आई ना, सपोज ये जनरली वीटी के केस में होगा, सामने वाली कंपनी में अगर मर्जर हुआ तो उसमें इतनी ग्रोथ हो जाएगी तो हम उसकी वैल्यू कैलकुलेट कर लेंगे, तो ये वैल्यू होनी चाहिए मर्जर के बाद उस कंपनी की। तो यानी इस वीटी के अंदर सिनर्जी ऑटोमेटिकली आ चुकी है। ऐसा क्वेश्चन जो होगा ना, ऐसा क्वेश्चन होगा तो उस क्वेश्चन में सिनर्जी इन मार्केट वैल्यू का अमाउंट अलग से दे भी नहीं रखा होगा, इसलिए हम क्वेश्चन को गलत बोल देते हैं, क्योंकि हमें ये कंसेप्ट जो बारीक बारीक कंसेप्ट है ना हमें पता ही नहीं होते। ये क्वेश्चन के टाइम पे और क्लैरिटी से मैं आपको चाहे रिवाइज करा दूंगा, जिन्होंने मेरे लेक्चर्स रेगुलर वाले नहीं देखे उनके लिए मैं बोल रहा हूँ ये पॉइंट, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, क्वेश्चन के टाइम पे और अच्छे से मैं इनको लिंक करवा दूंगा। अभी आप अपन आगे बढ़ते हैं, 2-3 क्वेश्चन में पर मैं लिंक करवा दूंगा इस चीज़ को। देखिए अब पोस्ट मर्जर एमपीएस निकालना सीख लिया, सिंपल सा था, पी रेशियो गिवन हो तो EPS AT into P ratio of merged entity, P ratio given नहीं हो तो VA plus VT plus synergy in market value divide by NAT। अब पोस्ट मर्जर मार्केट वैल्यू यानी मार्केट कैपिटलाइजेशन निकालना है, टोटल मार्केट वैल्यू क्या होगी मर्ज्ड एंटिटी की, आप बोल दोगे VAT। अरे वी क्या होता है, post market value, market capitalisation, AT मतलब मर्ज्ड एंटिटी की, तो पोस्ट मर्जर मार्केट कैपिटलाइजेशन ही market value of merged entity, VAT का मतलब कैसे आएगी, मार्केट कैपिटलाइजेशन कैसे आता है, MPS into number of shares, तो मर्ज्ड एंटिटी का MPS, MPS AT into number of shares merged entity के NAT। बहुत आसान है, एब्रीवेशन बस ध्यान रखना, कोई दिक्कत नहीं आएगी। क्लियर है, सब समझा दिया है, यहाँ तक आपके पॉइंट क्लियर हो चुके हैं। अब आ जाइए नेक्स्ट टॉपिक में। देखिए अब इम्पैक्ट या effect of merger for the share holders, या फिर gain loss to share holders from merger, benefit या profit to share holders from merger, या are share holders better और worse off than before merger, या accretion dilution due to merger.
क्वेश्चन में इनमें से कोई भी चीज पूछे सबका मीनिंग सेम है। ये हेडिंग मैंने बनाई है, 5 इसमें मैंने पॉइंट्स लिखे हैं, 5 बार इनका नाम लिखा है। इतनी बड़ी सारी हेडिंग, बहुत बड़ी सारी हेडिंग है, पर टॉपिक बहुत आसान है। एग्जाम में किसी भी नाम से पूछा जा सकता है, जिसमें कंफ्यूजन होता रहता है सर ये क्या पूछ लिया, ये क्या पूछ लिया। इन पांचों चीज़ों का सेम मीनिंग है। क्या मीनिंग है सर? MERGER की वजह से शेयर होल्डर्स पे क्या इंपैक्ट आएगा, क्या इफेक्ट आएगा। MERGER की वजह से शेयर होल्डर्स पे क्या इंपैक्ट आएगा, क्या इफेक्ट आएगा, ये हम देखना चाहते हैं। तो सर MERGER की वजह से शेयर होल्डर पे इंपैक्ट या इफेक्ट, मतलब MERGER की वजह से शेयर होल्डर्स को क्या गेन या लॉस होगा, MERGER की वजह से शेयर होल्डर्स को क्या गेन या लॉस होगा, वो आपसे पूछा गया है। ठीक है, तो gain loss to share holders पूछे, बेनिफिट या टू शेयर होल्डर्स पूछे, या are share holders better or worse off than before merger, यानी MERGER से पहले जो शेयर होल्डर्स की सिचुएशन थी, क्या MERGER के बाद वो बेटर हुई है कि वर्स हुई है, यानी गेन लॉस। एक्रीशन या डाइल्यूशन ड्यू टू MERGER, यानी MERGER की वजह से एक्रीशन यानी गेन हुआ है या डाइल्यूशन यानी लॉस हुआ है। तो कुछ भी पूछे इन पांचों में से सबका मीनिंग सेम है, gain loss to share holders. कैसे निकालेंगे? बहुत आसान है, दो बेसिस है। Gain loss to share holders निकालने के दो तरीके हैं। देखो गेन लॉस निकालना है तो गेन लॉस हम समझते हैं कैसे निकालते हैं, लॉजिकली हमें मालूम है, पर किस चीज में गेन लॉस, गेन लॉस किस चीज के अंदर, किस चीज में गेन लॉस, तो सर दो बेसिस हैं। गेन लॉस या तो हम ईपीएस में निकालेंगे या एमपीएस में। सर MERGER की वजह से शेयर होल्डर्स को अर्निंग्स में क्या गेन लॉस हुआ, या MERGER की वजह से शेयर होल्डर्स को मार्केट प्राइस में क्या गेन लॉस हुआ, दो बेसिस है। सर एग्जाम में कौन सा बेसिस क्या करेंगे वो सब मैं क्लैरिफाई करूंगा, बस एक बार समझो आप लोग, बहुत आसान सा टॉपिक है। तो सर शेयर होल्डर्स के लिए गेन लॉस की बात हो रही है, तो कौन सी कंपनी के शेयर होल्डर्स, अक्वायरर के या टारगेट? सर होना अक्वायरर चाहिए ना, नहीं, दोनों कंपनी के शेयर होल्डर्स के लिए गेन लॉस निकाला जाता है। भाई जब आप MERGER करने वाले हो तो अक्वायरर कंपनी के शेयर होल्डर्स भी देखेंगे कि MERGER की वजह से उनको क्या गेन लॉस होने वाला है, टारगेट कंपनी के शेयर होल्डर्स भी देखेंगे कि उनको MERGER की वजह से गेन लॉस क्या होगा। आप सिर्फ ऐसा नहीं बोल सकते कि अक्वायरर वालों को क्या गेन लॉस होगा वो निकाल लो। अरे भाई टारगेट वालों को आप खरीद के, उस कंपनी को खरीद के अपने अंदर मर्ज कर रहे हो तो उसके शेयर होल्डर्स का भी सोचना पड़ेगा ना। जब आप एक रिलेशनशिप एग्जिस्ट करवाते हो तो उस रिलेशनशिप में दोनों की रजामंदी जरूरी है। एक आदमी अपने फोर्सफुल तरीके से दूसरे पे अपने थॉट्स थोप नहीं सकता, ठीक है, आप अपनी नहीं चला सकते पूरे तरीके से, आपको सामने वाले की भी इक्वल सुननी पड़ती है, आपको पूरा इक्वल तरीके से सपोर्ट देना पड़ता है। इसलिए टारगेट वाले का भी सोचना पड़ेगा, वो भी शेयर होल्डर देखेंगे कि MERGER की वजह से हमें क्या गेन लॉस हो रहा है। ऐसा नहीं है कि उनका गेन लॉस तो बाहर में जाए बस एक्वायरर वाले अपना गेन लॉस देख लेंगे, ऐसा नहीं। दोनों शेयर होल्डर, दोनों कंपनी के शेयर होल्डर चेक करेंगे कि MERGER की वजह से उनको कितना गेन लॉस हो सकता है। अभी MERGER हुआ नहीं है, हो जाता तो इस सब्जेक्ट में बात ही नहीं कर रहे होते अपन। तो अब देखो कैसे निकालोगे। पहले ईपीएस के बेसिस पे अर्निंग्स में क्या गेन लॉस होगा, बहुत सिंपल सी बात है। अक्वायरर वालों को क्या होगा, अक्वायरर वालों को अब अर्निंग्स में क्या गेन लॉस होगा, सिंपल। अक्वायरर वालों को MERGER होने से पहले क्या ईपीएस मिल रहा था, MERGER होने के बाद क्या ईपीएस मिलेगा। तो सर अक्वायरर वालों को MERGER होने के बाद क्या मिलेगा, post merger EPS, EPS 80। भाई अक्वायरर वालों को तो पर शेयर वही ईपीएस मिलेगा जो मर्ज्ड एंटिटी का ईपीएस होगा, क्योंकि अक्वायरर वाले जितने number of shares pre merger थे वही मर्ज्ड एंटिटी में एज it is continue कर रहे थे ना, number of shares of acquirer, वो तो एक भी कम ज्यादा हुए नहीं थे, अक्वायरर के शेयर्स तो एज it is आ गए थे।
तो अक्वायरर वाले प्री MERGER जितनी अर्निंग्स कमा रहे थे, जितना हक था उतना ही उनका मर्ज्ड एंटिटी में हक है। तो मर्ज्ड एंटिटी में अक्वायरर वालों का पर शेयर कितना हक है अर्निंग्स में, ईपीएस 80 निकाला है हमने post merger EPS, minus acquirer वालों का प्री MERGER ईपीएस क्या था, ईपीएस ऑफ ए, यानी ईपीएस ऑफ ए का मतलब EPS of acquirer pre merger जो है वो आपको निकालना आता है। Normally earnings divide by number of shares of acquirer कर लोगे, यह आ जाएगा gain loss per share. Acquirer वालों को पर शेयर पे कितना गेन लॉस हुआ अर्निंग्स में, ये पर शेयर का गेन लॉस आ जाएगा। अब इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, हमें टोटल गेन लॉस निकालना है अक्वायरर के शेयर होल्डर्स को कितना हुआ अर्निंग्स के बेसिस पे। तो अक्वायरर के नंबर ऑफ शेयर्स कितने थे प्री MERGER, NA जिसे आप बोल रहे हो, तो आ जाएगा total gain loss to share holders of acquirer. बहुत आसान था, इसमें था ही क्या, देखो आप लोग कितना आसान था। एग्जाम्पल से बताता हूँ, देखो अपना जो एग्जाम्पल था ना उसमें अपन ने लिया था अक्वायरर का प्री MERGER ईपीएस 5 गिवन था, पोस्ट MERGER ईपीएस अपन कैलकुलेट करेंगे अपने एग्जाम्पल में तो वो 4.44 आ रहा है मर्ज्ड एंटिटी का। तो सर मर्ज्ड एंटिटी में अक्वायरर वालों को इतना अर्निंग्स मिलेगी पर शेयर, पहले वो 5 रुपये पर शेयर कमा रहे थे, यानी पर शेयर उनको 0.56 का लॉस हो रहा है, यानी टोटल उनको कितना लॉस हो रहा है अर्निंग्स में, उनके 1 लाख शेयर थे तो 1 लाख इंटू 0.56 यानी 56,000 रुपीज़ का लॉस हो रहा है। क्लियर? बस यही है गेन लॉस, बहुत ईजी सा टॉपिक। ये फिक्स फॉर्मेट आपको फॉलो करना है, ये याद रख लेना आप लोग, इस फॉर्मेट में फॉलो करना है। इंस्टीट्यूट कई बार पर शेयर निकालता है, कई बार टोटल निकालता है, आप पूरा फॉलो करके आना ना, 10 सेकंड एक्स्ट्रा लगेंगे, वो पर शेयर लेंगे तो भी मार्क्स मिलेंगे, टोटल आंसर लेंगे तो भी मार्क्स मिलेंगे। तो ये फॉर्मेट इसलिए बोल रहा हूँ पूरा फिक्स है, बस यही ध्यान रखना, कोई अलग फॉर्मेट कुछ भी दिमाग में नहीं लाना। अब देखो टारगेट वाले शेयर होल्डर, उनको क्या गेन लॉस होगा MERGER की वजह से, उनका थोड़ा अलग तरीके से निकलेगा। टारगेट वाले प्री MERGER क्या ईपीएस कमा रहे थे per share, post merger per share उनका अर्निंग्स में क्या हक रहेगा, वो डिफरेंस उनका गेन लॉस। तो प्री MERGER तो वो क्या कमा रहे हैं, ईपीएस ऑफ टारगेट, देख लो प्री MERGER क्या है, ईपीएस टी यानी EPS of target pre merger, लिख दिया मैंने इसका मीनिंग। ये तो निकाल लोगे ना, नॉर्मली क्वेश्चन में दे रखा होगा या निकाल भी सकते हो, उसकी अर्निंग्स और उसके नंबर ऑफ शेयर दे रखे होंगे। सर इसको माइनस कर देते हैं, पोस्ट MERGER ईपीएस में से गेन लॉस मिल जाएगा, नहीं, इसको पोस्ट MERGER ईपीएस में से माइनस मत कर देना। टारगेट वालों को पोस्ट MERGER ईपीएस पूरा का पूरा नहीं मिलता, ईपीएस 80 में से माइनस मत कर देना। आपको क्या करना पड़ेगा, इक्विवेलेंट ईपीएस निकालना पड़ेगा। इक्विवेलेंट ईपीएस यानी post merger EPS into exchange ratio, यानी EPS 80 into exchange ratio. Sir ये क्यों कर रहे हैं हम, ध्यान से सुनना, बहुत लॉजिकल पॉइंट है, ध्यान से सुन लेना का कंसेप्ट समझना है, वरना याद रखो एग्जाम के लिए। तो क्या हो रहा है, टारगेट के जो शेयर होल्डर थे उनका पुराना एक रुपये एक शेयर पे वो क्या अर्निंग्स कमा रहे थे, आप ईपीएस ऑफ टारगेट बोल रहे हो। अब हम देखना चाहते हैं पुराने एक शेयर पे वो कुछ अर्निंग्स कमा रहे थे, अब वो मर्ज्ड एंटिटी में उस एक शेयर के अगेंस्ट कितनी अर्निंग्स कमा रहे हैं, पुराने एक शेयर के अगेंस्ट मर्ज्ड एंटिटी में कितनी अर्निंग्स कमा रहे हैं। तो सर मर्ज्ड एंटिटी में पुराने एक शेयर के अगेंस्ट क्या उनको पूरा एक शेयर मिल रहा है? नहीं, मर्ज्ड एंटिटी में उनको कुछ भी शेयर मिल सकता है, एक्सचेंज रेशियो पे डिपेंड करेगा। हमारे वाले केस में 0.80 शेयर मिल रहा था, भाई पुराना जो एक शेयर था मर्ज्ड एंटिटी का वो 0.80 था। भाई पुराने वाले शेयर होल्डर जो टारगेट कंपनी के शेयर होल्डर थे उनके पास 1 लाख शेयर थे टारगेट कंपनी के, लेकिन मर्ज्ड एंटिटी में उनको सिर्फ 80,000 शेयर इश्यू हुए थे, ये तो इश्यू करे गए थे।
तो सर मर्ज्ड एंटिटी में सिर्फ 80,000 शेयर्स मिले थे। तो सर पुराना एक शेयर्स के अगेंस्ट नई एंटिटी में पुराने एक शेयर के इक्विवेलेंट कितनी अर्निंग्स कमा रहे हैं, पुराने एक शेयर के इक्विवेलेंट देख रहे हैं हम, इसलिए इसे इक्विवेलेंट ईपीएस बोला जाता है। तो सर मर्ज्ड एंटिटी का ईपीएस है ईपीएस 80। तो सर ये जो ईपीएस है ना, ये तो नई जो मर्ज्ड एंटिटी है उसके एक शेयर पे क्या अर्निंग मिल रही है वो बता रहे हैं। पर क्या टारगेट के शेयर होल्डर्स को मर्ज्ड एंटिटी में पूरा एक शेयर मिला था एक शेयर के बदले? नहीं, 0.80 मिला था। तो सर अर्निंग्स में भी हक कितना मिलेगा, मल्टीप्लाई बाय 0.80 यानी मल्टीप्लाई बाय एक्सचेंज रेशियो। यानी हम पुराने एक शेयर के कंपैरिजन में देखना चाह रहे हैं, पुराने एक शेयर के कंपैरिजन में, इसलिए इसे इक्विवेलेंट बोला जाता है कि पुराने एक शेयर पे वो इतना कमा रहे थे टारगेट वाले, नई कंपनी में पुराने एक शेयर के अगेंस्ट कितना कमा रहे हैं। तो नई कंपनी में पुराने एक शेयर के अगेंस्ट 0.80 शेयर मिला था, तो नई कंपनी के एक शेयर पे ईपीएस 80 की कमाई हो रही है, तो मल्टीप्लाई बाय एक्सचेंज रेशियो इतनी कमाई मिल रही है उनको। यानी ये आएगा gain loss per share to share holders of target. अब टारगेट के pre merger number of share से आप मल्टीप्लाई कर दो एनटी से, तो total gain loss to share holders of target मिल जाएगा on the basis of earning. Sir यहाँ पे टारगेट के इशूड शेयर से आपको करना चाहिए था ना एनटी इंटू ईआर वाले, नहीं, क्योंकि यहाँ पे हमने गेन लॉस पर शेयर निकाला किस बेस पे, पुराने एक शेयर पे उनको कितनी गेन लॉस हो रहा है वही तो निकाला है, पुराने एक शेयर का इक्विवेलेंट बना के, तो पुराने वाले शेयर से मल्टीप्लाई करना। भाई अभी MERGER हुआ नहीं है उसके बेसिस पे देखना चाह रहे हैं कि उनको क्या गेन लॉस होगा। एग्जाम्पल से समझो और क्लैरिटी मिल जाएगी। देखो प्री MERGER ईपीएस टारगेट वालों का था 3, पोस्ट MERGER फर्म का ईपीएस कितना है 4.44, पर प्री MERGER जो एक शेयर था उस पर 3 रुपीज़ की अर्निंग थी। नई कंपनी में क्या उनको एक शेयर मिला? नहीं, 0.80। तो ये तो नई कंपनी के एक शेयर की अर्निंग है, मिला तो एक के बदले 0.80 है ना, तो उनको तो इस ये 3 एक शेयर पे था, तो इस पुराने एक शेयर के अगेंस्ट नई कंपनी में कितनी अर्निंग्स होगी, 4.44 इंटू 0.80, ये तो होगी, ये है इक्विवेलेंट ईपीएस। समझ में आया? तो यानी इनको 0.55 का गेन या लॉस पर शेयर हो रहा है, यानी गेन हो रहा है, इनको पॉजिटिव आ रहा है तो गेन मल्टीप्लाई बाई ये पुराने एक शेयर पे गेन निकला है, पुराने शेयर्स कितने थे टारगेट के 1 लाख, तो टोटल इनको गेन आ रहा है 55,000। मैं आपको एक चीज़ बताऊं, ये 55,000 का गेन है, ये 56,000 का लॉस है, ये दोनों सेम आएंगे, ये दोनों सेम अमाउंट आएंगे, एक का गेन आएगा एक का लॉस आएगा। सर ये तो हमारा तो अलग आ रहा है क्योंकि राउंडिंग ऑफ की वजह से, क्योंकि हमने 4.44 राउंड ऑफ करके लिया हुआ है, वरना ये दोनों सेम आएंगे। सर ऐसा क्यों? अल्टीमेटली इन दोनों का टोटल जो है ना वो नील हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि सर ये जो टोटल है ना भाई, गेन लॉस शेयर होल्डर्स को अर्निंग्स में कितना हो रहा है MERGER की वजह से, तो सर MERGER की वजह से कोई एक्स्ट्रा गेन लॉस थोड़ी पैदा होगा। तो सिनर्जी इन अर्निंग्स अपने एग्जांपल में जीरो था एक बार के लिए, ये मैंने 4.44 निकाला ना, जीरो वाले एग्जांपल से निकाला, तो अर्निंग्स में कोई सिनर्जी थी नहीं, तो गेन लॉस किसको क्या होगा, अगर एक को गेन हो रहा होगा तो पक्का दूसरे को नुकसान हो रहा होगा उतने ही अमाउंट का। आप वेरीफाई भी कर सकते हो, ये देख लेना, राउंडिंग ऑफ की वजह से थोड़ा बहुत हो सकता है, बाकी और कुछ भी नहीं। लेकिन अगर सिनर्जी इन अर्निंग्स लिया है तो किसी एक पार्टी को थोड़ा ज़्यादा गेन आपको दिखाई देगा, ये आप नोटिस करना, ठीक है। या फिर यहाँ पे ऐसा भी हो सकता है इसको भी गेन लॉस नहीं आ जाए, इसको भी गेन लॉस नहीं आ जाए। जब सिनर्जी इन अर्निंग्स कुछ भी नहीं होगी ना, तो गेन लॉस का जो टोटल है शेयर होल्डर्स ऑफ अक्वायरर और share holders of target on the basis of earnings, ये जो टोटल है ना ये नील हो जाएगा दोनों का मिलाकर, ठीक है। एक को लॉस हुआ MERGER से, दूसरे को गेन, लेकिन इक्वल अमाउंट का तो अल्टीमेटली तो नील हो गया ना, क्योंकि हमने सिनर्जी इन अर्निंग्स जीरो करी थी कंसिडर।
आप क्वेश्चन देखोगे ना, ज़्यादातर क्वेश्चन में सिनर्जी अर्निंग्स होती नहीं है, तो वहाँ वेरीफाई करके देखना आपका सेम अमाउंट जीरो ही मिलेगा टोटल। आगे देखिए अब आप लोग, बस ये था ईपीएस के बेसिस पे क्या गेन लॉस होगा शेयर होल्डर्स को, खत्म। अब आ जाइए एमपीएस के बेसिस पे। ईपीएस में गेन लॉस चेक किया कि भाई अर्निंग्स पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा। अब शेयर होल्डर देखना चाहते हैं कि मार्केट प्राइस पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा हमारा MERGER की वजह से। बिल्कुल सेम थॉट प्रोसेस। पहले अक्वायरर वालों को मर्ज्ड एंटिटी में क्या मार्केट प्राइस मिलेगी, एमपीएस 80। भाई अक्वायरर के नंबर ऑफ शेयर्स तो एज it is आ जाते हैं ना मर्ज्ड एंटिटी में, तो उनका तो पहले जो एक शेयर पे हक था वही मर्ज्ड एंटिटी में, यानी एमपीएस 80। प्री MERGER उनकी मार्केट प्राइस, तो gain loss per share multiply by number of shares of acquirer pre merger, तो total gain loss to share holders of acquirer on the basis of market price. MPS A का मतलब अक्वायरर की प्री MERGER एमपीएस, और एमपीएस टी मतलब टारगेट की प्री MERGER एमपीएस। टारगेट का गेन लॉस निकालना है तो बिल्कुल वैसे ही pre merger MPS of target minus किस में से करना है, इक्विवेलेंट एमपीएस। भाई टारगेट का जो एक शेयर था पहले कुछ मार्केट प्राइस का था, मर्ज्ड एंटिटी में उस एक शेयर के अगेंस्ट कितना शेयर मिला, एक्सचेंज रेशियो के अकॉर्डिंग 0.80। तो मर्ज्ड एंटिटी में उसको कितना मार्केट प्राइस का हिस्सा मिला, post merger MPS into exchange ratio MPS 80 into ER, equivalent से कंपैरिजन होता है इसका। वही gain loss per share target का multiply by number of shares of target, तो आ जाएगा total gain loss to share holders of target. समझ में आ गई बात? बहुत आसान है। ईपीएस वाला लॉजिक बताया, बस वही एमपीएस से बदलते जाओ, लॉजिक वही है, इसलिए अपन इसको अब डिटेल में ज़्यादा नहीं ले रहे। रेगुलर लेक्चर्स में अपन ने बात करी है और भी अच्छे से, पर अब अपन रिवीजन में इससे ज़्यादा बात इस पर नहीं करनी है अपने को। ये आपको पॉइंट क्लियर हो जाना चाहिए। अब देखिए एग्जाम में क्या है। एग्जाम में सबसे ज़्यादा दिक्कत क्या आती है, इनमें से कोई भी टॉपिक की हेडिंग दे देगा हमें समझ में आ जाएगा गेन लॉस निकालना है। पर सर जो गेन लॉस निकालना है पर शेयर निकालना है कि टोटल, मैंने बोला पूरा फॉर्मेट फॉलो करो ना, पर शेयर भी निकालो टोटल भी निकालो, 10 सेकंड लगेंगे, क्या फर्क पड़ रहा है। ये पॉइंट आपका क्लियर। दूसरा पॉइंट, सर क्वेश्चन में बोला गेन लॉस निकालो, तो उसमें हमें कैसे पता चलेगा ईपीएस के बेसिस पे कि एमपीएस? तो सर क्वेश्चन में लिखेगा गेन लॉस निकालिए on the basis of EPS, बस ये गेन लॉस निकालिए to shareholders on the basis of MPS, तो ये लगा देंगे। ठीक है सर क्वेश्चन में कुछ नहीं बोला, बोला gain loss to share holders निकालिए, तो क्या करेंगे? तो सर प्रैक्टिकल लाइफ में पता है क्या होता है, एमपीएस के बेसिस पे गेन लॉस चेक किया जाता है, मार्केट प्राइस में क्या गेन लॉस होगा। ईपीएस का गेन लॉस इतना काम का नहीं होता। मेन फोकस, आप मान लीजिए आज किसी कंपनी का इक्विटी शेयर खरीद रहे हैं, तो आप उस कंपनी की अर्निंग्स पे फोकस करते हैं कि उसकी शेयर की प्राइस पे फोकस करते हैं? आप शेयर की प्राइस पे फोकस करते हैं कि वो कितनी कम ज़्यादा होगी। ठीक है, तो मार्केट प्राइस सबसे मेन कंपोनेंट होता है, इसी से फर्क पड़ता है। तो प्रैक्टिकल लाइफ में मार्केट प्राइस का ही गेन लॉस जनरली निकाला जाता है। तो साइलेंट सिचुएशन में आप ध्यान रखना, नोट लिखा है मैंने इसमें note number 1, in silent situation question में gain loss to share holders बोला, लेकिन नहीं बताया on the basis of EPS या ऑन the basis of MPS, तो आपको कैलकुलेट करना है on the basis of MPS. तो क्वेश्चन में कुछ नहीं बोला तो ध्यान रख लेना, याद कर लेना, calculate gain loss to share holders on the basis of MPS, हर बार यही फॉलो होगा, ये आपको याद रखना है। ठीक है, अब इसमें कोई दिमाग नहीं लगाना कुछ भी अलग से, साइलेंट सिचुएशन में ये करके आओगे, खत्म।
इसके बाद देखिए कई बार क्वेश्चन में पूछा है टोटल गेन फ्रॉम MERGER बताओ, टोटल गेन फ्रॉम MERGER या एक्विजिशन, दोनों वर्ड का सेम मीनिंग है। तो sir total gain from merger acquisition क्या होता है? ये बहुत सिंपल है, आपको क्या करना है, एमपीएस के बेसिस पे total gain loss to share holder of acquirer निकालना है और एमपीएस के बेसिस पे total gain loss to share holder of target निकालना है, टोटल वाला एमपीएस के बेसिस पे, और इन दोनों का टोटल कर देना है, इन दोनों का टोटल कर देना है। Total gain loss to share holder of acquirer on the basis of MPS plus total gain loss to share holder of target on the basis of MPS, और इसका टोटल कर देना है, यही होगा टोटल गेन फ्रॉम MERGER या टोटल गेन फ्रॉम एक्विजिशन। ये पता है कि एक तरीके से सिनर्जी इन मार्केट वैल्यू, अरे भाई MERGER की वजह से दोनों कंपनी के शेयर होल्डर्स को जो मार्केट प्राइस में गेन लॉस होगा टोटल वाला, वो एक तरीके से सिनर्जी इन मार्केट वैल्यू को ही तो रिफ्लेक्ट करेगा, मार्केट वैल्यू में क्या सिनर्जी है। समझ में आई बात आप लोगों को, क्लियर? तो ये पॉइंट ध्यान रखना। तो क्वेश्चन में ये पूछे तो ऐसे कैलकुलेट करोगे, जब भी आप gain loss to share holder on the basis of MPS निकालोगे, उन क्वेश्चंस में भी कई बार इंस्टीट्यूट ये निकाल के दिखा देता है, तो ये आप निकाल देना, वही मैं बोल रहा हूँ, 2 मिनट भी नहीं लगेगी, मतलब 10 सेकंड लगेगी टोटल करने में, कर देना, बस केवल मार्केट वैल्यू वाले केस में ये आपको निकालना होता है synergy in market value. Clear? Synergy in market value से एक पॉइंट और मैं आपको लिंक करवा देता हूँ, जो मैंने क्लैरिफिकेशन दिया था, डिटेल लॉजिक है वो रेगुलर लेक्चर में बताता हूँ, पर यहाँ पे भी चलो बता देता हूँ एक बार। जब हम मार्केट प्राइस की बात कर रहे थे पर शेयर, तो यहाँ पे आपने देखा था ये सेकंड वाला केस था जब पी रेशियो मर्ज्ड एंटिटी का गिवन नहीं था तो synergy in market value consider करी थी। पर सर जब पी रेशियो मर्ज्ड एंटिटी का गिवन था तब हम सिनर्जी इन मार्केट वैल्यू को तो ले ही नहीं रहे थे, तो आपकी गलत फहमी है, यहाँ पे भी synergy in market value consider हो रही थी। हम पी रेशियो मर्ज्ड एंटिटी का ले रहे थे, तो मर्ज्ड एंटिटी का पी रेशियो जनरली क्या बोलेगा, अक्वायरर का पी रेशियो कंटिन्यू करेगा। तो मान लेते हैं टारगेट का पी रेशियो 8 था, अक्वायरर का 10, यानी पता है क्या होगा, मर्ज्ड एंटिटी में टोटल अर्निंग्स किसकी है, अक्वायरर प्लस टारगेट की, यानी आप टोटल अर्निंग्स पे 10 वाला पी रेशियो अप्लाई करेंगे अपन। पहले क्या हो रहा था, टारगेट अपना पी रेशियो अप्लाई कर रहा था अपनी अर्निंग्स पे और अक्वायरर अपना अप्लाई कर रहा था, यानी अब टोटल अर्निंग्स पे अक्वायरर का पी रेशियो अप्लाई होगा तो ऑटोमेटिकली टारगेट की जो अर्निंग्स थी उस पर भी अक्वायरर का पी रेशियो अप्लाई हो गया, यानी उतना सिनर्जी का बेनिफिट आ गया ना, उतना सिनर्जी का बेनिफिट आ गया, तो इसमें ऑटोमेटिकली सिनर्जी बेनिफिट आ जाता है, जो वेरीफाई करके बताया हुआ है रेगुलर बैच के अंदर, तो वो अपन अभी बात नहीं कर सकते। तो ये पॉइंट भी मैंने आपको बता दिया। इसके बाद देखिए इसी के अंदर इंपैक्ट ऑफ MERGER में लास्ट थर्ड नोट, कई बार क्वेश्चन में पूछा जाता है ट्रू कॉस्ट ऑफ MERGER बताइए, या फिर नेट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन या कॉस्ट ऑफ टेक ओवर, इन तीनों में से किसी भी नाम से ये टॉपिक आपसे पूछा जा सकता है। MERGER की ट्रू कॉस्ट क्या होगी, MERGER या एक्विजिशन की ट्रू कॉस्ट बताओ, नेट कॉस्ट बताओ या कॉस्ट ऑफ टेक ओवर बताओ। तो सर इन सबका तीनों का एक ही मीनिंग है। ये किसके पॉइंट ऑफ व्यू से निकलेगी, अक्वायरर के पॉइंट ऑफ व्यू से। भाई कॉस्ट किसकी आती है सामने वाली कंपनी को खरीदने में, खरीदने में खर्चा तो अक्वायरर का आता है ना, मैं जब सामने वाले को खरीदूंगा तो खर्चा तो मेरा ही आएगा ना, तो कॉस्ट हमेशा अक्वायरर की आती है, ध्यान रखना। तो ये अक्वायरर के पॉइंट ऑफ व्यू से निकलेगी। सर कैसे निकालें ट्रू कॉस्ट सर MERGER की, यानी ऐसा होना चाहिए सामने वाले को हमने कितना पैसा दिया, कंसिडरेशन वही कॉस्ट है। नहीं, ये पॉइंट ध्यान देना, इस चैप्टर के अंदर बहुत छोटे छोटे वर्ड से बहुत डिफरेंट मीनिंग निकलता है। यहाँ ट्रू कॉस्ट नेट कॉस्ट की बात होती है, ठीक है, हमने जो कंसिडरेशन दिया वो नहीं, नेट खर्चा कितना आया, नेट खर्चा कितना आया। तो सर ये बहुत आसान है निकालना, पहले वो बता देता हूँ। आप क्या करो, total gain loss to share holders of target on the basis of MPS निकाल लो।
मार्केट प्राइस के बेसिस पे टारगेट के शेयर होल्डर्स को जो टोटल गेन लॉस होगा वो पता कर लो, उसी अमाउंट को आपको बोलना है ट्रू कॉस्ट ऑफ MERGER. उसी अमाउंट को आप बोलोगे true cost of merger from the point of view of acquirer. भाई टारगेट के शेयर होल्डर्स को जो एमपीएस के बेसिस पे टोटल गेन लॉस हो रहा है वही अक्वायरर के लिए ट्रू कॉस्ट ऑफ MERGER है। टारगेट वालों के लिए गेन हो रहा है तो अक्वायरर वालों के लिए कॉस्ट है। सर टारगेट वालों को लॉस हो रहा होगा तो अक्वायरर वालों के लिए ट्रू कॉस्ट जो है वो नेगेटिव में आ जाएगी क्योंकि इसके लिए गेन हो गया। तो सर ये फिर इससे इसके बराबर होना चाहिए total gain loss to share holder of acquirer on the basis of MPS. नहीं, उसके बराबर नहीं हो सकता, ये अलग चीज़ है, थोड़ी सी ध्यान से सुनना क्या चीज़ है, एग्जाम्पल से बताता हूँ क्योंकि इसमें आप बहुत सारी मिक्स करते हो, बाकी उसको डिटेल में तो अभी अपन नहीं देख पाएंगे रिवीजन में, पर फिर भी एक एग्जाम्पल से आपको क्लैरिफाई करता हूँ। True cost of merger, true cost of merger मतलब मैंने सामने वाले को क्या दिया, मतलब सामने वाले को दिया क्या और उससे मैंने लिया क्या, उसका नेट है मेरे लिए खर्चा, मेरा नेट कॉस्ट। नेट कॉस्ट कैसे आती है कि मैंने मान लो उसको सामान दिया 50 रुपये का, मैंने उसको 50 रुपये दिए सपोज, और उसे सामान लिया 40 रुपये का, तो नेट खर्चा मेरे पास 10 रुपये का है, क्योंकि 40 का तो मैंने सामान ले लिया लेकिन दिए 50 हैं, तो 10 रुपये का ही तो मेरा नेट खर्चा है, क्योंकि 40 मैंने दिए 50 है लेकिन 40 तो ऐसी चीज़ के लिए दिए जिसका मेरे पास सामान भी आ गया, तो 10 एक्स्ट्रा दिए वो नेट कॉस्ट ट्रू कॉस्ट, तो बस उसी लॉजिक से ये निकाली जाती है। तो देखो टारगेट कंपनी के शेयर होल्डर्स के लिए एमपीएस के बेसिस पे गेन निकालो, तो एमपीएस के बेसिस पे गेन यानी इक्विवेलेंट एमपीएस, तो टारगेट वालों को देखो हमने मर्ज्ड एंटिटी में इतनी एमपीएस दी, यानी इतनी प्राइस वाला शेयर दे दिया, मर्ज्ड एंटिटी में इतनी प्राइस वाले शेयर में हिस्सा दे दिया, इतना हिस्सा दे दिया मार्केट प्राइस ऑफ शेयर में। और हमने टारगेट कंपनी का जो शेयर खरीदा है, टारगेट कंपनी को जो हमने खरीदा है उस कंपनी के एक शेयर की प्राइस कितनी है प्री MERGER एमपीएस 30 सपोज अपने एग्जाम्पल में, यानी हमने 30 रुपीज़ वाले शेयर के बदले 35.52 का शेयर दिया है, यानी 5.52 का उनको गेन करवा दिया, यानी मेरे लिए नेट कॉस्ट है ना, क्योंकि भाई मैंने 30 रुपीज़ की चीज़ खरीदी एक तरीके से, 30 रुपीज़ वाले शेयर की कंपनी खरीदी तो उतनी तो कंपनी आ गई, पर बदले में शेयर दिया 35.52 वाला, यानी 5.52 एक्स्ट्रा दिया है, तो यही मेरे लिए ट्रू कॉस्ट है। यानी टारगेट के शेयर होल्डर्स के लिए जो टोटल गेन लॉस आएगा, इसको टोटल कर लो, तो ये जो टोटल गेन या loss to share holders of target आएगा on the basis of MPS, यही अक्वायरर वाली कंपनी के शेयर होल्डर्स के लिए क्या हो जाएगा, अक्वायरर कंपनी के लिए ट्रू कॉस्ट ऑफ MERGER. बस ये ध्यान रखना। तो क्वेश्चन में ट्रू कॉस्ट ऑफ MERGER पूछे अब आगे से कभी भी, या नेट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, घबराना नहीं है, टारगेट के लिए टोटल गेन लॉस निकाल दो on the basis of MPS। खत्म हो चुका है ये टॉपिक, नेक्स्ट टॉपिक पे आ जाइए अब आप लोग। नेक्स्ट टॉपिक, ये टॉपिक देखिए एकदम फालतू टॉपिक है, इस टॉपिक का कोई सेंस नहीं बनता, कोई तुक नहीं बनता, एकदम बेसलेस टॉपिक है। एग्जाम में एक क्वेश्चन है वही रिपीट कभी कर देता है इंस्टीट्यूट, बाकी बिल्कुल फालतू टॉपिक है, पुराना इनके हाल खराब है इंस्टीट्यूट के, तो बस वही कॉपी पेस्ट करने के चक्कर में एक देते आ रहे हैं ये। तो इसको एक बार बस समझ लो, बाकी इसको इग्नोर करोगे तो भी चलेगा। Value of original share holders क्या चीज़ है ये?
इसका मतलब क्या है कि जो ओरिजिनल शेयर होल्डर्स थे अक्वायरर के और टारगेट के, ये मर्ज्ड एंटिटी में ओरिजिनली खुद से कितनी वैल्यू लेके आए। अक्वायरर के शेयर होल्डर्स और टारगेट के शेयर होल्डर्स, ये दोनों मर्ज्ड एंटिटी में ओरिजिनली कितनी वैल्यू लेके आए, ये दोनों ओरिजिनली मर्ज्ड एंटिटी में कितनी वैल्यू लेके आए, उसे हम बोलते हैं value of original share holders. मतलब क्या है सर, ये दोनों कितनी वैल्यू लेके आए? इसका मतलब सिंपल सा है कि अक्वायरर कंपनी टारगेट कंपनी, ये दोनों मिलके बनेंगी मर्ज्ड एंटिटी। तो अब अक्वायरर के शेयर होल्डर से टारगेट के शेयर होल्डर से ये ओरिजिनली क्या क्या वैल्यू लेके आए मर्ज्ड एंटिटी में, वही है value of original share holder. तो अक्वायरर वाले क्या वैल्यू लेके आएंगे, VA। भाई अक्वायरर वाले अपनी प्री MERGER मार्केट वैल्यू लेके आएंगे, टारगेट वाले अपनी प्री MERGER मार्केट वैल्यू लेके आएंगे VT, VA plus VT plus synergy in market value कर दे सर, ये तो लगभग वही फॉर्मूला लग रहा है MPS 80 वाला, नहीं वो मत कर देना भाई, हम ये देखना चाह रहे हैं वो ओरिजिनली खुद से कितनी वैल्यू लेके आए, तो खुद से कितनी वैल्यू लेके आए बस वो देखना है। अब सिनर्जी वगैरह क्या होगी वो सब मत ले लेना। तो बस VA plus VT यानी pre merger market value of acquirer plus pre merger market value of target. यानी आपको क्या करना है, एक तरीके से वैल्यू ऑफ मर्ज्ड एंटिटी निकालनी है, ये मानते हुए कि मर्ज्ड एंटिटी में कोई सिनर्जी नहीं है। अगर value of original share holder पूछा जाए तो मर्ज्ड एंटिटी में ये मान लीजिए कि कोई सिनर्जी नहीं है तो क्या वैल्यू होगी, बस ये मान लेना। तो VA plus VT ये original share holder total value लेके आए। अब ये वैल्यू पे हक किसका होगा, जो टोटल शेयर होल्डर्स होंगे मर्ज्ड एंटिटी में। तो मैं निकालना चाहता हूँ value per share of original share holder, कि ओरिजिनल शेयर होल्डर का पर शेयर में कितना हिस्सा है, पर शेयर वैल्यू में कितना हिस्सा है, पर शेयर वैल्यू में कितना हिस्सा है मर्ज्ड एंटिटी में, यानी डिवाइड बाय NAT। तो पहला स्टेप ये, ओरिजिनल शेयर होल्डर की वैल्यू पूछे तो पहला स्टेप क्या करोगे, value per share of original share holder in merged entity निकालोगे। मर्ज्ड एंटिटी में ओरिजिनल शेयर होल्डर का एक शेयर में कितना हिस्सा था ओरिजिनल वैल्यू में, तो ओरिजिनल वैल्यू कितनी लेके आए, VA plus VT, इसमें हिस्सा कितना था यानी डिवाइड बाय NAT। भाई मर्ज्ड एंटिटी के नंबर ऑफ शेयर यही है ना। अब आपको टोटल वैल्यू निकालनी पड़ेगी ओरिजिनल शेयर होल्डर्स की, वो कैसे निकालोगे, सेकंड स्टेप में अक्वायरर वाले शेयर होल्डर्स के लिए अलग, टारगेट वालों के लिए अलग। तो अक्वायरर वाले शेयर होल्डर्स को ओरिजिनल शेयर होल्डर्स, अक्वायरर वाले शेयर होल्डर्स को ओरिजिनल वैल्यू में कितना हिस्सा मिल रहा है। सर आप बोलोगे अक्वायरर वालों की तो वही वैल्यू होनी चाहिए ना VA, और टारगेट वालों की VT, ऐसा नहीं। हम ये देखना चाह रहे हैं मर्ज्ड एंटिटी में जो ओरिजिनल वैल्यू आई, अक्वायरर वाले लेके आए, टारगेट वाले लेके आए, ये हो गई original value VA plus VT। इसमें अब मर्ज्ड एंटिटी बन गई, मर्ज्ड एंटिटी में अक्वायरर वालों का कितना हिस्सा होगा अब इस वैल्यू में, टारगेट वालों का कितना होगा। तो अक्वायरर वालों का कितना हिस्सा होगा, वैल्यू पर शेयर, पर शेयर कितना हिस्सा होगा ओरिजिनल वैल्यू में, स्टेप 1 में निकाली, इंटू अक्वायरर वालों के शेयर कितने होते हैं मर्ज्ड एंटिटी में, NA, बस खत्म। टारगेट वालों का ओरिजिनल शेयर होल्डर्स वैल्यू में कितना हिस्सा होगा, टोटल कितना होगा, वैल्यू पर शेयर कितनी है ओरिजिनल वाली, मल्टीप्लाई बाय टारगेट वालों को कितने शेयर्स इशू हो रखे हैं मर्ज्ड एंटिटी में, NT into ER, खत्म। बिल्कुल फालतू सा टॉपिक है, कोई सेंसलेस टॉपिक है, बिल्कुल बेकार टॉपिक है, बस ध्यान रख लो, कभी आ जाए तो करना है अपने को। क्लियर। एक पॉइंट का क्लैरिफिकेशन दे देता हूँ इसमें।
जब हम इसको पढ़ते हैं ना तो हमारे दिमाग में आता है यार ये जो फॉर्मूला है ना market price of share merged entity का लग रहा है, तो सर अगर ये निकाल ली तो इसे मार्केट प्राइस ऑफ शेयर बोल सकते हैं क्या मर्ज्ड एंटिटी की? नहीं, बिल्कुल नहीं बोल सकते, वरना मैं स्टेप वन में ये थोड़ी ना लिखता है calculate value per share of original share holder, मैं डायरेक्टली लिखता calculate MPS of merged entity. ये गलती से भी मत कर देना, ये मार्केट प्राइस नहीं है मर्ज्ड एंटिटी की। मान लो क्वेश्चन में पूछा value of original share holder, आपने निकाल दी ये स्टेप लगा के, फिर पूछा market price of merged entity, उसके बाद आप ये स्टेप वन वाली वैल्यू को मार्केट प्राइस अगर बता के आ गए तो आपका आंसर गलत हो जाएगा। मार्केट प्राइस निकालना ऑलरेडी सिखाया है, वो तरीके से सोचना, पी रेशियो गिवन है नहीं गिवन है, उस तरीके से निकालोगे। ये बिल्कुल अलग चीज़ है, मैंने आपको क्लैरिफाई कर दिया, ये ध्यान रखना। इसी के साथ ये टॉपिक कंप्लीट है। नेक्स्ट टॉपिक पे आ जाइए। अब आप देखिए, अब आप maximum exchange ratio acceptable to acquirer company, acquirer company को मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो कितना एक्सेप्टेबल होगा वो आपको निकालना है। देखिए अक्वायरर वालों को मैक्सिमम कितना एक्सचेंज रेशियो एक्सेप्टेबल होगा, सर इसका क्या मीनिंग है? बहुत सिंपल था। ये जो टॉपिक है ना, इस टॉपिक में तो आपको वैसे भी और भी कुछ भी नया नहीं देखना, जो अभी तक हमने टॉपिक देखे ना इस चैप्टर में, वही टॉपिक को आगे यूज में लेंगे इस टॉपिक के अंदर अपन। बहुत आसान सा टॉपिक है अगर आपने ध्यान से समझ लिया तो। इस क्वेश्चन में भी बहुत से स्टूडेंट्स अटकते हैं, कभी कर नहीं पाते। अगर आपने इसका लॉजिक समझ लिया ना तो इस टॉपिक को कभी दोबारा देखने की जरूरत तक नहीं पड़ेगी, आप तुरंत इसका आंसर निकाल पाओगे। बस देख लो अब ये टॉपिक है क्या। अक्वायरर कंपनी के शेयर होल्डर्स को मैक्सिमम, अक्वायरर कंपनी को कितना मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो एक्सेप्टेबल होगा? तो सर इसका मीनिंग ये है कि अक्वायरर वाले मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो कितना ऑफर कर सकते हैं सामने वाली कंपनी के शेयर होल्डर्स को। भाई मैं सामने वाली रिलायंस लिमिटेड को खरीदना चाहता हूँ, टारगेट कंपनी को अपने अंदर मर्ज करना चाहता हूँ, उसके ओनर यानी शेयर होल्डर्स को एक्सचेंज रेशियो देना है। तो मेरे मन में मैं एक कैलकुलेशन करके रखता हूँ कि मैं मैक्सिमम उनको कितने शेयर्स इशू करके दे दूँ, मैं मैक्सिमम उनको कितने नंबर ऑफ शेयर्स इशू करके दे सकता हूँ अपनी कंपनी की, ये भी एक कैलकुलेशन करके रखता हूँ। क्यों रखता हूँ सुनना इसका रीजन। देखिए मेरे को उस कंपनी को खरीदना है रिलायंस को, तो मैं उससे मीटिंग करने जाऊँगा। मीटिंग करने जाने से पहले मेरे मन में कुछ कैलकुलेशन रखता हूँ मैं। क्यों रखता हूँ? क्योंकि मैं मान लो मीटिंग करने जाऊँगा और मीटिंग करते वक्त उसका शेयर होल्डर मान लो अंबानी है, तो उससे मेरा डिस्कशन होगा कि भाई यार तेरी कंपनी खरीदनी है, बता किस बेसिस पे एक्सचेंज रेशियो करें, EPS MPS, ये सब हम डिस्कशन कर रहे थे। और बहुत देर हो गई थी डिस्कशन करते करते, अंबानी इरिटेट हो गया और उसने बोला, उसको बोला मेरे को आपके ऑफर पसंद नहीं आ रहे, मेरे को कंपनी बेचनी नहीं है। अंबानी ने क्या बोला, मेरे को कंपनी बेचनी नहीं है। मेरा यार दिमाग घूम गया, मैं बोला मेरा तो बचपन का सपना था, जुनून था रिलायंस लिमिटेड को अपना बनाने का, अब ये कंपनी बेचेगा नहीं तो जुनून कैसे पूरा होगा, मेरा ईगो सेटिस्फाई नहीं हो पाएगा, मुझे अपना ईगो सेटिस्फाई करना है।
अब ऐसी सिचुएशन में मेरे दिमाग में बस एक ही चीज़ आएगी, मैं अंबानी को एक मैक्सिमम ऑफर दूंगा अपनी तरफ से। अब मैं मैक्सिमम से मैक्सिमम ऑफर दूंगा कि ले भाई ये मैक्सिमम ऑफर है मेरी तरफ से, अब कंपनी भेज दे। तो मैक्सिमम ऑफर सुन के वो लालच में आ सकता है और अपनी कंपनी बेच सकता है। तो कई बार नेगोशिएशन टेबल पे ऐसा काम होता है कि आपको मैक्सिमम ऑफर देने की जरूरत पड़ती है। भाई जब आप कोई भी चीज़ खरीदने जाते हो, आपको नॉर्मल एग्जांपल देता हूँ, मान लीजिए आपको एक प्रॉपर्टी लैंड खरीदनी है, आपने कभी खरीदी भी होगी, आपके घर वालों ने खरीदी होगी, तो आप उसकी नेगोशिएशन करते हो सामने वाले सेलर से कि यार कितने में दोगे, इस एरिया में तो ये भाव चल रहा है, 1 लाख रुपए गज, 1.5 लाख रुपए गज, इस तरीके से भाव चल रहा है, 2 लाख रुपए गज ये भाव चल रहा है। तो इस तरीके से जो भी भाव चल रहे हैं उस पर नेगोशिएशन होती है। आप बोलते हो कुछ प्राइस, वो बताता है कि मैं इतना मांगूंगा, एक पॉइंट पे आके वो बोलता है कि यार भाई साहब आप रहने दो, मैं नहीं बेच रहा आपको। लेकिन आपकी क्या है यार, आपको वो प्रॉपर्टी बहुत पसंद आ रही है, तो आप उसको बोलते हो यार देखो मैं तो लेना चाहता था 1.5 लाख रुपए गज के भाव में, 1,50,000 स्क्वायर यार्ड के भाव में, लेकिन यार अब आप मान नहीं रहे ना, एक काम करो 160 में डन करो, 1,60,000 पर स्क्वायर यार्ड में आप डन करो यार, प्रॉपर्टी दो। ये मेरी तरफ से मैक्सिमम ऑफर मैंने उसको दिया। तो ये मैक्सिमम ऑफर का कुछ कैलकुलेशन तो होगी ना, या अपने मन से बोल दिया तो कुछ बेसिस होता है कि मैं मैक्सिमम कितना दूंगा ताकि वो लालच में आ जाए और वो बेच के चला जाए कंपनी। तो ये पहले से मैं कैलकुलेशन करके रखता हूँ कि सामने वाली कंपनी को मुझे खरीदना है तो उसके शेयर होल्डर को शेयर इशू करना है, तो तुमको मैं मैक्सिमम नंबर ऑफ शेयर्स कितने ऑफर कर सकता हूँ अपनी कंपनी के, वो मुझे कैलकुलेट करने हैं, वो मैं पहले से कैलकुलेट करके रखूँगा। तो sir maximum number of shares यानी मैं मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो यानी उसके शेयर के बदले कितने शेयर दे सकता हूँ, एक्सचेंज रेशियो यही तो बताता है, वो मेरे को कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो सर ये किस बेसिस पे कैलकुलेट होगा, इसको कैलकुलेट करने के भी दो बेसिस है, on the basis of EPS और on the basis of MPS। बिल्कुल वही दो बेसिस पे होगा जिनके बेसिस पे गेन लॉस था, on the basis of EPS और on the basis of MPS, दो बेसिस पे ये निकाला जा सकता है, दो बेसिस पे निकाला जाता है। दो बेसिस कैसे, हमको कौन सा बेसिस फॉलो करना है सब मैं बताऊंगा, बस एक बार आप सुनते जाओ। पहले हम बात करते हैं maximum exchange ratio without dilution of EPS, यानी मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो ईपीएस के बेसिस पे हम वो बात कर रहे हैं, अब कैसे निकालेंगे, देखो सुनो बात आप। मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो का क्या मतलब है, मैं मैक्सिमम नंबर ऑफ शेयर्स कितने उसको दे सकता हूँ। अब उसकी कंपनी मुझे खरीदनी तो है, मेरे ईगो की बात आ गई है, मेरे को अपना बचपन का जुनून सेटिस्फाई करना है, तो मेरे को अब कंपनी खरीदनी है, चाहे एनी how किसी भी सिचुएशन में उसको अपना बनाना है। आपके साथ भी होती होगी ये सिचुएशन, कभी किया भी होगा आपने ऐसा। तो मुझे सामने वाले को अपना बनाना है, अब कुछ भी चाहिए हो जाए लेकिन उसे अपना बनाना है। मैक्सिमम मैं उसको कितने शेयर दूँ, तो सर मैक्सिमम मैं उसको इतने शेयर दे दूँ ताकि मर्जर होने के बाद, उसको खरीदने के बाद मैं अपने अंदर मर्ज करूंगा, मर्जर होने के बाद मुझे मर्जर से 1 रुपये का भी गेन ना मिले चलेगा, क्योंकि भाई अब मेरे को मेरा ईगो सेटिस्फाई करना है, उसको मैं खरीद के अपने अंदर मर्ज कर लूँ, मर्ज करने से मुझे चाहिए 1 रुपये का भी फायदा ना हो चलेगा। भाई सिंपल सी बात है, हम मर्ज क्यों कर रहे हैं, उसको खरीदते क्यों हैं किसी भी चीज़ को, ताकि उससे हमें फ़ायदा हो। लेकिन अब मेरे ईगो सेटिस्फाई करना है बस मुझे, क्योंकि अब मैं मैक्सिमम ऑफर देने की पोजीशन में आ गया हूँ, तो अब मुझे उसे खरीदना है बस, चाहे 1 रुपये का भी गेन नहीं हो चलेगा। लेकिन ऐसी सिचुएशन में ध्यान रखना, 1 रुपये का भी गेन नहीं हो चलेगा, पर मुझे 1 रुपये का लॉस भी नहीं होना चाहिए। मतलब मुझे ब्रेक इवन पॉइंट चाहिए, यानी मैं उसको खरीद के अपने अंदर मर्ज कर लूँ, उससे मुझे गेन लॉस पर शेयर 0 चाहिए, मुझे गेन लॉस चाहिए नहीं।
मुझे गेन लॉस चाहिए नहीं MERGER से, मतलब मैं उसको खरीद लूँ और अपने अंदर मर्ज कर लूँ, उससे मुझे गेन नहीं हो, एक रुपये का भी गेन नहीं हो चलेगा, पर मुझे लॉस भी नहीं होना चाहिए। समझ में आई? अगर कोई लॉजिकल इंसान होगा, भाई मैं अपना ईगो सेटिस्फाई करने के लिए अपना लॉस करा लूँ वो तो सबसे बेकार है। मान लो गेन नहीं होगा चलेगा, मेरा ईगो तो सेटिस्फाई हो गया ना, गेन ही तो नहीं हुआ, गेन लॉस पर शेयर जीरो है, ब्रेक इवन पॉइंट पर हूँ मैं। MERGER से पहले जो सिचुएशन थी वही सिचुएशन अब है MERGER के बाद, रिलायंस लिमिटेड को मर्ज करने के बाद मेरी सिचुएशन बढ़ी नहीं है तो गिरी भी नहीं है। पर मान लो पहले मेरी एक ये सिचुएशन थी, रिलायंस लिमिटेड को मर्ज किया, मेरी सिचुएशन ये हो गई। सोचो मतलब मैंने ईगो सेटिस्फाई करने के लिए अपनी वैल्यू गिरा ली, तो मेरे से ज़्यादा बेवकूफ़ इंसान कोई नहीं है। और आज के दिन होते हैं मार्केट में लोग, ठीक है, जो करते हैं ऐसी हरकतें, तो ऐसी हरकतें मत करना। लेकिन जब हम बिजनेस की बातें करते हैं ना, तो बिजनेस में ऐसा कोई इंसान नहीं होता, और अगर होगा उसकी कंपनी ज़्यादा दिन नहीं चलेगी, ज़्यादा से ज़्यादा एक महीने में बंद हो जाएगी, ठीक है, वो बिजनेस कर ही नहीं पाएगा, वो MERGER तक पहुंचेगा भी नहीं, अगर ऐसी सोच रखने वाला इंसान होगा तो। अगर आपको अपना ईगो सेटिस्फाई करना है, आप खरीदो, गेन नहीं होगा चलेगा, पर लॉस भी नहीं होना चाहिए। तो गेन लॉस पर शेयर मुझे जीरो करना है। अब आपको लॉजिक क्लैरिफाई हो जाना चाहिए, अब आपके दिमाग में खुद से आने लग जानी चाहिए इसकी कैलकुलेशन। हमें अगर मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो निकालना है ना, तो गेन लॉस पर शेयर जीरो करना है। तो सर गेन लॉस पर शेयर तो दो तरीके से निकलता है, ईपीएस और एमपीएस बेसिस। तो बस मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो भी दो तरीके से निकलेगा, विदाउट डाइल्यूशन ऑफ ईपीएस और विदाउट डाइल्यूशन ऑफ एमपीएस। यानी पहले विदाउट डाइल्यूशन ऑफ एमपीएस का मतलब अक्वायरर अपना ईपीएस डाइल्यूट नहीं करना चाहता। विदाउट डाइल्यूशन ऑफ ईपीएस मतलब अक्वायरर जो उसका प्री MERGER ईपीएस था वही मेंटेन करना चाहता है। यानी अक्वायरर को gain loss per share on the basis of EPS zero चाहिए। अक्वायरर चाहता है कि जो उसका प्री MERGER ईपीएस था वही मेंटेन हो जाए मर्ज्ड एंटिटी में। Acquirer wants to maintain same EPS in merged entity as before merger. Question में कैसे भी पूछा जा सकता है। क्वेश्चन में बोल सकता है मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो बताओ विदाउट डाइल्यूशन ऑफ ईपीएस, या बताओ maximum exchange ratio on the basis of EPS, या अक्वायरर अपना सेम ईपीएस मेंटेन करना चाहता है मर्ज्ड एंटिटी में, इस केस में बताओ एक्सचेंज रेशियो क्या होना चाहिए। सब केसेस में ये सेम कैलकुलेशन होगी, यानी maximum exchange ratio on the basis of EPS पूछा, ये आपको पता चल जाना चाहिए। क्लियर हो गया ये पॉइंट आप लोगों को, ये आप ध्यान रखना। यानी अक्वायरर अपना gain loss per share on the basis of EPS zero करना चाहता है, क्योंकि अक्वायरर चाहता है कि मैं पहले जो अर्निंग्स कमा रहा था पर शेयर, मर्ज्ड एंटिटी में भी एटलीस्ट पर शेयर उतनी अर्निंग्स कमाऊं, उस अर्निंग्स में एक गेन ना हो चलेगा पर उसमें लॉस भी नहीं होना चाहिए। यानी गेन लॉस पर शेयर वो जीरो करवाना चाहता है अक्वायरर। यानी अक्वायरर अपना gain loss per share zero करवाना चाहता है, तो गेन लॉस पर शेयर कैसे आता है, EPS AT minus EPS of A, ये तो आता है अक्वायरर का गेन लॉस। तो ईपीएस AT ध्यान से देखना, minus EPS of A is equal to इसको क्या करना है, जीरो। तो यानी ईपीएस AT minus में ईपीएस ऑफ ए सामने जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस का ईपीएस ऑफ ए। यानी ईपीएस AT को ईपीएस ऑफ ए के बराबर बनाना है, यानी पोस्ट MERGER ईपीएस को pre merger EPS of acquirer के बराबर बना दो, काम खत्म, बस आपका अपने आप आंसर मिल जाएगा। आपको क्या करना है, जो मर्ज्ड एंटिटी का ईपीएस है उसको किसके बराबर बनाना है, अक्वायरर के प्री MERGER ईपीएस। भाई अक्वायरर का प्री MERGER ईपीएस को अगर पोस्ट MERGER ईपीएस बना दिया एंटिटी का, मर्ज्ड एंटिटी का, तो अक्वायरर का gain loss per share on the basis of EPS zero आएगा, बस खत्म।
तो बस ये करना है। तो इसके बेसिस पे इक्वेशन फॉर्म करो, कोई फॉर्मूला नहीं है, लिखा है फॉर्मूला, लेकिन ये इक्वेशन फॉर्म करके आएगा। अब चाहे आप ये इक्वेशन याद रखो या लॉजिकली ध्यान रखो, मैं बाकी सजेशन दूंगा, एक बार याद भी रखना। एग्जाम में बाकी लॉजिक्स बता रहा हूँ तो लॉजिकली आप डिराइव कर लेना, भूल भी जाओ तो। बाकी लॉजिकली सबसे बेस्ट है। इस चैप्टर में कोई फॉर्मूला वगैरह नहीं है, एग्जाम में सब लिखने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली कैलकुलेशन करनी है, पर लॉजिक क्या है वो बताया। तो अब इस इक्वेशन में EPS AT को खोल लो, क्योंकि हमें चाहिए एक्सचेंज रेशियो, तो इसको खोल लेते हैं एक बार। EPS AT का फॉर्मूला क्या था, EAT divide by NAT, यही था, याद कर लो अभी आप। Is equal to EPS of acquirer, वो क्वेश्चन में गिवन होगा एज it is, ठीक है, उसको कुछ नहीं करना। अब sir EAT divide by NAT is equal to EPS of A, ये मेरी इक्वेशन बन रही है, पर हमें एक्सचेंज रेशियो चाहिए। इस इक्वेशन में कहीं एक्सचेंज रेशियो नजर आ रहा है? कहीं नहीं। तो एक काम करते हैं सर, डिवाइड में जो NAT है ना इसे खोल लेते हैं, क्योंकि NAT खोलते हैं तो NAT का फॉर्मूला क्या था, NA plus NT into ER, याद कर लो आप, बेसिक से बताता आ रहा हूँ आपको। तो EAT divide by NA plus NT into ER, मैंने बस NAT को खोला और कुछ भी नहीं है, सामने EPS of A as it is given है। बस ये इक्वेशन बन गई फाइनल इक्वेशन। अब एग्जाम में पता क्या होगा, pre merger EPS of acquirer given होगा या उसकी अर्निंग नंबर ऑफ शेयर होंगे, आप निकाल सकते हो, वो दे रखा होगा। मतलब मर्ज्ड एंटिटी की अर्निंग्स आपके पास अवेलेबल होंगी, अक्वायरर के नंबर ऑफ शेयर्स अवेलेबल होंगे, टारगेट के pre merger number of shares available होंगे, एक्सचेंज रेशियो आपको निकालना है तो बैलेंसिंग फिगर निकाल लेना सारा डेटा फिल करके। तो इस फॉर्मूला में, इस इक्वेशन में आपको एक्सचेंज रेशियो बैलेंसिंग फिगर निकालना है, बाकी सारा डेटा फिल करके, बस ये ध्यान रखना, क्लियर। अब एक पॉइंट और बताता हूँ, कई बार क्वेश्चन में आपको एक एक्सचेंज रेशियो के बेसिस पे कुछ कैलकुलेशन करवा ली, लास्ट में बोला मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो बताओ on the basis of EPS। कुछ ज़्यादा ज्ञानी स्टूडेंट्स होते हैं, ठीक है, वो बोलते हैं सर एक्सचेंज रेशियो क्वेश्चन में गिवन है तो यहाँ फॉर्मूला में मैं वो एक्सचेंज रेशियो भर दूँ तो भाई फिर तू निकाल क्या रहा है, भाई हमें एक्सचेंज रेशियो तो निकालना है EPS को बराबर करवाने के लिए, तो हमें निकालना ही वो है, वो गलती से मत भर देना, ये ध्यान रख लेना आप लोग, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है, ये फाइनल इक्वेशन है, इसमें बाकी सारा डेटा भरना है एक्सचेंज रेशियो के अलावा वही निकालना है कंप्लीट। बस यही है टॉपिक, और क्या आता है इस टॉपिक में, इससे आसान कोई टॉपिक नहीं है अगर कंसेप्ट क्लियर है तो। अब ऐसे ही maximum exchange ratio without dilution of MPS, acquirer वाले चाहते हैं कि यार उनका प्री MERGER MPS ही है ना मेंटेन हो जाए मर्ज्ड एंटिटी में, यानी gain loss per share MPS में उनको जीरो चाहिए कि भाई मर्जर होने के बाद हमारी जो प्री MERGER मार्केट प्राइस थी वो सेम कंटिन्यू हो जाए, भाई मार्केट प्राइस के बेसिस पे हमें गेन लॉस ना हो, गेन ना हो चलेगा पर उसमें लॉस भी ना हो, भाई उन पर डिपेंड करता है, वो खुद सोचेंगे उनको अर्निंग्स ज़्यादा अफेक्ट करती है उन लोगों को या मार्केट प्राइस ज़्यादा अफेक्ट करती है, उसके बेसिस पे निकालेंगे, ठीक है। तो बस अगर MPS को करना है तो वही post merger MPS, MPS AT को किसके बराबर बना दो, pre merger MPS of acquirer MPS of A, क्योंकि MPS AT minus MPS of A यही तो जीरो करना है आपको, तो बस ये करना है, पोस्ट MERGER MPS को प्री MERGER और MPS of ए के बराबर करना है बस। अब इसमें post merger MPS, MPS AT का फॉर्मूला खोलना है, पर MPS AT के तो दो फॉर्मूला थे सर, क्या पी रेशियो मर्ज्ड एंटिटी का गिवन हो तो क्या होता था, EPS AT into P ratio of merged entity is equal to MPS of A.
तो सर इस फॉर्मूला में अब कैसे निकालें, हमें तो एक्सचेंज रेशियो चाहिए, कहीं दिख नहीं रहा। तो EPS AT को खोलो एक बार आप, EAT divide by NAT, यही फॉर्मूला होता है, into P ratio as it is आ गया, सामने MPS of A given होगा। अभी भी सर एक्सचेंज रेशियो नहीं दिख रहा तो NAT को और खोल दो, तो EAT divide में NAT को खोला तो NA plus NT into ER, multiply में P ratio था वो एज it is लिख दिया, is equal to MPS of A। कुछ नहीं करा मैं फॉर्मूला को खोलता गया ताकि एक्सचेंज रेशियो कहीं पे आ जाए। अब इस फॉर्मूला में सारी चीज़ें भर दूंगा, earnings of merged entity, P ratio of merged entity सब गिवन होगा क्वेश्चन में, MPS of A, number of shares of acquirer, target के नंबर ऑफ शेयर्स, बस एक्सचेंज रेशियो में निकाल लूंगा, बैलेंसिंग फिगर खत्म। अगर पी रेशियो मर्ज्ड एंटिटी का गिवन नहीं है तो फॉर्मूला क्या होता था, VA plus VT plus synergy in market value divide by NAT is equal to किसके बराबर बनाना है, MPS of ए। इस फॉर्मूला में डिवाइड में जो NAT है बस उसको खोल दो ताकि एक्सचेंज रेशियो दिख जाए, सारा डेटा भर दो, एक्सचेंज रेशियो के अलावा बैलेंसिंग फिगर एक्सचेंज रेशियो निकालो। कितना आसान टॉपिक, अब आप खुद देख लो, यही फॉलो करना है, इसके अलावा और कोई तरीका मत लगाना, कभी आप इसमें कुछ नहीं कर सकते। यूट्यूबर आएंगे शॉर्टकट दे के जाएंगे, ये लगा लो, वो शॉर्टकट कभी फॉलो मत करना, दो क्वेश्चन में लग जाएगा, तीसरा नया क्वेश्चन आया नहीं लगेगा। कोइंसिडेंटली लगने के होते हैं वो शॉर्टकट, जिनके रीजंस मैं बहुत बार दे चुका आप लोगों को। तो आपको बस ये फॉर्मूला जो फिक्स बता रहा हूँ ये लॉजिक लगा के ही सॉल्व करना, तो एक भी क्वेश्चन नहीं रुकेगा, दूसरे तरीके लगाए तो कुछ नहीं होने वाला, और मार्क्स भी नहीं मिलने वाले पूरे, मार्क्स भी इन्हीं से मिलेंगे, सारे क्वेश्चन भी इन्हीं से सॉल्व होंगे, और लॉजिक भी एकदम क्लियर है, बिल्कुल आसान से है। अब सर एग्जाम में बोला मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो बताओ, विदाउट डाइल्यूशन ऑफ EPS वो निकाल दो, विदाउट डाइल्यूशन ऑफ MPS वो निकाल दो, यानी जिस बेसिस पे बोले उस बेसिस पे, या बोलते हैं एक्वायरर EPS maintain करना चाहता है या सेम MPS maintain करना चाहता है, यानी वो ये मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो पूछा है उस बेसिस पे निकाल दो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। तो अब सर एक पॉइंट में ये बोल दिया कि मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो बताओ, लेकिन बोला नहीं कि EPS maintain करना है कि MPS, किस बेसिस पे निकालना कुछ नहीं बोला। तो सर वही साइलेंट सिचुएशन में आप किस बेसिस पे निकालोगे, without dilution of MPS. In silent situation calculate maximum exchange ratio without dilution of MPS. वही प्रैक्टिकल लाइफ में gain loss per share MPS पे निकलता है, तो आप डाइल्यूशन भी नहीं चाहते MPS में हो, भाई आप प्रैक्टिकली ये सोचोगे मेरी market price per share maintain हो जाए, सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज वही होती है। इसलिए साइलेंट सिचुएशन में विदाउट डाइल्यूशन ऑफ MPS वाला एक्सचेंज रेशियो निकालना है मैक्सिमम, कुछ ना बोले तो क्वेश्चन से दिखा दूंगा आप लोगों को, ठीक है, ये ध्यान रखना। इसके अलावा कुछ लोगों के मन में ऐसा आ सकता है तो maximum exchange ratio without dilution of EPS निकाला या विदाउट डाइल्यूशन ऑफ MPS निकाला, दोनों अलग अलग आते हैं क्या? बिल्कुल भाई, EPS के डाइल्यूशन से अलग हो सकता है और MPS का विदाउट डाइल्यूशन से अलग हो सकता है, कोइंसिडेंटली सेम हो जाए वो अलग बात है, बाकी ये अलग अलग ही होगा जनरली, ये ध्यान रख लेना आप लोग। इसी के साथ ये टॉपिक कंप्लीट आपका बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है, कुछ नहीं है इस टॉपिक में। अब आ जाइए नेक्स्ट टॉपिक ऐसे, minimum exchange ratio acceptable to target company. सामने वाली टारगेट कंपनी के शेयर होल्डर्स को मिनिमम कितना एक्सचेंज रेशियो एक्सेप्टेबल होगा, मिनिमम वो कितना एक्सचेंज रेशियो मांगेंगे, यानी सामने वाली टारगेट कंपनी के शेयर होल्डर्स मिनिमम कितने शेयर्स एक्सेप्ट करेंगे। टारगेट कंपनी के शेयर होल्डर्स, अंबानी था मान लो, रिलायंस लिमिटेड में खरीदने जा रहा हूँ, तो अंबानी मिनिमम कितने नंबर ऑफ शेयर्स मेरी कंपनी के मांगेगा, मैं शेयर इशू करके दूंगा ना, मिनिमम कितना मांगेगा अपनी कंपनी बेचने के लिए, वो आपको निकालना है।
भाई इस बार मान लो अंबानी की गरज है कंपनी बेचने के लिए, तो घर से कैलकुलेशन करके आएगा कि यार मिनिमम तो मैं इतना तो मांगूंगा ही, कंपनी बेचनी है तो इतना तो मिनिमम मांगूंगा, अगर इससे कम सामने वाले ने ऑफर किया तो मैं इतना कोट कर दूंगा, ठीक है। मान लो सामने वाले का मिनिमम एक्सचेंज रेशियो 0.40, उसने कैलकुलेशन कर रखी थी, मैंने उसको 0.60 का ऑफर दिया, वो तुरंत हाँ बोल देगा। उसके मन में तो मिनिमम 0.40 था, उसको बस कंपनी बेचनी थी, दुखी हो चुका था वो, बोलेगा हाँ हाँ ठीक है ठीक है। लेकिन मान लो मैंने उसको कोटेशन दी 0.30, वो बोलेगा नहीं नहीं सर यार कम से कम तो 0.40 एक्सचेंज रेशियो दो तभी मैं बेच पाऊंगा, समझ में आई बात। तो वो अपनी तरफ से मिनिमम कैलकुलेट करके लाता है घर से, सामने वाला मिनिमम कितना मांगेगा, तो मिनिमम कितना मांगेगा वही सेम तरीका on the basis of EPS और ऑन the basis of MPS, यानी विदाउट डाइल्यूशन ऑफ ईपीएस और एमपीएस। भाई सामने वाला मिनिमम इतना मांगेगा ताकि उसको MERGER की वजह से गेन ना हो चलेगा पर लॉस ना हो, वो भी वही सोचेगा ना यार। तो गेन लॉस पर शेयर उसको जीरो चाहिए था, गेन लॉस तो ईपीएस एमपीएस वही दो बेसिस से हो सकता है, बिल्कुल सेम तरीका है। तो पहले minimum exchange ratio without dilution of EPS, यानी सामने वाला चाहता है उसको ईपीएस में कोई गेन लॉस ना हो, ईपीएस में डाइल्यूशन ना हो, यानी target company wants to maintain same EPS in merged entity as before merger. यानी सामने वाला चाहता है कि बिफोर MERGER जो वो जितना अर्निंग पर शेयर कमा रहा था, मर्ज्ड एंटिटी में भी उसको ईपीएस में उतना ही हिस्सा मिल जाए, सेम ईपीएस में हिस्सा मिल जाए, इतना वो चाहता है कि उसकी अर्निंग्स में कोई गेन लॉस पर शेयर ना हो। तो उसका गेन लॉस कैसे आता था टारगेट कंपनी का, याद करो, equivalent EPS minus pre merger EPS. हमें क्या करना है, जीरो करना है इसको, तो इक्विवेलेंट ईपीएस को किसके बराबर बनाना है, प्री MERGER ईपीएस। तो यहाँ पे बस आप क्या करोगे, इक्विवेलेंट ईपीएस यानी EPS 80 into exchange ratio, इसको किसके बराबर बनाना है, pre merger EPS of target, इसके बराबर। टारगेट का प्री MERGER ईपीएस ही तो इक्विवेलेंट ईपीएस बनाना है मर्ज्ड एंटिटी में, ये ध्यान रखना। या पोस्ट MERGER ईपीएस मत ले लेना, टारगेट वालों को मर्ज्ड एंटिटी में पूरा पोस्ट MERGER ईपीएस थोड़ा मिलता है, उसका कुछ हिस्सा मिलता है एक्सचेंज रेशियो जितना, ये ध्यान रखना। इसको बराबर बनाओगे तभी तो उनका gain loss per share zero आएगा। तो बस कुछ नहीं किया, ईपीएस 80 को एक्सचेंज रेशियो से और मल्टीप्लाई किया, बाकी सब कुछ सेम है। अब यहाँ पे आप बोलोगे sir EPS 80 into exchange ratio, इसको बराबर बनाना है ईपीएस ऑफ टारगेट, तो इधर तो एक्सचेंज रेशियो डायरेक्टली आ गया, अपन सॉल्व कर लेंगे, इसमें तो कुछ खोलने की जरूरत नहीं है। खोलने की जरूरत पड़ेगी क्यों, ईपीएस 80 क्या मर्ज्ड एंटिटी का अवेलेबल होगा? कैसे होगा सर अवेलेबल? हमें मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो निकालना है, तो एक्सचेंज रेशियो नहीं होगा तो नंबर ऑफ शेयर्स नहीं होंगे मर्ज्ड एंटिटी के, मर्ज्ड एंटिटी के नंबर ऑफ शेयर्स नहीं होंगे तो ईपीएस कैसे आया होगा? अब ऐसे क्वेश्चन में पता गलती क्या करके आओगे जल्दबाजी में, आपको पहले पार्ट में बता दिया कोई एक्सचेंज रेशियो, उसके बेसिस पे मर्ज्ड एंटिटी का ईपीएस पूछ लिया, और फिर सेकंड पार्ट में बोला बताओ मिनिमम एक्सचेंज रेशियो टारगेट को चाहिए विदाउट डाइल्यूशन ऑफ ईपीएस। आप जल्दबाजी में क्या करोगे, पहले पार्ट वाला ईपीएस काम में ले लोगे, ये सबसे बड़ी मूर्खता होगी आपकी, बेवकूफ़ी होगी। पहले पार्ट का ईपीएस तो पुराने भी एक्सचेंज रेशियो के अकॉर्डिंग आया है, अरे हमें तो नया एक्सचेंज रेशियो चाहिए, उसके अकॉर्डिंग तो ईपीएस वगैरह सब चेंज हो जाएंगे, वही तो निकालना है। तो उस ईपीएस 80 को गलती से काम में मत लेना, खोलना। इसलिए मैंने ये क्वेश्चन बना के बताई, वरना मैं डायरेक्टली भी लॉजिकली बोल के बस छोड़ देता, लेकिन मुझे मालूम है आप वो गलती करोगे, क्योंकि हमें दिमाग लगाने की आदत ही छोड़ दी हम लोगों ने। जहाँ दिमाग लगाना वहाँ नहीं लगाते, और जहाँ नहीं लगाना चाहिए वहाँ एक्स्ट्रा दिमाग लगाते हैं हम लोग, इतनी बुरी आदत हो चुकी है।
EPS AT को खोला तो EAT divide by NAT। EAT तो चलो अवेलेबल होगा, क्या number of shares in merged entity available होंगे? नहीं, क्योंकि एक्सचेंज रेशियो ही हमें निकालना है। तो बस इसको NAT को और खोलो तो EAT divide by NA plus NT into ER, multiply में जो एक्सचेंज रेशियो था वो एज it is continue आ जाएगा। सामने किसके बराबर बनाना है? EPS of target, खत्म। बैलेंसिंग फिगर निकाल लेना, एक्सचेंज रेशियो, ये हो जाएगा मिनिमम एक्सचेंज रेशियो। अब minimum exchange ratio without dilution of MPS, यानी टारगेट वाले मर्ज्ड एंटिटी में सेम MPS maintain करना चाहते हैं। टारगेट वालों को मर्ज्ड एंटिटी में क्या मिलता है? इक्विवेलेंट MPS। तो MPS AT into ER is equal to किसके बराबर बनाना है? Pre merger MPS of target. अब मर्ज्ड एंटिटी का MPS आपको चाहिए, वो कैसे आता है? दो तरीके, पी रेशियो गिवन है मर्ज्ड एंटिटी का, तो वही EPS AT into P ratio of merged entity, ये MPS into exchange ratio ताकि इक्विवेलेंट MPS आए, इसको किसके बराबर बनाना है? EPS MPS of target. इसको EPS AT को खोलेंगे, NAT को और खोल लेंगे तो ये फाइनल इक्वेशन है। आप बैलेंसिंग फिगर एक्सचेंज रेशियो निकालोगे। अगर पी रेशियो मर्ज्ड एंटिटी का गिवन नहीं है तो ये फॉर्मूला बस मल्टीप्लाई में एक्सचेंज रेशियो और आ जाएगा ताकि इक्विवेलेंट MPS आ जाए। इसमें NAT को खोलना पड़ेगा ताकि एक्सचेंज रेशियो आपका बैलेंसिंग फिगर आपको मिल जाएगा। अब वही सेम साइलेंट सिचुएशन में मिनिमम एक्सचेंज रेशियो बोला है EPS के बेस पे, वो MPS के बेस पे तो वो कुछ नहीं बोला तो MPS के बेस पे। मिनिमम एक्सचेंज रेशियो के बारे में कुछ नहीं बोला, किस बेसिस पे निकालना है तो MPS के बेस पे निकालोगे कि टारगेट वाले शेयर होल्डर्स अपना सेम MPS maintain करना चाहते हैं। लॉजिक मैंने आपको बता दिया था, क्लियर है। इसी के साथ ये टॉपिक कंप्लीट और आपका सेकंड पार्ट इस चैप्टर का सबसे most important part merger and acquisition through shares offer complete हो चुका है। अब मैं आपको कुछ पॉइंट और बताता हूँ, कुछ एक्स्ट्रा क्लैरिफिकेशन, क्योंकि ज़्यादा दिमाग हमें चलाने की आदत है तो किसी के डाउट आ सकते हैं, तो यहीं क्लैरिफाई कर देता हूँ, बाद में आप पूछोगे। देखो मैंने बताया मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो अक्वायरर को एक्सेप्टेबल और मिनिमम टारगेट को एक्सेप्टेबल। कोई ज़्यादा दिमाग वाला है ना, वो ऐसा पूछेगा सर अक्वायरर का मिनिमम एक्सचेंज एक्सेप्टेबल क्यों नहीं बताया और टारगेट का मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो एक्सेप्टेबल क्यों नहीं बताया? आप तो टॉपिक छुड़वा रहे हो। टॉपिक छुड़वाना छोड़ो, ये टॉपिक आपको मॉड्यूल में भी नहीं मिलेंगे, वो पढ़ा रहा हूँ मैं तो आप लोगों को। तो सर वो टॉपिक यानी हमारे सिलेबस में नहीं है, तो सिलेबस क्या वो एग्जिस्ट ही नहीं करता, आपका दिमाग पता नहीं कहाँ जा रहा है, ऐसा कोई टॉपिक ही नहीं होता अगर किसी के दिमाग में ये पॉइंट आया हो तो। आपके लिए है ये बात स्पेसिफिकली, ऐसा टॉपिक हो ही नहीं सकता। एक्वायरर वाला मिनिमम सामने वाले को कितने नंबर ऑफ शेयर देना चाहेगा बताओ? मैं मिनिमम कितना देना चाहूँगा? भाई मैं सामने वाली कंपनी को खरीदना है, मिनिमम कितना कंसिडरेशन देना है? मैं तो बोलूँगा फ्री में ही दे दे कंपनी। भाई मेरे को मार्केट में कोई चीज़ खरीदनी है तो मिनिमम कितना देना, मैं तो बोलूँगा फ्री में दे दो मेरी ओर से, तो मेरे को पैसा देना ही नहीं है। तो ये कोई लॉजिक ही नहीं बनाता इसमें सोचने का, तो हो ही नहीं सकता। ऐसे ही टारगेट वाला मैक्सिमम कितने शेयर्स एक्सेप्ट करेगा? भाई अंबानी बोलेगा, अंबानी ये को ये सोचना है कि उसको मैक्सिमम नंबर ऑफ शेयर्स कितने चाहिए अक्वायरर के अपनी कंपनी बेचने के लिए, मैक्सिमम कितने मांगेगा? वो तो बोलेगा मैक्सिमम कितने भी दे दो, अनलिमिटेड दे दो, घर आते लक्ष्मी को कोई मना थोड़ी करता है। उसको मैं बोलूँगा इतने पैसे लो मैक्सिमम, वो बोलेगा मैक्सिमम तो कितने भी दे दो। तो मैक्सिमम टारगेट के अकॉर्डिंग कुछ हो ही नहीं सकता। तो जो चीज़ हो नहीं सकती उसकी कभी कैलकुलेशन होगी भी नहीं, ठीक है, बात खत्म। आगे चलिए। अब इस चैप्टर का third part mergers and acquisition through cash offer. इसमें पूरे के पूरे सेम टॉपिक्स वही आएंगे जो शेयर ऑफर में थे, ऑलमोस्ट सिमिलर वही टॉपिक्स होंगे, सोचने का तरीका भी वही होगा, बस थोड़ा सा अलग तरीके से सोचेंगे। तो इसलिए लॉजिक अब वापस से अपन डिटेल डिस्कस नहीं करेंगे, इससे मैं फटाफट से अब आपको रिवाइज करवा देता हूँ, क्योंकि इसमें सारे वही लॉजिक मेरे को रिपीट करने और अभी मैंने आपको रिवाइज करवाया है। तो ये वन अब फटाफट से कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए कैश ऑफर में mergers एंड एक्विजिशन करोगे तो किस तरीके से आपका मर्जर एंड एक्विजिशन होने वाला है कैश ऑफर के केस में। यानी सामने वाली कंपनी रिलायंस लिमिटेड को खरीद के अपने अंदर मर्ज करूंगा, सामने वाली कंपनी के शेयर होल्डर्स को कंसीडरेशन देना है तो मैं उनको कैश में दूंगा। मैं बोलूंगा ये लो कैश और निकल लो, अब दोबारा अपनी ये मनहूस शक्ल, ये घटिया शक्ल दोबारा मुझे मत दिखा देना। मतलब मैं उनको कैश दे रहा हूँ, अब वो निकल लेंगे बस। अब उनको मैं निकाल रहा हूँ कि बस निकलो ये कैश लेके, जो करना है करो, अय्याशी करनी है अय्याशी करो, थाईलैंड जाके मसाज करानी है वो कराओ। वो जाते हैं कैश लेते हैं और थाईलैंड जाके मसाज करा रहे हैं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। उन शेयर होल्डर से मेरा सारा नाता टूट चुका है। मैंने उनको कैश दिया, वो कंपनी बेच के चले गए, उनको कोई लेना देना भी नहीं था कंपनी से। समझ में आई? तो यानी इस केस में एक बात ध्यान रखना कि सामने वाली कंपनी के जो शेयर होल्डर्स थे ना, उनको मर्ज्ड एंटिटी में मैं एक रुपये का भी हिस्सा नहीं दे रहा हूँ। मैं क्या कर रहा हूँ, मैं उनकी कंपनी खरीद के उनको कैश दे के रवाना कर रहा हूँ। अब मैं उनकी शक्ल भी नहीं देखूंगा जिंदगी में कभी भी, तो उनका मर्ज्ड एंटिटी में कभी भी एक रुपये का भी हिस्सा नहीं होगा, ये ध्यान रखना। मैं आगे वापस भी बोलूंगा ये बात, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसी की वजह से मेजरली स्टूडेंट इसमें गलती करते हैं। देखो अब सबसे पहले इसमें क्या टॉपिक बनेगा, जैसे शेयर ऑफर वाले में नंबर ऑफ शेयर्स कितने इशू करने हैं वो, तो इसमें सामने वाले शेयर होल्डर्स को कैश कितना पे करना है वो, cash to be paid to share holders of target company, ये या तो क्वेश्चन में गिवन होगा डायरेक्टली। आपको बोल दिया सामने वाले शेयर होल्डर्स को आप 40 लाख रुपीस का कैश पे करोगे उसकी कंपनी खरीदने के लिए, खत्म बस। या फिर आपको इस तरीके से बोल सकता है कि आप कैश पर शेयर 40 रुपीस देने वाले हो, तो ये अमाउंट कैसे कैलकुलेट होगा, cash per share into NT। NT का मतलब सब कुछ वही है, abbreviation, number of shares outstanding in target pre merger. Target वालों के 1 लाख शेयर्स आउटस्टैंडिंग थे, पर शेयर 40 रुपीस देने वाला हूँ, तो हर एक शेयर को 40 रुपये दूंगा हर एक शेयर होल्डर को, तो 1 लाख वालों को कितना दूंगा टोटल, 40 लाख रुपीज कंप्लीट। बहुत आसान था, कुछ स्पेशल नहीं है इसमें तो, ठीक है। अब आ जाइए, इसमें एक पॉइंट और लिखा है, in case of cash offer number of equity shares outstanding in merged entity will be equal to number of equity shares outstanding in acquirer company since no shares are issued to shareholders of target company. जो अभी मैंने पॉइंट बोला था ना वही है भाई। इस केस में जो NAT है ना, number of shares outstanding in merged entity, इस केस में जो NAT है, NAT ये किसके बराबर होगा, NA के बराबर। यानी मर्ज्ड एंटिटी में आउटस्टैंडिंग नंबर ऑफ शेयर्स पता है कितने होंगे, जो outstanding number of shares acquirer company में थे प्री MERGER, बस इसके बराबर। NAT हमेशा NA के बराबर होगा, आप NA काम में लोगे बस। NAT की जगह हमेशा अब हम NA काम में लेंगे कैश ऑफर के केस में। सर ऐसा क्यों? क्योंकि टारगेट कंपनी के शेयर होल्डर्स को मैंने कोई नए शेयर इशू करे हैं क्या?
MERGER के लिए मैं उनको कोई शेयर इशू कर ही नहीं रहा, मैं तो उनको कैश दे के रवाना कर रहा हूँ। मर्ज्ड एंटिटी में एक रुपया का भी हिस्सा नहीं दिया मैंने, बोला ना। तो बस ये पॉइंट ध्यान रखना। सबसे ज़्यादा स्टूडेंट गलती इस चीज़ में करते हैं, वो NAT के चक्कर में क्या करते हैं, NT into ER तो कभी मिलेगा ही नहीं आपको, एक्सचेंज रेशियो हो ही नहीं सकता। तो यहाँ पे क्या करते हैं, NA plus NT करके आ जाते हैं। अरे होगा ही नहीं, केवल अक्वायरर के शेयर ही आउटस्टैंडिंग रहेंगे, उनको कोई शेयर इशू करे ही नहीं है, तो बस यही शेयर मर्ज्ड एंटिटी में रहेंगे, उनको बस कैश दिया है इस केस में। तो NAT हमेशा NA के बराबर होगा, ये ध्यान रखना, ये पॉइंट स्पेशल था। इसके बाद देखिए वही टॉपिक्स कंटिन्यू होंगे सिमिलर। तो post merger book value, book value after merger कैसे आएगी, अब कोई एक्सप्लेनेशन नहीं, बस सुनते जाओ। Post merger total book value merged entity की share capital plus reserve. Share capital क्या आती है, मर्ज्ड एंटिटी के नंबर ऑफ शेयर्स और face value per share of acquirer, क्योंकि अक्वायरर ही बेस एंटिटी वही मर्ज्ड एंटिटी बनती है। लेकिन अब मर्ज्ड एंटिटी के नंबर ऑफ शेयर्स क्या होंगे, NA। भाई NAT किसके बराबर है, NA, तो NA into face value. अब ये मत बोलना NA से गलती से लिख दिया गया, गलती नहीं, NA ही आएगा इधर, कैश ऑफर है ये। Plus reserves, reserve sir acquirer के रिजर्व्स प्लस सामने वाली टारगेट को खरीदने पे कैपिटल रिजर्व आता है। Capital reserve on acquisition of target इस केस में कैसे आएगा sir, net asset taken over of target यानी book value of target minus हमने टारगेट को क्या दिया, वहां पे NT into ER into face value per share of acquirer ले रहे थे। यहाँ पे आप क्या करोगे, सामने वालों को दे क्या रहे हो, कैश पे कर रहे हो, तो cash per share into NT, यही तो है टोटल कैश पेड का अमाउंट, ठीक है। तो ये आ जाएगा कैपिटल रिजर्व। वही अकाउंटिंग से भी समझा देता हूँ, नेट असेट टेकन ओवर करोगे टू कैश पीसी क्रेडिट, तो डिफरेंस क्या आएगा, कैपिटल रिजर्व, ठीक है। प्लस माइनस जो भी हो, यहाँ गुडविल जैसा कुछ नहीं होगा कैपिटल रिजर्व के नाम से, डिसीजन मेकिंग कर रहे हो, प्रॉपर अकाउंटिंग नहीं कर रहे हो, ठीक है। गुडविल माइनस में हो जाएगा कैपिटल रिजर्व, नॉर्मल बाकी कैपिटल रिजर्व ही आएगा। और कैश ऑफर के केस में तो इंस्टीट्यूट ये पूछता भी नहीं है, पर कभी गलती से पूछ ले तो भी मैंने कवर किया है एक एक टॉपिक आपके लिए। मिल गई post merger book value. BVPS AT निकालना है तो post merger book value divide by number of shares in merged entity, जो कि होते हैं NA, बस ये ध्यान रखना। अब post merger earnings, post merger earnings कैसे आएंगी sir, EAT is equal to EA plus ET plus synergy in earnings if any, same वही जो शेयर ऑफर में था, बस एक एक्स्ट्रा एडजस्टमेंट होगा, माइनस माइनस क्या, cash per share into NT into interest rate percent 1 minus tax rate. Sir इतना बड़ा सारा एडजस्टमेंट कैसे याद रखेंगे, याद नहीं रखना, पूरा लॉजिकल है, देखना क्या किया एडजस्टमेंट, बहुत सिंपल सा एडजस्टमेंट है ये। देखो मैं क्या कर रहा हूँ, देखो EA plus ET plus synergy in earnings ये तो करते आ रहे थे भाई, दोनों एंटिटी की अर्निंग्स मर्ज हो जाएंगी, यही अर्निंग्स मिलेंगे अब शेयर होल्डर्स को। लेकिन जब कैश ऑफर होगा ना तो क्या होगी, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी आएगी, जो कैश हमने पे किया ना उसका अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी रहेगी, वो हमारे लिए खर्चा होगा, वो लेस होगा। मर्ज्ड एंटिटी में ये खर्चा होगा अब हमारा। Cash per share into NT, यानी हमने कितना कैश पे किया सामने वाले शेयर होल्डर्स को, वो था हमारे एग्जांपल में 40 लाख, 40 इंटू 1 लाख शेयर यानी 40 लाख।
ये हमने कैश पे किया, तो सर कैश पे किया तो वो तिजोरी में से निकाल के दे दिया होगा, उससे अर्निंग्स पे थोड़ी फर्क पड़ेगा। तो सर अर्निंग्स पे डायरेक्टली फर्क नहीं पड़ेगा पर इनडायरेक्टली पड़ेगा। कैसे सर? मान लीजिए जो अर्निंग्स है मैं कहीं पे इन्वेस्ट कर रहा था और इन्वेस्ट करके मैं 10% रिटर्न कमा रहा था, लेकिन अब जैसे मैंने कैश पे कर दिया, अब ये इस पर रिटर्न नहीं कमा पाऊंगा, वरना मैं कहीं पे इन्वेस्ट करके 10% रिटर्न कमा रहा था, अब वो नहीं कमा पाऊंगा, तो सर वो 10% के रिटर्न का नुकसान होगा ना। तो सर मान लो पहले वो अर्निंग्स हो रही थी, हम ये मान के चलेंगे अपॉर्चुनिटी कॉस्ट चलती है हमेशा एफएम में डिसीजन मेकिंग में, तो पहले इस प्रॉफिट में वो अर्निंग्स इंक्लूडेड थी, अब फ्यूचर में वो होगी नहीं क्योंकि इतना कैश हमने पे कर दिया तो वो चला गया, तो वो अर्निंग्स अब सर फ्यूचर में नहीं होगी। तो 10% रिटर्न थी तो उससे मल्टीप्लाई किया तो सर फ्यूचर में ये 4 लाख रुपीज़ की अब मुझे अर्निंग होगी नहीं, तो कम करो ना। लेकिन सर ये 1 माइनस टैक्स रेट क्या किया सर, फ्यूचर में 4 लाख की अर्निंग्स नहीं होगी, पर अर्निंग्स नहीं होगी तो उस पर टैक्स भी नहीं लगेगा। भाई अर्निंग्स पे हमने टैक्स लगाया होगा, ये जो अर्निंग्स निकाली उसमें टैक्स का एडजस्टमेंट हो रखा है, तो इस अर्निंग्स पे भी टैक्स लगा होगा ना, तो अर्निंग्स अब होगी नहीं तो उस पर टैक्स भी नहीं लगेगा, तो टैक्स की भी बचत होगी। तो नेट हमें लॉस कितना होगा नेट, तो सर नेट कितना होगा 1 माइनस 0.30 और कर दो, 1 माइनस टैक्स रेट। मान लो 30% की टैक्स रेट अपने एग्जाम्पल में, क्वेश्चन में टैक्स रेट दे तो ही लेना, अपने मन से अज्यूम मत कर लेना कि हम 30% कर रहे हैं, तो उस केस में मानना टैक्स रेट दे नहीं रखी तो इस एडजस्टमेंट को करना ही नहीं है टैक्स रेट वाले को, ठीक है, ये ध्यान रखना आप लोग। तो 1 माइनस 0.30 मान लो 30% टैक्स रेट है, तो सर 4 लाख की अर्निंग्स है, 30% टैक्स लगता होगा तो वो हटा दो, यानी 2,80,000 का अब हमारा फ्यूचर में लॉस होगा। भाई नेट लॉस तो यही होगा ना, क्योंकि हम 4 लाख कमा रहे थे पहले इस पर, लेकिन 30% टैक्स में चला जाता था, यानी नेट 2,80,000 कमा रहे थे, अब फ्यूचर में नहीं कमा पाएंगे। तो बस वही मैंने किया है, कैश पेड यानी cash per share into NT into interest rate percentage 1 minus tax rate, ये एडजस्टमेंट वो करना, माइनस करना है, ये एडजस्टमेंट किया, बस यही आ गई पोस्ट MERGER अर्निंग्स। अब इसमें एक चीज़ और बताता हूँ, कुछ लोग ज़्यादा दिमाग चलाते हैं तो उनके लिए वो लोग क्या बोलेंगे, मैं आपको आज के दिन बता सकता हूँ, मार्केट में 90% या 95% ऐसे लोग हैं, सीए भी बन चुके होंगे, लेकिन उनको आज तक मर्जर अमालगमेशन का प्रोसीजर नहीं पता। उनको क्या लगता है ना, सुनना ध्यान से, अक्वायरर कंपनी जब कंसीडरेशन देती है ना तो टारगेट कंपनी को देती है, उनको ऐसा लगता है कि टारगेट कंपनी को पैसा दिया, तो वो लोग पता है क्या सोचते हैं, टारगेट को सर कैश दिया, टारगेट को हमने खरीद लिया तो वो हमारे पास आ गई, तो सर जो हमने 40 लाख का अपने एग्जाम्पल में कैश दिया वो तो वापस आ गया, तो किस बात की अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, वो पैसा तो वापस आ गया ना MERGER के बाद। तो उनसे बड़ा बेवकूफ़ कोई नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ। उन्होंने कभी लॉजिक ढंग से सोचने की कोशिश भी नहीं करी है। आप किसी चीज़ को खरीदने के लिए, स्टार्टिंग में ही बता दिया था मैंने, किसी चीज़ को खरीदने के लिए आप ओनर को पैसा देते हो ना कि उस चीज़ को। कंपनी को खरीदना है तो उसके ओनर आप शेयर होल्डर्स को कंसिडरेशन देते हो। तो टारगेट कंपनी के शेयर होल्डर्स को मैं कैश दूंगा, वो कैश लेकर रवाना हो जाएंगे, वो थाईलैंड में ट्रिप मारेंगे, मसाज करवाएंगे, अय्याशी करेंगे, वो सारा पैसा उड़ा देंगे, ठीक है, वो उनका पर्सनल पैसा हो गया, वो तो कंपनी बेच के मेरे को चले गए, तो कंपनी आई मेरे पास और मेरे अंदर मर्ज हो गई, तो ये 40 लाख मेरे पास किसी भी एंगल से वापस नहीं आ रहा, ये ध्यान रखना आप लोग, ठीक है, ये किसी भी एंगल से वापस नहीं आ रहा मेरे पास, ये आपको क्लियर होना चाहिए पॉइंट।
तो ये post merger earnings, post merger EPS, post merger earnings EAT divide by NAT। NAT किसके बराबर होता है? NA के बराबर। आ जाइए पोस्ट MERGER मार्केट वैल्यू यानी मार्केट वैल्यू आफ्टर MERGER, बिल्कुल सेम वैसे ही। पहले हम निकालते हैं पोस्ट MERGER MPS, उसके लिए पी रेशियो गिवन है मर्ज्ड एंटिटी का, तो EPS AT into P ratio, P ratio merged entity का गिवन है तो VA plus VT plus synergy in market value ये लेते थे, डिवाइड बाय NAT जो कि NA हो जाएगा इस केस में, तो MPS AT। बस यहाँ पे एक एडजस्टमेंट एक्स्ट्रा करेंगे, VA plus VT plus synergy in market value में आप माइनस करोगे cash per share into NT, यानी जो कैश हमने पे किया सामने वाले शेयर होल्डर्स को। सर ये क्यों? भाई हमने दोनों की मार्केट वैल्यू जो प्री MERGER थी उसका टोटल किया, सिनर्जी और ऐड कर दी, भाई MERGER के बाद ये मार्केट वैल्यू होगी, यानी प्री MERGER मार्केट वैल्यू का टोटल करके ये मार्केट वैल्यू हो जाएगी मर्ज्ड एंटिटी की। तो हम प्री वाली वैल्यू उठा रहे हैं तो इसका मतलब क्या है, वो पहले की वैल्यू थी। जैसे ही हमने MERGER किया होगा तो उनको कैश दिया, कैश दिया तो किसको दिया, सामने वाले के शेयर होल्डर्स को, वो लेके चले गए। तो यानी जो अक्वायरर था उसकी वैल्यू में तो कुछ घटा है ना भाई, कैश देंगे तो मेरी वैल्यू घटेगी, कैश जाएगा मेरे पास से। आप सोचो आपकी तिजोरी में कुछ पैसा रखा उसमें तो कुछ निकालोगे तो आपकी वैल्यू घटेगी ना, तो वही है, वैल्यू घटी है मेरी इतने अमाउंट से। अब वही लॉजिक कोई सोचे कि पैसा तो टारगेट को गया होगा तो वो वापस आ गया होगा, नहीं, टारगेट के शेयर होल्डर्स को गया, वो लेके अय्याशी कर चुके, टारगेट के पास नहीं गया था, तो इतनी वैल्यू घट जाती है आपकी। तो ये प्रोसीजर में आप ये माइनस करोगे। फिर तो सर इस वाले में भी माइनस होना चाहिए था, इसमें नहीं होगा, सेम उसी तरीके से देखो लॉजिक सुनना, EPS 80 आप निकाले हो तो EPS 80 में आप cash per share into NT का ऑलरेडी एडजस्टमेंट कर चुके हो अर्निंग्स के अकॉर्डिंग, तो अर्निंग्स के अकॉर्डिंग उसका एडजस्टमेंट हो चुका है और अर्निंग्स को पी रेशियो से कैपिटलाइज करके आप MPS निकाल रहे हो, तो यानी कैश पेड का ऑलरेडी इसके अंदर एडजस्टमेंट हो चुका है, दोबारा करने की जरूरत नहीं है। सब लॉजिक क्लियर होने चाहिए आपको। पोस्ट MERGER मार्केट वैल्यू निकालनी हो अब इस केस में तो वही MPS 80 into NAT, NAT किसके बराबर होता है, NA के बराबर, कंप्लीट। अब वही इंपैक्ट ऑफ MERGER यानी gain loss to share holder of merger निकालना है, किसी भी नाम से पूछा जा सकता है। कैश ऑफर वाले केस में कैसे निकलेगा सर, इस केस में निकालने का एक कॉमन तरीका है। इस केस में on the basis of EPS, on the basis of MPS जैसा एग्जिस्ट कर ही नहीं सकता। क्यों नहीं कर सकता? टारगेट के शेयर होल्डर्स को मर्ज एंटिटी में कोई हिस्सा दिया है क्या? सर उनको कोई हिस्सा दिया ही नहीं, कोई हिस्सा दिया नहीं तो EPS में उनको मर्ज एंटिटी में कुछ मिलेगा ही नहीं, ना ही MPS में, तो कैसे गेन लॉस निकालेंगे? और गेन लॉस तो दोनों के लिए निकाला जाता है, इसलिए इसमें कोई बेसिस नहीं होता, इसमें एक कॉमन तरीका होता है। पर आप बोलोगे सर अक्वायरर वालों का तो मर्ज एंटिटी में भी हिस्सा होता है और पहले भी, तो अक्वायरर वालों का तो EPS और MPS दोनों बेसिस से गेन लॉस आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है, पर आप प्रैक्टिकल लाइफ में वो नहीं किया जाता क्योंकि टारगेट वालों का आप EPS के बेसिस पे निकाल ही नहीं सकते, इसलिए अक्वायरर वालों का भी EPS के बेसिस पे नहीं निकालते। तो अब अक्वायरर वालों का गेन लॉस कैसे निकलेगा, पहले देखो MPS के बेस पे निकालो, बेस्ट तरीका वो है। टारगेट एक्वायरर वालों का तो EPS और MPS दोनों तरीके से निकल सकता है, क्वेश्चन में बोलेगा तो आप निकाल दोगे, EPS पर कभी नहीं बोलेगा क्योंकि प्रैक्टिकली भी आप नहीं करते, क्योंकि आपको टारगेट का भी साथ में निकालना पड़ता है, तो टारगेट का तो पॉसिबल ही नहीं है। तो अक्वायरर का MPS के बेस पे MPS 80 minus pre merger MPS, gain loss per share into NA, तो total gain loss to share holder of acquirer. बहुत बिल्कुल सेम है, कुछ भी अलग आपने नहीं किया, बहुत आसान सा था।
अब टारगेट के शेयर होल्डर्स के लिए गेन लॉस निकालना है, कैसे? अब सर टारगेट वालों को तो ना ईपीएस में हिस्सा मिल रहा ना एमपीएस, तो कैसे निकाले? इनके लिए एक तरीका अलग है। इनके लिए आप क्या करोगे, बहुत आसान सा तरीका है। टारगेट वाले शेयर होल्डर्स को हमने कैश दिया, बदले में उन्होंने कंपनी नाम करी, तो बस cash paid per share, cash जितना दिया माइनस उनके एक शेयर की प्री MERGER मार्केट प्राइस क्या थी, ये उनके लिए गेन लॉस पर शेयर है, into number of shares of target pre merger, ये total gain loss to share holders of target है। सर ये कैसे आया, लॉजिकल क्या है इसके अंदर, बिल्कुल आसान है, ध्यान से सुनना। देखो टारगेट के एक शेयर होल्डर्स को मान लो मैंने 40 रुपये दिए और उसके एक शेयर की pre merger market price suppose 35 थी, यानी मैंने उसको 40 रुपये दे दिए 35 रुपीज़ के प्राइस के शेयर के बदले, यानी उसको 5 रुपीज़ पर शेयर का गेन हो गया। भाई जब टारगेट के शेयर होल्डर कैश ऑफर ले रहे हैं ना, उनको कंपनी से कोई लेना देना नहीं है, उनको बस थाईलैंड जाके अय्याशी करनी है। तो उनको अय्याशी करनी है ना, तो बोलते हैं यार हमारी देखो प्री MERGER शेयर की प्राइस ये है, इसके बेस पे आप जो देना है दे दो। समझ में आई बात? तो उसके बेस पे पैसा मांगते हैं, तो उससे कंपेरिजन करते हैं वो गेन लॉस। तो cash paid per share minus pre merger market price of target, इसे एक तरीके से on the basis of MPS आप बोल सकते हो वैसे इस तरीके को कैश ऑफर के केस में। क्लियर? अब इस केस में साइलेंट सिचुएशन कुछ हो नहीं सकती, तो वो नोट है नहीं, क्योंकि इसमें एक कॉमन तरीका है निकालने का। अक्वायरर का आप ईपीएस के बेस पे भी निकाल सकते हो, पर क्वेश्चन में कभी नहीं पूछेगा, मैंने बताया प्रैक्टिकली निकाल के क्या करोगे, टारगेट का तो निकाल नहीं पाओगे। इसके बाद इस केस में भी ध्यान रखना, ट्रू कॉस्ट ऑफ MERGER या नेट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन या कॉस्ट ऑफ टेक ओवर पूछे, इसका मतलब सेम वही है, टारगेट के शेयर होल्डर्स को टोटल गेन लॉस कितना हुआ वो निकाल लो। और यहाँ पे कॉमन तरीका उससे वही अक्वायरर के लिए नेट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन या ट्रू कॉस्ट ऑफ MERGER है। एग्जाम्पल से समझ लो। देखो टारगेट के शेयर होल्डर को मैं 40 रुपये दे रहा हूँ, उसका एक शेयर 35 रुपये का वर्थ का था, तो 5 रुपीज़ ज़्यादा दे रहा हूँ। भाई 35 रुपये की चीज़, 35 रुपये की कंपनी ले रहा हूँ मैं एक तरीके से, और 40 रुपये दे रहा हूँ तो 5 रुपये ज़्यादा दे रहा हूँ, तो भाई मैंने 40 दिए, उसमें तो 35 रुपीज़ जितना तो सामान आ गया मेरे पास, कंपनी आ गई, लेकिन 5 रुपीज़ एक्स्ट्रा दिए, यही तो मेरी ट्रू कॉस्ट है, नेट कॉस्ट है। यानी टारगेट वालों को जो टोटल गेन लॉस हुआ वही ट्रू कॉस्ट है एक्वायरर के लिए। कंप्लीट हो चुका है ये टॉपिक भी। अब आ जाइए next topic, maximum cash per share acceptable to acquirer company. Acquirer वालों को मैक्सिमम कैश पर शेयर कितना एक्सेप्टेबल होगा, सेम वही लॉजिक, अक्वायरर वाले मैक्सिमम कैश या मैक्सिमम प्राइस कितनी ऑफर करेंगे सामने वाली कंपनी के शेयर होल्डर्स को खरीदने के लिए। भाई मैक्सिमम कितना पैसा देना चाहूंगा, वहाँ शेयर्स की बात नहीं है, कैश देने की बात करेंगे, कैश पर शेयर की बात करेंगे, पर शेयर हम कितना कैश ऑफर कर सकते हैं मैक्सिमम। तो मैक्सिमम इतना ऑफर करेगा अक्वायरर ताकि उसका ईपीएस डाइल्यूट ना हो या फिर एमपीएस डाइल्यूट ना हो, क्योंकि अक्वायरर का तो हिस्सा रहता है ना मर्ज्ड एंटिटी में, तो अक्वायरर उसी बेसिस पे निकालेगा। तो पहले वही maximum cash per share without dilution of EPS, यानी अक्वायरर चाहता है कि उसको सेम ईपीएस मिल जाए मर्ज्ड एंटिटी में जो बिफोर MERGER मिल रहा था, यानी अक्वायरर चाहता है कि ईपीएस में उसको कोई गेन लॉस ना हो MERGER के बाद, उतना मैक्सिमम कैश दे सकता है। तो यानी acquirer post merger EPS, EPS AT को किसके बराबर बनाना चाहता है, pre merger EPS of acquirer, EPS of A। तो अब हमें क्या चाहिए, कैश पर शेयर निकालना है मैक्सिमम, तो उसके लिए इसको खोलो एक बार, EAT divide by NA is equal to EPS of A। ये तो था पोस्ट MERGER ईपीएस।
अब ये आपने निकाला, अब इसमें कहीं पे कैश पर शेयर नहीं दिख रहा है, इसको और खोलते हैं। सर NA तो क्वेश्चन में अवेलेबल होगा नॉर्मली, EPS of A भी होगा, तो EAT को आप खोलो। EAT का फॉर्मूला क्या था, EA plus ET plus synergy in earnings if any minus cash per share into NT into interest rate percent 1 minus tax rate divide by NA as it is आ रहा है is equal to EPS of A, इसके बराबर बनाना है। तो इस इक्वेशन में सारा डेटा भर दो, cash per share balancing figure निकाल लो, आंसर मिल गया, खत्म। बिल्कुल सेम लॉजिक है, कुछ भी अलग नहीं है, बस वहाँ एक्सचेंज रेशियो बैलेंसिंग फिगर, यहाँ cash per share balancing figure. इसके बाद maximum cash per share without dilution of MPS. Acquirer same MPS maintain करना चाहता है मर्ज्ड एंटिटी में, यानी post merger MPS, MPS AT को किसके बराबर बनाना है, MPS of acquirer pre merger वाले। तो अब MPS AT निकालने के तो दो फॉर्मूला है, पी रेशियो मर्ज्ड एंटिटी का गिवन है तो EPS AT into P ratio of merged entity, इसको MPS of ए के बराबर बनाना है। इसको खोलो क्योंकि हमें कैश पर शेयर चाहिए, तो EAT divide by NA into P ratio. इसको और खोलते हैं तो यहाँ पे EAT को खोल लो क्योंकि कैश पर शेयर मिल जाएगा। फिर EA plus ET plus synergy in earnings minus cash per share into NT into interest rate percent 1 minus tax rate. Multiply में क्या है, P ratio of merged entity, divide में क्या है NA, इसको किसके बराबर बनाना है, MPS of ए। तो इक्वेशन बड़ी सारी बनेगी, पर इसमें सब कुछ डेटा भर देना और cash per share balancing figure निकाल लेना। पी रेशियो मर्ज्ड एंटिटी का गिवन नहीं है तो क्या करोगे, VA plus VT plus synergy in market value, ये फॉर्मूला था, minus cash per share into NT, यही तो फॉर्मूला था। डिवाइड में NA आ रहा था, NAT की जगह क्योंकि इसमें NA ही होता है, इसको किसके बराबर बनाना है, MPS of ए। इस इक्वेशन में डायरेक्टली कैश पर शेयर आपको दिख रहा है बस, और कुछ इक्वेशन को खोलना ही नहीं है, इसी से आंसर मिल जाएगा cash per share balancing figure. वही साइलेंट सिचुएशन में मैक्सिमम कैश पर शेयर आपको निकालना हो, कुछ नहीं बोला, विदाउट डाइल्यूशन ऑफ EPS या विदाउट डाइल्यूशन ऑफ MPS, किस बेसिस पे निकालोगे, विदाउट डाइल्यूशन ऑफ MPS। बिल्कुल सेम था, कुछ भी अलग नहीं, इसलिए अपन ने फटाफट से किया। तो शेयर ऑफर समझ में आया होगा तो ये पूरा समझ में आ रहे होंगे आपको टॉपिक। अगर वो टॉपिक ही समझ में नहीं आया तो सब बाहर है आपके लिए कंसेप्ट के। अब नेक्स्ट देखिए, minimum cash per share acceptable to target company. सामने वाली कंपनी के शेयर होल्डर्स को मिनिमम कैश कितना एक्सेप्टेबल होगा, वो मिनिमम कैश कितना मांगेंगे, सेम उसी तरीके से जैसे मिनिमम शेयर कितने मांग रहे थे। अंबानी अपनी कंपनी बेचने के लिए मिनिमम कैश पर शेयर कितना मांगेगा, मिनिमम कितना पैसा मांगेगा। तो सर यहाँ पे वो डाइल्यूशन ऑफ EPS MPS नहीं कर सकता, उसको मर्ज्ड एंटिटी में कोई हिस्सा नहीं लेना, मर्ज्ड एंटिटी में उसको कोई हिस्सा नहीं मिलता, कैश लेगा और थाईलैंड के ट्रिप पे रवाना होगा, ध्यान रखना आप लोग, ठीक है। उसको अय्याशी करने जाना है तो वो ज़्यादा दिमाग नहीं लगाएगा, वो ज़्यादा दिमाग नहीं लगाएगा। वो क्या बोलेगा, देखो प्री MERGER जो मेरी मार्केट प्राइस है ना सर वो दे दीजिए बस। वो क्या बोलेगा, मेरी जो प्री MERGER मार्केट प्राइस है उतना दे दो मिनिमम, भाई मिनिमम मेरे शेयर की देख लो सर मार्केट में 40 रुपीज़ की प्राइस है या 40 रुपीज़ है तो खत्म बात। इसमें एक और एडजस्टमेंट अगर वो होगा तो वो भी करना पड़ेगा, वो अभी समझाऊंगा मैं आपको, लेकिन मेनली वो यही मांगेगा, जनरली यही होगा आपका। दूसरा एडजस्टमेंट कभी कभी किसी सिनेरियो में हो सकता है। ये क्यों मांगेगा इसका रीजन बताता हूँ। Pre merger MPS of target, आप ऐसे भी सोच सकते हो उसको गेन लॉस पर शेयर जीरो चाहिए, तो टारगेट का गेन लॉस पर शेयर कैसे आता है, cash per share minus pre merger MPS। तो कैश पर शेयर हमें निकालना है तो क्या करना है, प्री MERGER MPS सामने डालेंगे तो प्लस का आ जाएगा, यानी प्री MERGER MPS, तो वो प्री MERGER MPS के बराबर मांगेगा मिनिमम, क्लियर।
तो मिनिमम प्री MERGER MPS वो मांगेगा सामने वाली कंपनी का शेयर होल्डर कि भाई इतना दे दो, मेरी जो मार्केट प्राइस है मिनिमम इतना तो दे दो बस। इसके अलावा वो एक और चीज मांगेगा अगर कभी होगी तो, प्लस क्या मांगेगा, loss of remuneration per share to share holders of target if any. Loss of remuneration per share to share holders of target if any, क्या चीज है ये एग्जांपल से आपको समझ में आएगी, देखना। देखो टारगेट कंपनी मेरे एग्जांपल में सपोज रिलायंस कंपनी है, रिलायंस कंपनी मेरे एग्जांपल में टारगेट कंपनी है। उस कंपनी में अंबानी शेयर होल्डर था जिसके पास मान लेते हैं 1 लाख शेयर सारे के सारे अंबानी के पास है, एक बार मान लेते हैं अपने एग्जाम्पल में आसानी से समझने के लिए। और अंबानी जो है ना उस कंपनी में टॉप मैनेजमेंट का एम्प्लॉय भी था, शेयर होल्डर भी था और कंपनी का एक एम्प्लॉय भी था। टॉप मैनेजमेंट में अच्छी पोजीशन पे अंबानी ने एम्प्लॉयमेंट भी कर रहा था उस कंपनी में, और हर साल 25 लाख रुपीज़ की वो सैलरी उठाता था अंबानी। अब क्या हुआ, मैंने रिलायंस लिमिटेड को खरीदने की बात करी, अंबानी को पैसे देने की बात करी। तो अंबानी को पैसे देने की बात करी तो अंबानी ने बोला, कैश में कंसिडरेशन देने की बात करी, अंबानी ने बोला देखो मेरी pre merger market price 40 rupees चल रही है मार्केट में, ये दे दो पर शेयर। मैंने बोला ये ले और रवाना और कंपनी मेरे नाम का। वो बोला कि ठीक है ये सब बात होगी, लेकिन अब एक पॉइंट एक्स्ट्रा ऐड करो। पॉइंट क्या हो रहा है, जब मैं रिलायंस को खरीदने वाला हूँ ना, मैंने डिसाइड कर रखा है कि जो टॉप मैनेजमेंट में अंबानी एम्प्लॉई है ना, इसकी सैलरी 25 लाख पर एनम अभी जा रही है, लेकिन जैसे ही मैं खरीद के अपने अंदर मर्ज करूंगा तो अंबानी फिर भी मेरी कंपनी में एम्प्लॉयमेंट में कंटिन्यू करेगा, मेरी कंपनी का शेयर होल्डर वगैरह नहीं बनेगा क्योंकि कैश दे दूंगा, लेकिन एम्प्लॉय तो फिर भी रहेगा, मैं उसे एम्प्लॉय तो बाद में भी रखूंगा मर्ज एंटिटी में, लेकिन उसकी सैलरी मैं फ्यूचर में 15 लाख कर दूंगा, फ्यूचर में सैलरी 50 लाख कर दूंगा, क्योंकि वो 10 लाख ज़्यादा उठा रहा है सैलरी, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि खुद ही शेयर होल्डर है तो वो ज़्यादा सैलरी उठा रहा है कंपनी को पागल बना के, लेकिन मुझे मालूम है इतनी सैलरी नहीं बनती, तो MERGER के बाद मैं उसे एम्प्लॉयमेंट में रखूंगा। और मैंने उसे बोला तेरे को 15 लाख सैलरी दूंगा, तो वो बोला ठीक है कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि उसे मालूम है वो वहाँ ज़्यादा सैलरी उठा रहा है, वो एम्प्लॉय बनने को तैयार भी है। तो इस केस में अंबानी एक बात बोलेगा, देखो ये सब ठीक है, लेकिन अगर मैं आपको कंपनी नहीं बेचता हूँ, अब मैं आपको कंपनी नहीं बेचता हूँ तो फ्यूचर में तो मैं 25 लाख की कंपनी से सैलरी उठाता, 25 लाख की मैं सैलरी उठाता तो मेरे को 10 लाख का एक्स्ट्रा फ़ायदा होता, ये फ़ायदा होता। लेकिन आपको कंपनी बेच दूंगा, अंबानी बोल रहा है आपको अगर कंपनी बेच दूंगा तो मेरे को फ्यूचर में ये 10 लाख रुपीज़ का नुकसान होगा, तो इसकी भरपाई कौन करेगा भाई? अगर इसकी भरपाई कर सको तो मैं कंपनी बेच सकता हूँ, मिनिमम इतना भी तो मांगूंगा मैं, भाई मैं अपना लॉस नहीं करवाना चाहता। मैं क्या बोल रहा, मिनिमम इतना मांगना है कि गेन नहीं हो चलेगा पर लॉस नहीं होना चाहिए। तो एक तो मिनिमम मार्केट प्राइस जो आज की है वो, प्लस ये 10 लाख रुपीज़ का मुझे फ्यूचर में नुकसान होगा ना, कितने शेयर पे मेरे पास 1 लाख शेयर है तो पर शेयर कितना नुकसान हो रहा है, इसे पर शेयर में कन्वर्ट कर लो यानी ₹10। तो सर मुझे टोटल ₹50 चाहिएगा मिनिमम, क्योंकि अगर मैं कंपनी बेच दूंगा तो मुझे 10 लाख रुपीज़ का ये नुकसान होगा, कंपनी नहीं बेचूंगा तो नहीं होगा, तो सर ये लॉस होगा ना, तो वो भी मुझे आप दो, क्योंकि मुझे लॉस नहीं चाहिए MERGER करने से। मैं आपको कंपनी बेचूं मुझे लॉस हो क्या फ़ायदा, तो एटलीस्ट मुझे गेन ना हो चलेगा पर लॉस भी नहीं हो। तो एक्स्ट्रा रेमुनरेशन पर शेयर, ठीक है, जो था सामने वाले का जिसका उसको फ्यूचर में लॉस होने वाला है, तो लॉस ऑफ रेमुनरेशन को आप पर शेयर कर लो, To share holders of target अगर कुछ है तो वो भी वो मांगेगा मिनिमम कैश पर शेयर के अकॉर्डिंग। इसको एक क्वेश्चन से और बताऊंगा तो और आपको इस पर कमांड आ जाएगी QUESTION BANK में जब अपन देखेंगे। इसी के साथ आपका थर्ड पार्ट इस चैप्टर का कंप्लीट हो चुका है। फोर्थ पार्ट में आ जाइए। देखिए अब ये फोर्थ पार्ट क्या है, other calculations in mergers and acquisition. हमने देखा हम सामने वाली कंपनी को खरीदेंगे, अपने अंदर मर्ज करेंगे तो उसमें क्या क्या कैलकुलेशन इन्वॉल्व होगी डिसीजन मेकिंग में। अगर हम शेयर में ऑफर देते हैं या कैश का ऑफर देते हैं कंसिडरेशन। अब यहाँ पे मैं आपको दो अलग अदर कैलकुलेशन और बताने वाला हूँ। ये बिल्कुल फालतू कैलकुलेशन है, कोई काम की नहीं होती, प्रैक्टिकल लाइफ में भी जनरली यूज़ की नहीं होती, पर इंस्टीट्यूट के एक एक क्वेश्चन है इनके, वो क्वेश्चन करने के लिए बस एक बार नोटिस कर लेना, ध्यान रख लेना थोड़ा, बाकी ज़्यादा काम की नहीं है ये। तो मर्जर एंड एक्विजिशन में डिसीजन मेकिंग में कई बार ये कैलकुलेशंस भी करी जाती हैं। देखो क्या है, फटाफट से समझ लो, फालतू है। वैल्यू ऑफ एक्विजिशन क्या है? वैल्यू ऑफ एक्विजिशन सर नाम से देखिए, एक्विजिशन करने की वैल्यू, सामने वाली कंपनी को खरीदने की वैल्यू, अक्वायर करने की वैल्यू, टारगेट को अक्वायर करने की वैल्यू। अब जैसे ही मैं ये बोलूंगा आपके मन में आएगा सर अक्वायर करने की वैल्यू यानी उसको जो कंसिडरेशन दे रहे हैं वो, मैंने बोला ना इस चैप्टर में बहुत से वर्ड सिमिलर लगते हैं पर वो होंगे नहीं। जैसे हम ट्रू कॉस्ट ऑफ MERGER की बात कर रहे थे तब भी आपके मन में ये आया था पर उसका अलग मीनिंग था, ऐसे वैल्यू ऑफ एक्विजिशन का अलग मीनिंग है। मैंने ये बोला है उसको अक्वायर करने की वैल्यू, मैंने ऐसा नहीं बोला उसको अक्वायर करने के लिए मैं कितनी वैल्यू दे रहा हूँ, वो नहीं बोला। अक्वायर करने के लिए क्या वैल्यू वो नहीं बोल रहा, अक्वायर करने की वैल्यू बोल रहा हूँ। दोनों में बारीक सा डिफरेंस है, इसलिए टॉपिक डिफरेंस बन जाता है। तो इस चैप्टर में जो वर्डिंग्स है ना वो ध्यान रखना। ट्रू कॉस्ट ऑफ MERGER पूछे तो वो कैलकुलेट करना है, वैल्यू ऑफ एक्विजिशन पूछे तो ये कैलकुलेट करना है, ये सब वर्डिंग माइंड में क्लियर होनी चाहिए आपको। इसका मतलब क्या है सर, एक्विजिशन की वैल्यू का मतलब क्या है? It means addition in value of acquirer after acquisition of target. Target को अक्वायर करने की वजह से एक्वायरर की वैल्यू में क्या एडिशन होने वाला है। यानी सिंपल सी बात है, मैं सामने वाली कंपनी को खरीदूंगा और अपने अंदर मर्ज करूंगा तो मेरी वैल्यू, मेरा स्कोप बढ़ता है एक्वायरर का, मर्ज्ड एंटिटी। तो एक्विजिशन की वैल्यू क्या होगी? मर्ज्ड एंटिटी की वैल्यू माइनस एक्वायरर की पहले वैल्यू क्या थी, यानी VAT minus VA। VAT मतलब post merger market capitalisation of merged entity, VA मतलब pre merger market capitalisation of acquirer. खत्म, बस यही है भाई। एक्विजिशन की यही तो वैल्यू होगी। सामने वाले को कंपनी को खरीदने की वजह से क्या हुआ, मेरा स्कोप बढ़ा, यानी VAT बन गई, पोस्ट MERGER वैल्यू आ गई मर्ज्ड एंटिटी की मार्केट वैल्यू। अगर मैं उसको खरीदता नहीं तो मेरी वैल्यू क्या थी, VA, pre merger market capitalisation of acquirer. तो यही तो वैल्यू मिली मुझे एक्विजिशन की वजह से। तो बस इसको इसी तरीके से निकालोगे। मान लो पोस्ट MERGER मेरी वैल्यू होगी 180, एक्विजिशन से पहले मेरी वैल्यू थी 100, यानी सामने वाले को खरीदने की वजह से टोटल वैल्यू में एडिशन हुआ मुझे 80 रुपीज़ का। मेरी वैल्यू एडिशन कितना हुआ, 80 रुपीज़ का। खत्म हो चुका है ये पॉइंट आपका।
आ जाइए financial feasibility of acquisition, next topic है आपका, बिल्कुल फालतू टॉपिक है। देखो सामने वाली कंपनी को एक्विजिशन करने पे फाइनेंशियल फिजिबिलिटी है क्या, यानी इसको आप अक्वायर करोगे तो उसमें आपको फाइनेंशियली सही है क्या, यानी उसको अक्वायर करने से आपको फ़ायदा होगा कि नुकसान होगा। इसको चेक करने के लिए तो हमने इतनी सब कैलकुलेशन करी थी, एकदम फालतू कैलकुलेशन है, फिर भी इंस्टीट्यूट करता है। इसमें क्या कर रहा है, इंस्टीट्यूट अकाउंटिंग वाला टॉपिक मिक्स करके कर रहा है, ये 25-30 साल पहले करता था। तो इंस्टीट्यूट की आदत है वही क्वेश्चन आज तक कॉपी पेस्ट करता आ रहा है, तो मॉड्यूल में इस वजह से ये मैं आपको करवा रहा हूँ एक क्वेश्चन की वजह से, वरना ये कोई काम का नहीं है, इसमें अकाउंटिंग वाले पॉइंट मिक्स कर देता है। बस एक बार देख लो, ज़्यादा दिमाग लगाना मत। देखो अब एक्विजिशन की फाइनेंशियल फिजिबिलिटी आपको देखनी है तो आपको इसमें क्या करना है, एनपीवी निकालनी है एक तरीके से। सामने वाली कंपनी को आप टारगेट कंपनी को अक्वायर करोगे, अपने अंदर मर्ज करोगे, अब ये मानेंगे उसे सेपरेट बिजनेस की तरह मैं रन करूंगा, तो रन करूंगा तो फ्यूचर में उससे मुझे कुछ कैश फ्लो मिलेंगे आफ्टर एक्विजिशन, तो उसका पीवी कर लो तो ये बताएगा कि सामने वाली कंपनी को खरीदने से मुझे बेनिफिट क्या मिलेगा। भाई सामने वाली कंपनी को खरीद के मैं उसे रन करूंगा अलग से, अलग से बिजनेस मेरी कंपनी के अंदर, तो फ्यूचर में कैश फ्लोज होंगे उनका, अगर आप पीवी कर लोगे आफ्टर एक्विजिशन तो आपको बेनिफिट मिल जाएगा। तो PV of cash inflows from target company after acquisition, ये मुझे बेनिफिट मिलेगा। माइनस जो मेरा खर्चा होगा सामने वाली कंपनी को खरीदने के लिए, भाई सामने वाली कंपनी को खरीदने पे क्या बेनिफिट माइनस उसको खरीदने के लिए क्या आउटफ्लो हुआ, ये तो मेरे लिए एनपीवी है कि फ़ायदा है खरीदने में या नुकसान है। Minus net outflow at beginning to acquire the target company, सामने वाली कंपनी को खरीदने के लिए जीरो टाइम पे एट बिगिनिंग मैंने कितना नेट आउटफ्लो किया, नेट आउटफ्लो कितना किया, ठीक है। जीरो टाइम पे किया तो वो पीवी करोगे सेम ही रहता है, इसलिए इसमें पीवी कुछ नहीं होता, ये आ जाएगा एनपीवी। सपोज उसको खरीदने पे पीवी ऑफ कैश इनफ्लो यानी बेनिफिट आया 100, उसको खरीदने के लिए जीरो टाइम पे नेट आउटफ्लो किया 80 रुपीज़ का, तो सर नेट बेनिफिट 20 रुपीज़ का नजर आ रहा है, तो फाइनेंशियल फीजिबल है, ठीक है। तो एनपीवी अगर पॉजिटिव हुई तो एक्विजिशन एडवांटेजियस है, और एनपीवी नेगेटिव हुई तो एक्विजिशन एडवांटेजियस नहीं है, बस सिंपल सी एडवाइस है। अब इसमें आपको एक पॉइंट ध्यान रखना है, सब इन्फॉर्मेशन होगी क्वेश्चन में, नेट आउटफ्लो एट बिगिनिंग कैसे निकालोगे, तो net outflow at beginning to acquire the target company के लिए ध्यान रखना कैसे निकालोगे, आप जो जो सामने वाली कंपनी को दे रहे हो ना वो सारी चीज़ें ले लेना। सबसे पहले इसमें सामने वाली कंपनी के शेयर होल्डर्स को मैं कंसिडरेशन दूंगा तो इक्विटी शेयर्स इशू करूंगा, अक्वायरर इक्विटी शेयर इशू करूंगा तो उसकी वैल्यू देखो, हमें वैल्यू चाहिए, क्या आउटफ्लो किया उसकी वैल्यू चाहिए ना, तो number of share issued into मेरे शेयर इशू कर रहा हूँ तो एमपीएस ऑफ ए, अमाउंट के टर्म्स में चाहिए ना आपको, तो number of share issued into MPS of A. Sir cash दिया होता तो कैश वाला अमाउंट ले लेते, ठीक है, कंसिडरेशन लेना। इसके अलावा क्या होता है ना, इसमें मैंने बोला इंस्टीट्यूट अकाउंटिंग मिक्स करता है, तो हम क्या करते हैं कई बार सामने वाली कंपनी को खरीदते हैं ना तो हम उसे पूरा अपना बनाना चाहते हैं, यानी उसमें कोई लाइबिलिटी वाले लोग दिख रहे हैं ना तो हमको कंपनी से बाहर करना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि इनकी शक्ल भी हमें ना दिखे, पूरा कंट्रोल मेरा ही रहे। तो मैंने उसके डिबेंचर, सामने वाली कंपनी में कोई डिबेंचर होल्डर्स आ रहे थे लाइबिलिटी में, मैंने बोला कि मैं जब इस कंपनी को खरीदूंगा तो इन डिबेंचर्स वालों को अपनी कंपनी के शेयर, अपनी कंपनी के डिबेंचर्स इशू करके दे दूंगा, तो वो भी ले लो, वो भी मेरी तरफ से डिबेंचर इशू के जा रहे हैं। तो डिबेंचर इशू में तो पैसा आता है ना, अरे भाई मैं उनको फ्री में डिबेंचर इशू कर रहा हूँ क्योंकि वो सामने वाली कंपनी में लाइबिलिटी में आ रहे थे, तो मेरी लाइबिलिटी आ गई ना, अब मेरी बुक्स में अभी डिवेंचर आ गए तो मेरे को पैसा देना पड़ेगा, तो ये भी मेरा आउटफ्लो है, ठीक है, यहाँ फ्री में। वरना तो फिर ये लॉजिक लगाते तो स्टार्टिंग से लगाना था कि सामने वाले को इक्विटी शेयर इशू कर रहे हो तो कंसिडरेशन आ रहा होगा, ठीक है, वो फ्री में दिया जा रहा है, उसके बदले कंपनी आ रही है ना। तो सामने वाली कंपनी में डिबेंचर होल्डर्स थे पहले से, तो उनको सेटल करने के लिए मैंने अपने डिबेंचर्स इशू करके दे दिए। इसके अलावा सामने वाली कंपनी में कोई करंट लाइबिलिटीज आ रही थी जिन्हें आप एक्सटर्नल लाइबिलिटीज बोल रहे हो, उनको भी मैं सेटल करना चाहता हूँ तो उनको सेटलमेंट अमाउंट दिया मैंने, बोला तुम भी निकलो, तो ये भी मेरी तरफ से आउटफ्लो हुआ प्लस, ये तीन आउटफ्लो हो गए। इसके अलावा इसमें से एक चीज़ माइनस होगी, क्या, सामने वाली कंपनी को जब खरीदते हैं ना तो उस कंपनी में मैंने देखा कुछ डेटर्स का अमाउंट आ रहा है, कुछ इन्वेंट्री का अमाउंट आ रहा है। मैंने खरीदते ही डेटर्स और इन्वेंट्री को बेच के उनका अमाउंट रियलाइज कर लिया, डेटर्स से पैसा मांग लिया, इन्वेंट्री को बेच के पैसा रियलाइज कर लिया। और सामने वाली कंपनी की बुक्स में कुछ कैश आ रहा था, उसकी बुक्स में जो कैश आ रहा था, तो सामने वाली कंपनी को खरीद के अपने अंदर मर्ज किया तो उसकी बुक्स का कैश अब मेरा ही हो गया ना, उसकी बुक्स का खुद का कैश की बात कर रहा हूँ मैं, वो तो मेरा ही हो गया ना। ये बिजनेस वैल्यूएशन के टाइम पे भी बताया था, वो तो आपका ही हो जाता है। तो सर ये अमाउंट आपको जीरो टाइम पे मिल भी गया, less amount realise from assets of target, debtors inventory को बेचने पे, और कैश आपको तुरंत मिल जाता है डायरेक्टली। तो इसी वजह से मैंने यहाँ पे नेट आउटफ्लो वर्डिंग लिखी, ठीक है, ये आउटफ्लो इसमें से ये माइनस करना, बस ये ध्यान रखना, फालतू सा टॉपिक था, कंप्लीट हो चुका है। अब आ जाइए चैप्टर में लास्ट पार्ट पे, part 5, other types of corporate restructuring. Corporate restructuring से चैप्टर स्टार्ट किया, मर्जर एंड एक्विजिशन वाला पार्ट पूरा अपन ने अच्छे से समझा, जिसपे पूरा चैप्टर मेन फोकस करता है। अब इसमें कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग के और भी अदर टाइप्स थे जो मैंने आपको बताए थे, Demerger या इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन, फाइनेंशियल रिस्ट्रक्चरिंग जिसे आप बोल रहे थे, स्टॉक स्प्लिट अप, फिर Bonus Issue और Equity Buyback. तो अब इन सब पार्ट को समझ लेते हैं, छोटे छोटे से हैं, इनमें कहीं कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, बस ध्यान से सुन लेना। सबसे पहले Demerger. Demerger का मीनिंग क्या है वो समझ लो। Demerger का मतलब पता है क्या है? कंपनी अपने आप में से कोई हिस्सा, अपना कोई पार्ट अलग करके किसी और कंपनी को बेच रही है, अपना कोई हिस्सा अलग करके किसी और कंपनी को बेच रही है। भाई मर्जर क्या होता था, मैं सामने वाली कंपनी को अक्वायर करके अपने अंदर मर्ज कर रहा था, किसी को खरीद के अपने अंदर इंक्लूड कर रहा था। Demerger यानी मर्जर वर्ड में ही डी लगाया ना, मर्जर वर्ड से ही बनाए, तो अपने से कुछ हिस्सा अलग करना है अब मुझे, ठीक है। Demerger में अब हमेशा ध्यान रखना, मैं अपनी पूरी कंपनी बेचने को Demerger नहीं बोलते कि मैं अपनी पूरी कंपनी बेच दूँ तो उसे Demerger बोलोगे, नहीं, मैं अपनी कंपनी का कुछ हिस्सा, कोई पार्ट, कोई डिवीजन अलग करके किसी और कंपनी को बेच दूँ तो उसे Demerger बोलते हैं। तो जो अलग कंपनी मैंने बनाई जिसको बेचा वो होगी रिजल्टिंग कंपनी, यानी एक तरीके से एक्वायरर, उसने मुझसे खरीदा है वो डिवीजन, और मैं हो जाऊंगा डीमर्ज कंपनी, यानी एक तरीके से उसके लिए टारगेट। बस ये ध्यान रखना आप लोग। एक एग्जाम्पल से मैं आपको बताता हूँ। ए लिमिटेड एक कंपनी है, लैपटॉप और मोबाइल दो बिजनेस कर रही है। अब इसका जो मैनेजमेंट है ना, वो लैपटॉप के बिजनेस में उसको मार्जिन दिखाई देता है तो उस पर फोकस करते हैं, वो मोबाइल डिवीजन में फोकस नहीं करते तो ग्रोथ नहीं आ पा रही। कंपनी को ग्रोथ बढ़ानी है तो कंपनी ने सोचा मोबाइल डिवीजन के लिए हम एक अलग कंपनी बना देते हैं मोबाइल लिमिटेड, और उसको मोबाइल डिवीजन ट्रांसफर कर देते हैं।
तो वो हो जाएगी रिजल्टिंग कंपनी एक तरीके से एक्वायरर, जो ए लिमिटेड से मोबाइल डिवीजन खरीद रही है। ए लिमिटेड हो गई डीमर्ज कंपनी, यानी उस तरीके से सोच रहे हैं मर्जर के तरीके से, तो ये टारगेट कंपनी हो गई एक तरीके से। बस ये पूरी कंपनी बिक नहीं रही है, ये ध्यान रखना। इस केस में हमेशा ध्यान रखना जो रिजल्टिंग कंपनी है ना, इक्विटी शेयर्स इशू करेगी to existing share holders of demerged company, ये हमेशा ध्यान रखना। Demerger में जनरली ऐसा ही होगा, क्यों होगा वो सुनना। देखो ए लिमिटेड एक कंपनी है जो लैपटॉप और मोबाइल दो डिवीज़न में काम करती है। मोबाइल डिवीज़न उठा के हमने एक मोबाइल लिमिटेड को दिया। इसके लिए हम खुद ही एक नई कंपनी बनाते हैं ताकि उसके अंदर नया मैनेजमेंट होगा, वो पूरे फोकस से काम करेगा, ग्रोथ होगी। तो अब मोबाइल लिमिटेड नई कंपनी बनी, उसको कुछ मिला तो उसके बदले कंसिडरेशन देगी। कंसिडरेशन कहते हैं इक्विटी शेयर इशू करके, तो कैश में भी तो दिया जा सकता है, इस केस में कैश हो ही नहीं सकता, रीजन बताऊंगा। तो मोबाइल लिमिटेड कंसिडरेशन किसको इशू करेगी, खरीद किससे रही है, ए लिमिटेड। तो ए लिमिटेड के शेयर होल्डर्स को ध्यान रखना, कंसिडरेशन किसको दिया जाता है, मालिक यानी शेयर होल्डर्स को दिया गया होगा। ए लिमिटेड के शेयर होल्डर्स को ये शेयर इशू करके देगी। समझ में आई ये बात? इस टाइप के Demerger को स्पिन ऑफ बोला जाता है। समझ में आ गया? अब ये इसके शेयर होल्डर्स को दे दिया तो अल्टीमेटली देखना ए लिमिटेड के शेयर होल्डर्स के बाद ए लिमिटेड का भी कंट्रोल है और ए लिमिटेड के शेयर होल्डर्स के बाद मोबाइल लिमिटेड का भी कंट्रोल है। यानी अल्टीमेटली पहले जो कंपनी मोबाइल डिवीजन को कंट्रोल करती थी, आगे वो वही कंपनी कंट्रोल करेगी, बस एक सेपरेट कंपनी के रूप में, और कुछ भी नहीं हो रहा, ये ध्यान रखना। सर Demerger ऐसे भी तो हो सकता है मार्केट में कोई दूसरी कंपनी हमारे पास से एक डिवीजन खरीद ले, बिल्कुल हो सकता है। मान लो ए लिमिटेड लैपटॉप और मोबाइल मेरे डिवीजन में काम करती थी, एक मार्केट में एप्पल कंपनी ऑलरेडी एग्जिस्ट है, उसने मेरा मोबाइल डिवीजन खरीद लिया, मैंने बेच दिया, यार मेरे से मोबाइल डिवीजन हैंडल नहीं हो रहा था, मैंने उस कंपनी को बेच दिया। तो एप्पल आईएनसी अब पैसा देगी किसको, share holders of A limited, तो एक डायरेक्टली कैश पे करेगी ऐसे केस में। भाई एप्पल आईएनसी अपना स्टेक थोड़ी ना, इक्विटी शेयर थोड़ी ना देगी, बोलेगी कैश लो रवाना हो, तुमसे डिवीजन खरीदे बस। तो हो सकता है कभी कभी इक्विटी शेयर भी दे दे, पर इक्विटी शेयर इतने देगी ताकि इसका कंट्रोल डाइल्यूट ना हो, यानी 5-10%। समझ में आई बात? तो ये वाला केस आपके सिलेबस में प्रैक्टिकल पार्ट के लिए यहाँ पे नहीं है, ये अकाउंटिंग वाले पार्ट में होता है, पर यहाँ पे इस सब्जेक्ट में सिलेबस में नहीं है प्रैक्टिकल पार्ट के लिए। आपके केस में ये वाला ही है जिसको आप स्पिन ऑफ बोलते हो। सामने वाली company share holders of demerged company को ही शेयर इशू करके देगी ताकि इनको ही कंट्रोल मिल जाए। इस वाले केस ऑफ Demerger को आप स्पिन ऑफ बोलते हो। क्या बोलते हो? Spin off. अगर इसने कैश पे कर दिया होता तो क्या होता, इन शेयर होल्डर्स का मोबाइल लिमिटेड में कोई कंट्रोल ही नहीं होता। फिर सर इनका कंट्रोल नहीं होता तो मोबाइल लिमिटेड तो एक अलग कंपनी है जिसको कोई और ही कंट्रोल कर रहा होगा फिर। समझ में आई बात? तो वो अपने को नहीं करना, ये हम ही खुद बना रहे हैं कंपनी। तो Demerger में इस चैप्टर में हमेशा ध्यान रखना, हम खुद अलग कंपनी बना रहे हैं, उसको डिवीजन दे रहे हैं, वो अपने शेयर होल्डर्स को शेयर इशू करके दे रहा है। इसके बाद Demerger का इफेक्ट क्या होगा ये ध्यान रखना, क्वेश्चन सॉल्व करने में काम में आएगा।
जो डीमर्ज कंपनी है उसने जो डिवीजन बेच दिया, यानी मोबाइल डिवीजन अपने केस में, तो उसकी असेट्स और लाइबिलिटीज हम ट्रांसफर कर देंगे मोबाइल लिमिटेड को। अरे भाई उसको दे देंगे ना असेट और लाइबिलिटीज, तो उसको देने के बाद यानी Demerger के बाद डीमर्ज कंपनी के अंदर असेट और लाइबिलिटीज किसकी बचेंगी, सिर्फ अनसोल्ड डिवीजन की, यानी लैपटॉप डिवीजन की। ध्यान रखना आप लोग, यानी Demerger के बाद आपको चेक करनी है डीमर्ज कंपनी में असेट और लाइबिलिटी, तो केवल लैपटॉप वाले की बचेंगी और मोबाइल लिमिटेड में मोबाइल वाले की बचेंगी। इसके बाद number of equity shares outstanding in demerged company will remain same after demerger. Demerger के बाद डीमर्ज कंपनी में number of equity share outstanding बिल्कुल सेम रहेंगे जो Demerger से पहले थे। ये क्यों लिखवा रहे हो सर, इसमें सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स गलती करते हैं, समझना इसको एग्जाम्पल से। देखो एक डीमर्ज कंपनी है ए लिमिटेड और इसके नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग 1000 थे Demerger से पहले, मार्केट में शेयर इशू कर रखे थे। इसने अपना मोबाइल डिवीजन उठा के किस कंपनी को दे दिया, मोबाइल लिमिटेड रिजल्टिंग कंपनी। ठीक है, ये बात हुई है। तो अभी तक तो कोई नंबर ऑफ शेयर्स में कोई चेंज नहीं होना चाहिए, 1000 है। अब Demerger के बाद क्या हुआ ना, ये मोबाइल लिमिटेड मार्केट में शेयर इशू करेगी, किसको इशू करेगी, share holders of A limited को। सपोज इसने 200 शेयर्स इशू करे, तो सर ये नंबर ऑफ आउटस्टैंडिंग शेयर्स किसके हैं, मोबाइल लिमिटेड के हैं, क्योंकि मोबाइल लिमिटेड ने शेयर इशू करे हैं। कुछ लोग पता है क्या करते हैं, पता नहीं क्या सोच रखते हैं, वो यहाँ पे इसके शेयर बढ़ा देते हैं। वो बोलते हैं sir number of outstanding share demerged company के 1200 हो गए, वो MERGER दिमाग में चलता रहता है ना। अरे इसके शेयर क्यों बढ़ेंगे, इसने कोई थोड़ी शेयर इशू करे हैं, शेयर तो मोबाइल लिमिटेड इशू करिए, तो बस इसके शेयर कैपिटल में आएंगे, इसके आउटस्टैंडिंग शेयर, इसके तो कभी बढ़ ही नहीं सकते, इसके में तो कभी चेंज आएगा ही नहीं, वही रहेंगे, Demerger से कोई इंपैक्ट नहीं आएगा। कुछ लोग सोचते हैं 200 शेयर इसके शेयर होल्डर को मिले हैं तो इसके शेयर बढ़ गए, अरे इसके शेयर होल्डर को मिले हैं तो इसके शेयर होल्डर का दो जगह इन्वेस्टमेंट है, शेयर होल्डर का ए लिमिटेड में 1000 शेयर्स में इन्वेस्टमेंट है और share holders of A limited का मोबाइल लिमिटेड के 200 शेयर में इन्वेस्टमेंट है। तो share holders of A limited का 1200 शेयर में इन्वेस्टमेंट है, ना कि इस कंपनी के 1200 शेयर्स है। और अगर आप ये भी सोचते हो कि मान लो डीमर्ज कंपनी को शेयर्स इशू हो रहे हैं तो भी कुछ नहीं हो सकता, पहली बात तो वो होता ही नहीं है, तो भी इसकी शेयर कैपिटल थोड़ी बढ़ेगी, इसको शेयर इशू होंगे तो इसके लिए इन्वेस्टमेंट होगा, ना कि इसकी share capital. Share capital investment at least इसमें तो फर्क मालूम होना चाहिए। ठीक है, तो ये पॉइंट आपको क्लियर किया है मैंने। इसी के साथ ये टॉपिक कंप्लीट। क्वेश्चन से एक बार और लिंक करवा दूंगा चाहिए। अब आ जाइए नेक्स्ट टॉपिक, रिकंस्ट्रक्शन या फाइनेंशियल रिस्ट्रक्चरिंग। रिकंस्ट्रक्शन या फाइनेंशियल रिस्ट्रक्चरिंग का क्या मतलब है? Internal Reconstruction, इंटरमीडिएट में आपने अकाउंटिंग पढ़ी होगी इसकी। कंपनी एकदम बर्बाद हो चुकी है, बिल्कुल बर्बादी की कगार पे है, कभी भी बंद हो सकती है। क्यों? क्योंकि कंपनी में भयंकर लॉसेज हो रखे हैं, कंपनी की बैलेंस शीट में भयंकर लॉसेज आ रहे हैं। ठीक है, P&L का डेबिट बैलेंस दिख रहा है या तो असेट साइड में या रिजर्व्स नेगेटिव दिख रहे हैं। आजकल रिजर्व्स में नेगेटिव करके दिखाते हैं, पर इंस्टीट्यूट कभी कभी ऐसी बैलेंस शीट देगा जिसमें P&L का डेबिट बैलेंस असेट साइड में दिखेगा, यानी वो लॉस इन P&L दे रखा है, क्योंकि इंस्टीट्यूट पुराने जमाने में जीता है, तो ये पॉसिबल है, घबराना नहीं है आप लोगों को। तो यानी सर कंपनी बर्बाद है, कभी भी बंद हो सकती है। तो सर कंपनी को अगर अब रिवाइव करना है तो उसको इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा, फाइनेंशियल रिस्ट्रक्चरिंग करनी पड़ेगी, जिसका पूरा तरीका आपने सीखा हुआ, अकाउंटिंग करी हुई है।
अब यहाँ पे भी वही करना है कि सर अकाउंटिंग नहीं करनी, लेकिन तरीका वही लगेगा। आप इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन के लिए जो कैलकुलेशंस करते थे वही करोगे, क्योंकि आपको ये देखना है कि हम इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन का एक प्लान बना रहे हैं कि इस इस तरीके से करेंगे, तो उसमें इफेक्ट क्या आएगा, तो वो इफेक्ट हम चेक करेंगे, यानी क्या इफेक्ट आएगा। अभी ट्रांजेक्शन हुआ नहीं, पर कैलकुलेशन करने का तरीका तो वही होगा ना, बस अकाउंटिंग नहीं होगी। देखो इसको कैलकुलेट करने के लिए calculate impact of financial restructuring, आपको फाइनेंशियल रिस्ट्रक्चरिंग का इम्पैक्ट क्या होगा वो कैलकुलेट करना है, तो आपको 3 स्टेप्स में वर्किंग करनी है। आप कैसे करोगे उसके लिए फाइनेंशियल रिस्ट्रक्चरिंग करी कैसे जाती है वो समझ लो आप पहले। देखो फाइनेंशियल रिस्ट्रक्चरिंग होगी कैसे, मान लीजिए ये लिमिटेड एक कंपनी है जो बर्बाद चल रही है, तो ये कभी भी बंद हो सकती है। बंद हो सकती है तो क्या होगा, सब बंद होने का मतलब है कंपनी के पास लॉसेज रहेंगे, तो जाके एप्लीकेशन लगेगी कोर्ट में कि मुझे भाई मुझे इंसॉल्वेंट डिक्लेयर कर दो, बैंकरप्ट डिक्लेयर कर दो। तो कंपनी बैंकरप्ट डिक्लेयर हो गई, इंसॉल्वेंट हो गई, तो कंपनी के जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं सबका पैसा डूब जाएगा, चाहे शेयर होल्डर्स हों, चाहे डिबेंचर होल्डर्स हों, चाहे अदर क्रेडिटर्स वगैरह हों, चाहे प्रेफरेंस शेयर होल्डर हो, सबका पैसा डूब जाएगा, सबका पैसा डूब जाएगा, एक रुपया भी नहीं मिलेगा। भाई कंपनी तो बोलेगी इंसॉल्वेंट बैंकरप्ट, अब कहाँ से पैसा दूँ, उनकी कोई लाइबिलिटी नहीं है अब कंपनी की, कंपनी बस जाएगी अब आराम से। तो कंपनी अब बर्बाद होने की कगार पे है, क्योंकि बैलेंस शीट में लॉसेज आ रहे हैं। रिवाइव करने के लिए कंपनी को पैसे की जरूरत है, क्योंकि अब कंपनी के बाद नया पैसा आएगा वो बिजनेस में लगाएगी और उसके बाद बिजनेस हो सकता है रिवाइव करे। तो नया पैसा या तो कंपनी को लोन लेना पड़ेगा या नए इक्विटी शेयर्स को शेयर इशू करने पड़ेंगे। अब कंपनी की बैलेंस शीट है ना, उसको देख के कोई भी लोग पैसा नहीं देना चाहता, क्योंकि बैलेंस शीट में दिख रहे हैं भयंकर लॉसेज, नेगेटिव रिजर्व्स। ठीक है, बैलेंस शीट कंपनी की पोजीशन को रिफ्लेक्ट करती है, कंपनी की छवि को रिफ्लेक्ट करती है कि कंपनी कैसी है। बैलेंस शीट खराब है तो कंपनी खराब है। तो कंपनी को अपनी छवि सुधारनी है, यानी बैलेंस शीट सुधारनी है, यानी बैलेंस शीट में जो लॉसेज है ना वो गायब करने हैं, नेगेटिव रिजर्व्स को पॉजिटिव रिजर्व में कन्वर्ट करना है। सर कैसे करें, फर्जीवाड़ा कर लो सर, एडजस्टमेंट कर दो कुछ भी। सर फर्जीवाड़ा करके नहीं, सही तरीके से। फर्जीवाड़े में तो एग्जिस्टिंग स्टेक होल्डर का भी नुकसान है और फ्यूचर वाले स्टेक होल्डर का भी नुकसान है। तो सर उसको सही करने का तरीका क्या है, कंपनी क्या करेगी सही तरीके से, कंपनी अपने एग्जिस्टिंग स्टेक होल्डर्स के पास जाएगी, यानी equity share holders, preference holder, debenture holder, creditor, ये सब लोगों के पास। भाई इन लोगों को ही तो कंपनी से सबसे ज़्यादा मतलब होगा, क्योंकि इन लोगों का पैसा कंपनी में फंसा हुआ है। कंपनी इन लोगों को पता है क्या बोलेगी कि तुम मेरे से जितना जितना पैसा मांगते हो ना उसमें थोड़ी थोड़ी कटौती कर लो, उसमें थोड़ा सेक्रीफाइस कर दो। ये लोग गालियाँ देने लगेंगे, हम क्यों करें ऐसा। मान लो इक्विटी शेयर्स का बुक्स में पैसा आ रहा है 100 रुपीज़ की कैपिटल, यानी एक तरीके से वो 100 रुपीज़ मांगते हैं। ऐसे डिबेंचर होल्डर्स का पैसा आ रहा है, मान लो डिबेंचर की लाइबिलिटी 500 यानी 500 मांगते हैं। ऐसे क्रेडिटर का पैसा आ रहा है मान लो 1000 यानी वो 1000 रुपीज़ मांगते हैं। मैंने इक्विटी वालों को बोला यार तुम 100 मांगते हो ना, उसको 60 कर लो, 40 रुपीज़ माफ़ कर दो। डिबेंचर्स वालों को बोला कि 500 मांगते हो ना, 250 माफ़ कर दो, 250 रहने दो, हाफ माफ़ कर दो। क्रेडिटर्स वालों को बोला कि तुम 1000 रुपीज़ मांगते हो ना मुझसे, तो 200 ही रहने दो, 800 माफ़ कर दो। सारे लोग गालियाँ देने लग गए, बोले ऐसे क्यों माफ़ कर दिया, हमारा पूरा पैसे का हक है, दो हमें। कंपनी ने बोला सुन लो मेरी बात, अगर माफ़ कर दोगे ना भलाई में रहोगे। ये बोले कैसे?
बोले कि अगर माफ़ नहीं किया तो कंपनी बर्बाद होगी, क्योंकि कोई और लोन पैसा देगा नहीं, बर्बाद होगी तो इंसॉल्वेंट बैंकरप्ट डिक्लेयर होते ही तुम्हें एक रुपया भी नहीं मिलेगा। और अभी मैं क्या बोल रहा हूँ, इतना इतना पैसा माफ़ कर दो। इक्विटी वालों को क्या बोल रहा हूँ, 100 की जगह 60 रुपीज़ मांग लो, 40 रुपीज़ तुम माफ़ कर दो, कैपिटल 40 से कम करवा लो। डिबेंचर वालों को बोल रहा हूँ 500 की जगह 250 की लाइबिलिटी बनवा दो। क्रेडिटर वालों को बोल रहा हूँ 1000 की जगह 200 की लाइबिलिटी बनवा दो। यानी कुछ कुछ पैसा मैं माफ़ करवा रहा हूँ तुम्हारा। यानी फिर भी तुम्हें अगर कंपनी, इससे क्या हो जाएगी, कंपनी की छवि सुधर जाएगी अगर तुमने पैसा माफ़ करा दो। और फिर मैं नया पैसा लेके बिजनेस में रिवाइव करने की कोशिश करूँगा, बिजनेस रिवाइव हो गया तो तुम लोगों को जो पैसा बचा उतना मिलने की तो गारंटी होगी, वरना कुछ भी नहीं मिलेगा। ये लोग आपस में डिस्कशन करेंगे, बोलेंगे बात तो सही है, पूरा पैसा डूबे इससे थोड़ा ही डूब जाए, तो ये लोग आपस में थोड़ा थोड़ा सेक्रीफाइस करेंगे। ठीक है, सबको सेक्रीफाइस करना पड़ता है, सबको करना पड़ेगा, तो सब लोग थोड़ा थोड़ा सेक्रीफाइस करेंगे। अब देखो एक बार बैलेंस शीट से समझो, बैलेंस शीट आप हॉरिजॉन्टल वाले से समझोगे, एग्जाम में बैलेंस शीट बनाने का क्वेश्चन आ भी जाए तो कोई सब्जेक्ट में आता नहीं है, पर आ भी जाए ना, कभी गलती से पूछ लेता है इंस्टीट्यूट, तो वर्टिकल हॉरिजॉन्टल जैसा कुछ फिक्स नहीं है, इंस्टीट्यूट ज़्यादातर बनाएगा ही हॉरिजॉन्टल। कुछ भी बनाओ, ये अकाउंटिंग सब्जेक्ट नहीं है, जो फॉर्मेट फॉलो करना है करो, कोई फॉर्मेट के मार्क्स ही नहीं होते, सिर्फ कैलकुलेशन के होंगे यहाँ पे। तो इससे समझना एक बार, इक्विटी प्रेफरेंस डिबेंचर क्रेडिटर, इनका पैसा सेक्रीफाइस करने का मतलब है कि हम इनका बैलेंस कम करवाने की बात कर रहे हैं। तो सर यानी बैलेंस शीट फिर हमारी मैच कैसे होगी? अरे सर लाइबिलिटी में से अगर पैसा कम होगा तो यानी लाइबिलिटीज ये सब डेबिट होंगे ना, equity share capital debit, preference share capital debit, debenture debit, creditor debit. आपने अकाउंटिंग पास करना सीखा होगा इंटर में, ये सब डेबिट करेंगे, लाइबिलिटी कम होगी तो सर लाइबिलिटी साइड में कम पैसा होगा, यानी आप क्या कर रहे हो एक तरीके से लाइबिलिटी का पैसा कम करके रिजर्व बढ़ा रहे हो कंपनी के रिजर्व बढ़ा रहे हो, तो सर जिससे कि नेगेटिव रिजर्व ढक जाए, यानी यही तो कंपनी के लिए बेनिफिट है। लाइबिलिटी वाले कम पैसा मांगेंगे तो आप उतने से रिजर्व बढ़ा दो कंपनी के, 2 रिजर्व कर दोगे आप, 2 कैपिटल रिजर्व कर दोगे, तो कंपनी को बेनिफिट क्या होगा? सबसे पहले वो निकालो रिकंस्ट्रक्शन से बेनिफिट कैसे आता है, सबसे पैसा कम करवा लो लाइबिलिटी वालों से। इक्विटी शेयर कैपिटल का रिडक्शन, सर 100 वालों को 60 कराया तो 40 रुपीज़ का रिडक्शन। आप सर ये टोटल अमाउंट लेना, इस रिडक्शन को आपको नॉर्मल तरीके से करना है। कुछ लोग इस रिडक्शन को समझ लेते हैं कि शेयर की वैल्यू में स्प्लिट अप करना है, जो आगे मैं टॉपिक पढ़ाऊंगा, वो नहीं है, उनकी वैल्यू में ही डायरेक्टली पैसा कम कर रहे हैं, उनका पैसा ही कम करवा रहे हैं, उनके शेयर स्प्लिट अप नहीं कर रहे, उनका पैसा कम करवा रहे हैं। ऐसे प्रेफरेंस शेयर कैपिटल का पैसा कुछ कम करवाया वो, प्लस डेट वालों को हमने कोई क्लेम्स, उनके जो क्लेम थे उनको वेवर करवाया या फॉरगो करवाया, यानी माफ़ी करवाई क्लेम्स में, यानी डिबेंचर्स या interest accrued on debenture, debenture का कोई इंटरेस्ट लाइबिलिटी अक्रू हो गई थी जो अब तक पे नहीं करी तो लाइबिलिटी में आ रही होगी। डिबेंचर वालों ने बोला देखो प्रिंसिपल में तो कुछ माफ़ी नहीं करेंगे, पर जो इंटरेस्ट अक्रूड है ना वो चलो माफ़ किया, तो वो हम यहाँ ले लेंगे। ट्रेड क्रेडिटर्स उन्होंने कुछ माफ़ी करी तो वो ले ली। इसके अलावा plus appreciation in value of asset, जब हम लाइबिलिटी साइड में कुछ कमी कर रहे हैं तो हमें फ़ायदा होता है, ऐसे असेट साइड में कुछ वैल्यू बढ़ा सके तो वो देख लो। तो सर असेट साइड में वैल्यू कैसे बढ़ा सकते हैं आप? फिक्स असेट का रिवैल्यूएशन कर दो, अगर नहीं कर रखा तो फिक्स असेट का रिवैल्यूएशन कर लो। मान लो कोई असेट की मार्केट वैल्यू ज़्यादा और बुक्स में कम है तो सर अपवर्ड रिवैल्यूएशन हो रहा है, कर लो। मान लो 100 रुपीज़ की बुक वैल्यू है मार्केट में 150 वैल्यू है तो सर 50 रुपीज़ की वैल्यू बढ़ रही है ना फिक्स असेट की, तो फायदा है, तो appreciation in value of asset upward revaluation, ये भी कंसिडर कर लेना। ये आ जाएगा benefit from reconstruction. Step 2 में देखो इस बेनिफिट को अब हम यूटिलाइज करेंगे। कहाँ यूटिलाइज करेंगे सर? हमारी कोई फिक्टिशियस असेट बैलेंस शीट में आ रही है तो उसे राइट ऑफ करो सबसे पहले। Preliminary expense, cost of issue of debenture etcetera आजकल नहीं होती, आजकल ये डायरेक्टली P&L में जाती हैं, पर पहले वाले क्वेश्चंस में इंस्टीट्यूट कॉपी पेस्ट करता आ रहा है तो मिल सकती है असेट साइड में। असेट साइड में ये सब दिख जाए तो समझ जाना फिक्टिशियस असेट है, पहले इन्हें राइट ऑफ करोगे। इनका डेबिट बैलेंस होगा, राइट ऑफ करने के लिए क्रेडिट। भाई इनको आपने डेबिट किया होगा, ये बेनिफिट डेबिट हो गया, और उस बेनिफिट को डेबिट किया तो ये आपका उस बेनिफिट को काम में कैसे लोगे, इनको क्रेडिट करके, तो इनका बैलेंस डेबिट होता है, खत्म करने के लिए क्रेडिट। ऐसे ही P&L का डेबिट बैलेंस यानी लॉस पड़ा है या फिर रिजर्व में नेगेटिव है यानी उनका डेबिट बैलेंस है तो खत्म करने के लिए क्रेडिट, यानी इसको राइट ऑफ कर दो। इसके अलावा आप देखो क्या होता है, जब कंपनी बर्बाद हो रही होती है ना तो उसको और भी नुकसान होते हैं। आपने सुना होगा गरीबी में आटा गीला होता है, कहावत है। तो ऐसे जब कंपनी बर्बाद हो रही होती है तो उसके डेटर सोचते हैं, जिनसे कंपनी को पैसा मांगना था वो सोचते हैं कंपनी बर्बाद है, इसको मैं भी पैसा खा जाता हूँ इसका। तो मुझे लग रहा है मेरा एक डेटर है 100 रुपीज़ का, वो 20 रुपीज़ नहीं पे करने वाला, तो सर उसका प्रोविज़न बनाना है ना, वो भी इस बेनिफिट से बना लो, provision for bad debt to provision for bad debt. इसके अलावा जब आप रिवैल्यूएशन कर रहे हो तो हर असेट का करना पड़ेगा, तो अपवर्ड किया, मान लो किसी असेट का रिवैल्यूएशन करने में डाउनवर्ड रिवैल्यूएशन हो रहा है, राइट डाउन हो रहा है, पता चला 100 रुपीज़ की असेट थी बुक वैल्यू में और उसकी मार्केट वैल्यू है 70, यानी 30 रुपीज़ का राइट डाउन, तो सर वो भी फिर आपका खर्चा है। असेट कम करना है तो क्रेडिट, वही यहाँ पे आप ऐड कर लो, ये टोटल आपने बेनिफिट का अमाउंट यूटिलाइज कर लिया। इसके बाद स्टेप 3 में कैपिटल रिजर्व, टोटल बेनिफिट कितना मिला स्टेप 1 माइनस यूटिलाइज कितना किया, ये अमाउंट आपका रिजर्व का बच गया। फॉर एग्जाम्पल 100 रुपीज़ का अपन ने बेनिफिट किया इनका रिड्यूस करवा के, और यहाँ पे अपन ने 800 रुपीज़ यूटिलाइज कर लिया, तो सर 200 का कैपिटल रिजर्व और बच गया, तो बस ये रिजर्व दिखा देंगे। सर नहीं बचा तो 100 था, 100 यूटिलाइज हो गया, खत्म, ठीक है, कुछ रिजर्व नहीं बचा। सर नेगेटिव हो सकता है क्या, 100 बेनिफिट और 1100 यूटिलाइज कर लिया, पॉसिबल ही नहीं है। बेनिफिट कम कमाया यूटिलाइज ज़्यादा, पर वो पॉसिबल कैसे हो सकता है? अकाउंटिंग में आपने डेबिट किया बेनिफिट्स को, इन सबको क्रेडिट किया, तो नेगेटिव कैपिटल रिजर्व डेबिट का दिखाई देगा। यानी सर 100 का बेनिफिट किया, 1100 का यूटिलाइज करना था, यानी 100 का रिजर्व अभी भी नेगेटिव है हमारा, ठीक है। तो उस केस में इस तरीके से आ जाएगा। तो आप ये स्टेप्स फॉलो करो। इसी के साथ ये टॉपिक भी आपका कंप्लीट है, एकदम फर्जी फालतू सा टॉपिक है। अब आ जाइए next stock split up. Next तरीका आपका other types of corporate restructuring. ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कंपनी अपने number of equity share outstanding तो क्या करती है, number of equity share outstanding बढ़ाती है और face value per share decrease करती है, ताकि उसकी total amount of share capital after split up same रह जाए। देखो कंपनी क्या कर रही है, ध्यान से सुनना, एक आध क्वेश्चन में आता है ये पॉइंट। स्टॉक स्प्लिट अप में कंपनी अपने number of equity shares increase करना चाह रही है तो face value per share decrease कर रही है और amount of share capital same maintain करना चाह रही है। तो इसमें देखो तीन चीज़ें हैं, नंबर ऑफ शेयर तो increase, face value per share decrease और amount of share capital same, यानी तीन सिनेरियो तीन चीज़ों के लिए। क्या हो रहा है सुनना, मान लीजिए कंपनी के पास जो कंपनी की शेयर है ना उसकी मार्केट में बहुत ज़्यादा वैल्यू हो चुकी है। मान लो एक शेयर उसका रुपीज़ 1 लाख का हो चुका है कंपनी का। तो ऐसे केसेस में जब कंपनी की शेयर की वैल्यू ज़्यादा हो जाती है ना तो कई बार कंपनी अपने शेयर को टुकड़ों में बांट देती है कि भाई बहुत बड़ी वैल्यू का शेयर हो गया। तो कंपनी इस शेयर को 5 पीसेज में बांटना चाह रही है, इस शेयर के 5 टुकड़े कर रही है। तो एक शेयर क्या हो जाएगा, लगभग 20-20 थाउजेंड रुपीज़ का हो जाएगा। तो बस इसे ही बोलते हैं स्टॉक स्प्लिट अप। तो कंपनी को जब अपने शेयर को टुकड़ों में बांटना है ना, टुकड़ों में बांटना है तो उसको face value per share decrease करनी है। तो सर मार्केट प्राइस कैसे इफेक्ट होगी? देखो face value per share decrease करोगे ना तो मार्केट प्राइस पे ऑटोमेटिकली इंपैक्ट आ जाएगा। मार्केट प्राइस डिमांड सप्लाई से आती है, पर जब फेस वैल्यू गिरेगी ना तो मार्केट प्राइस में डिमांड सप्लाई भी इस अकॉर्डिंग होगी कि वो ऑटोमेटिकली इंपैक्ट आ जाता है। तो 1 लाख रुपए का जो शेयर था उसको 5 टुकड़ों में बांटा तो इनकी वैल्यू मार्केट वैल्यू वही रहेगी सेम, ठीक है, कैपिटल की वैल्यू भी वही रहेगी। सिर्फ हमें बस नंबर ऑफ शेयर्स क्या है बढ़ाने हैं, face value per share decrease करनी है। आपको एक एग्जांपल दिया था, मान लीजिए एक केक है 500 ग्राम का, उसको 5 टुकड़ों में बांटा 100 100 ग्राम, तो टुकड़े ज़्यादा कर दिए, उनको जोड़ोगे तो अल्टीमेट जो वेट है वो तो 500 ग्राम ही है बस, और कुछ फर्क नहीं पड़ा। तो देखो मान लो एग्जिस्टिंग कंपनी का जो एक शेयर है उसकी फेस वैल्यू रुपीज़ 100 है, कंपनी नई फेस वैल्यू शेयर की 20 रुपीज़ करना चाहती है क्योंकि उसको शेयर की जो वैल्यू है वो गिरानी होगी, तो शेयर की फेस वैल्यू नई 20 रुपीज़ करना चाहती है शेयर को। तो existing share capital suppose company की 1 लाख रुपीज़ है, तो एग्जिस्टिंग नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, 1 लाख के शेयर्स, 100 रुपीज़ की फेस वैल्यू, यानी एग्जिस्टिंग 1000 शेयर्स हैं कंपनी के। तो यानी आप बताओ नई शेयर कैपिटल क्या होगी, आप बोलोगे सर 1000 शेयर्स 20 की फेस वैल्यू यानी 20,000, तो बैलेंस शीट ही मैच नहीं होगी। हम शेयर कैपिटल कम नहीं करना चाह रहे, हम नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ाना चाह रहे हैं और face value per share decrease करना चाह रहे हैं, स्टॉक को स्प्लिट करना चाह रहे हैं, टुकड़ों में बांटना चाह रहे हैं, शेयर कैपिटल सेम रखनी है ताकि बैलेंस शीट मेंटेन रहे, बैलेंस शीट सेम रहे। तो उसके लिए क्या करना है सर, तो आप सोचो आपको क्या करना है, शेयर कैपिटल सेम मेंटेन करनी है। शेयर कैपिटल आती कैसी है, number of share into face value. आपको पता करना है कि स्प्लिट अप के बाद हमें नंबर ऑफ शेयर्स कितने रखने हैं कंपनी में। तो शेयर कैपिटल आपको मालूम है एग्जिस्टिंग सेम वही 1 लाख, ये मल्टीप्लाई में फेस वैल्यू डिवाइड में चला जाएगा, डिवाइड बाय नई फेस वैल्यू क्या है 20, यही तो मेंटेन करनी है। तो सर 1 लाख की कैपिटल हमारी फ्यूचर होनी चाहिए वही सेम वाली जो आज है, फ्यूचर में भी वही चाहिए। और एक शेयर की फेस वैल्यू फ्यूचर में 20 होगी तो नंबर ऑफ शेयर्स फ्यूचर में कितने होने चाहिए, 5000। यानी सर जिसके पास 1 शेयर होगा ना उसे 5 शेयर में कन्वर्ट करना है मुझे, स्प्लिट उसको 5 शेयर में तोड़ना है, यानी number of shares outstanding after split up कितने हो जाएंगे 5000। ये ध्यान रखना बस। तो number of equity share outstanding after split up कैसे आता है, existing amount of share capital divide by new face value per share after split up. बस ये ध्यान रखना, लॉजिकली बता दिया, ज़्यादा काम का होता नहीं है।
अब देखिए next, bonus issue. Other types of corporate restructuring में Bonus Issue. Bonus Issue का मतलब क्या है? एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कंपनी अपने एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को शेयर इशू कर रही है without consideration by capitalisation of reserve. मैं अपने एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को फ्री शेयर्स दे रहा हूँ, अपने रिजर्व्स कैपिटलाइज करके उनसे कोई पैसा नहीं ले रहा। भाई हो सकता है मेरी तिजोरी यानी रिजर्व्स में बहुत सारा पैसा पड़ा है, एक दिन मेरा मन किया यार इस पैसे को निकाल के शेयर्स में कन्वर्ट करके एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को दे देता हूँ, वो भी खुश हो जाएंगे, तिजोरी में ही पड़ा है ये पैसा, तो ये फ्री में दिया जाता है। क्यों? क्योंकि रिजर्व पे हक शेयर होल्डर्स का ही तो होता है, रिजर्व पे हक शेयर होल्डर्स का ही होता है। बेसिक्स ऑफ AFM से बता रहा हूँ कि इक्विटी शेयर होल्डर्स का हक होता है रिजर्व पे पूरा का पूरा, हर कैलकुलेशन में साथ में लेते हैं। भाई मालिक का हक ही तो होगा तिजोरी पर, तो मालिक को मालिक का पैसा ही दिया जा रहा है, बस शेयर्स के फॉर्म में कन्वर्ट करके, तो पैसा थोड़ी मांगोगे। इसलिए एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को जब बोनस शेयर इशू करे जाता है रिजर्व्स को कैपिटलाइज करके, तो कोई पैसा नहीं लिया जाता, फ्री के शेयर्स होते हैं ये। आपको एक एग्जाम्पल दिया था, मान लीजिए आपके घर पे मम्मी का बर्थडे है, आपने पापा से 20,000 रुपीज़ मांगे, बोले कि मम्मी को गिफ्ट ला के दूंगा, तो 20,000 रुपीज़ आपने पापा से लिए, मोबाइल फ़ोन खरीदा और मम्मी को गिफ्ट दिया बर्थडे पे। तो आपने पैसा जो था 20,000 वो मम्मी पापा का ही था, उनसे लिया, उसको मोबाइल फ़ोन में कन्वर्ट करके उन्हीं को गिफ्ट में दे दिया। तो पैसा उन्हीं का था, बस उनको दे दिया, तो उनको खुशी मिलती है कि हमारे बेटे ने इतना सोचा। तो ऐसे इक्विटी शेयर होल्डर खुश हो जाएंगे कि हमारे लिए कंपनी ने इतना सोचा, जबकि पैसा तो उन्हीं का था, उन्हीं को बस रिजर्व्स में से पैसा निकाल के कन्वर्ट कर दिया शेयर्स में, और कुछ भी नहीं है। तो बोनस का आपको कैसे दिया जाता है, एग्जाम्पल क्वेश्चन में दे दिया बोनस रेशियो 1:4। इसका मतलब क्या है, हर 4 शेयर के बदले आप 1 बोनस शेयर फ्री में इशू करने वाले हो, हर 4 एग्जिस्टिंग शेयर्स के बदले 1 बोनस शेयर दिया जाने वाला है। तो बोनस की वजह से क्या इंपैक्ट आता है, क्या इफेक्ट आता है, इसका क्वेश्चन आपके पास एग्जाम में आते हैं, वो अब आप ध्यान से समझिएगा। देखिए बोनस की वजह से number of outstanding shares after bonus increase हो जाते हैं। मतलब मैं ये जो इंपैक्ट बताने वाला हूँ ना, अगर आपको मैं नहीं बताऊँ तो भी आपके दिमाग में आने चाहिए, इतने बेसिक पॉइंट है। बोनस की वजह से number of outstanding share company के इंक्रीज होंगे कि नहीं होंगे? बिल्कुल होंगे। Number of equity share outstanding after bonus क्या हो जाएंगे? Number of equity share outstanding before bonus क्या आते हैं? Plus bonus shares. Example से समझो, एक कंपनी है जिसने मार्केट में 1000 शेयर्स इशू करे हुए हैं, ठीक है, बोनस रेशियो है 1:4, यानी 4 के बदले 1, यानी 1000 इंटू 1/4, यानी 250 बोनस शेयर्स इशू करे। यानी आफ्टर बोनस बताओ कंपनी में कितने नंबर ऑफ शेयर इशूड होंगे? 1000 पहले थे, 250 यानी 1250। मतलब इसे सोचना ही क्या है, ये चीज़ मैंने नोट्स में लिखी और क्वेश्चन में काम में आती है, और स्टूडेंट इस टॉपिक के क्वेश्चन को टफ क्वेश्चन समझते हैं, इतना आसान टॉपिक है ये। इसके बाद देखिए शेयर कैपिटल का जो अमाउंट है Bonus Issue के बाद वो भी इंक्रीज हो जाता है। कैसे? Amount of share capital after bonus क्या होगा? Number of equity share outstanding after bonus बढ़ जाते हैं, वो ले लो, multiply by face value per share. भाई पहले शेयर 1000 थे, एक शेयर की सपोज 100 फेस वैल्यू थी तो कैपिटल कितनी थी? 1 लाख। अब कंपनी के टोटल कितने शेयर्स हो गए? 1250। शेयर की फेस वैल्यू वही 100 है, तो शेयर कैपिटल कितनी होगी? 1,25,000। तो शेयर कैपिटल का अमाउंट भी बढ़ जाता है बोनस के बाद, ये ध्यान रखना आप लोग, ठीक है। कितना अमाउंट बढ़ता है? जितने बोनस शेयर्स होते हैं ना, मल्टीप्लाई बाय फेस वैल्यू, यानी 250 इंटू 100 25,000, उतना ही बढ़ता है।
इसके बाद amount of reserves will decrease after bonus issue. Bonus issue के बाद जो रिजर्व्स का अमाउंट है ना कंपनी का, वो डिक्रीज हो जाता है, क्योंकि Bonus Issue रिजर्व में से ही तो दिया गया है, रिजर्व में से पैसा निकाल के बोनस शेयर्स में कन्वर्ट किया गया है। अभी बताया था मैंने आपको कैसे आएगा ये amount of reserve after bonus। आपको कंपनी के रिजर्व का पैसा पता करना है, तो रिजर्व्स का अमाउंट बिफोर बोनस क्या था, minus bonus shares into face value per share. Sir याद रखना पड़ेगा, याद कुछ नहीं रखना, लॉजिकल है। सुनो, आपने अकाउंटिंग सीखी होगी बोनस की कभी ना कभी, याद करना एक बार। सर याद करना क्यों है, सुनो तो सही एक बार अकाउंटिंग, ताकि आपको ये टॉपिक याद हो जाए हमेशा के लिए। आप जब भी शेयर्स इशू करते हो तो क्या करते हो, टू शेयर कैपिटल, बैंक से पैसा लेते हो, पर Bonus Issue में बैंक से पैसा नहीं आ रहा तो डेबिट क्या करूं, टू शेयर कैपिटल। ठीक है सर, रिजर्व को खत्म कर रहे हो ना, रिजर्व में से पैसा निकाल रहे हो, रिजर्व का क्रेडिट बैलेंस होता है debit, reserve account debit to share capital. कितने अमाउंट से सर, बोनस शेयर की वैल्यू 250 शेयर्स इशू करें, एक शेयर की फेस वैल्यू 100, तो 250 इंटू 100 25,000 कंप्लीट। बस यही तो है। तो यानी रिजर्व इतने अमाउंट से कम हो गए, यानी रिजर्व हमने कितने अमाउंट से कम करे, bonus share into face value per share, 250 bonus share into 100 की फेस वैल्यू। आप ऐसे भी निकाल सकते हो, पहले 1 लाख की कैपिटल थी, अब 125 की हो रही है, यानी कैपिटल 25,000 से बढ़ानी है, यानी उतना ही पैसा रिजर्व से निकलेगा, तो बैलेंस शीट ऑटोमेटिकली मैच भी हो जाएगी आपकी। क्लियर, ये आपको पता होना चाहिए। एक क्वेश्चन में आता है और ये स्टूडेंट कभी भी नहीं समझ पाते, जबकि बोनस की अकाउंटिंग वो पढ़ के आए हैं। वही चीज़ बस मैंने रिपीट करवाई है। इसके बाद आपसे पूछा जाए कि Bonus Issue की वजह से ईपीएस क्या हो जाएगा, Bonus Issue होने के बाद कंपनी का ईपीएस क्या हो जाएगा, अर्निंग्स क्या हो जाएंगी। बहुत आसान, आप क्या कर लो, earnings available to equity shareholder before bonus क्या थी वो ले लो कंपनी की। अब मान लीजिए कंपनी की जो earning available to equity shareholder before bonus थी वही आगे फ्यूचर में कंटिन्यू रहेंगी। क्यों सर, अर्निंग में क्या चेंज होगा भाई, MERGER के केस में तो हम सामने वाली कंपनी की अर्निंग और ऐड कर लेते, पर Bonus Issue में तो हमारी अर्निंग है, बस यही फ्यूचर में होंगी। ठीक है, यही अर्निंग रहेंगे, हम सेम मान के चलते हैं कि यही अर्निंग फ्यूचर में होंगी। Earning available to equity shareholder before bonus वाली आप एज it is ले लेना, लेकिन अब नंबर ऑफ शेयर्स बोनस के बाद बढ़ चुके होंगे, तो number of equity shares outstanding after bonus लेना, ये होगा ईपीएस आफ्टर Bonus Issue. पता है ये ईपीएस का मतलब क्या है, जैसे ही Bonus Issue हुआ ना उसके तुरंत बाद का ईपीएस, इमीडिएटली बाद का, ऐसा नहीं एक साल बाद का, इतने टाइम बाद का, तब तो अर्निंग्स वगैरह सब अलग दे देगा। ये इमीडिएटली बाद का Bonus Issue हुआ, अब बताओ क्या है ईपीएस, तुरंत इमीडिएटली बाद का, वो पूछा जाता है। ऐसे ही एमपीएस बताओ Bonus Issue होने के बाद क्या नजर आ रही है, क्या हो सकती है। तो एमपीएस का formula EPS into P ratio, तो Bonus Issue के बाद का ईपीएस निकालिए, EPS after bonus issue into P ratio, P ratio same रहेगा क्योंकि कंपनी सेम ही है, खत्म, बहुत आसान है। लास्ट मार्केट कैपिटलाइजेशन बताओ Bonus Issue के बाद क्या होगा, सब Bonus Issue के बाद एमपीएस क्या हो गई इंटू Bonus Issue के बाद नंबर ऑफ शेयर्स क्या हो गए, बस। इसी के साथ ये टॉपिक भी कंप्लीट है। नेक्स्ट टॉपिक देखिए, Equity Buyback और शेयर रीपर्चेज, जिसे आप ओनरशिप रीस्ट्रक्चरिंग भी बोल सकते हो। देखिए मैं एक कंपनी हूँ, मैंने मार्केट में 1000 शेयर्स इशू करे हुए हैं, पर मैं 200 शेयर्स वापस खरीदना चाह रहा हूँ, क्योंकि मैं ना अपनी ओनरशिप रीस्ट्रक्चर कर रहा हूँ कि वो शेयर किसी और के पास है, ताकि उनका परसेंटेज कंट्रोल करना है मुझे। मैं एक एग्जांपल से आपको बताता हूँ। मान लीजिए मेरी कंपनी के 60,000 शेयर्स प्रमोटर्स के पास है, 40,000 सॉरी अपने 1000 शेयर्स का लेना एग्जाम्पल, तो सपोज 600 शेयर्स प्रमोटर्स के पास हैं, 400 शेयर्स मेरे हैं नॉन प्रमोटर्स के पास। तो मैं जो 400 नॉन प्रमोटर्स के पास शेयर्स है ना, उनसे 200 वापस बाईबैक करना चाहता हूँ। बाईबैक का मतलब है कंपनी डायरेक्ट शेयर खरीद रही है, उनको डिस्ट्रॉय कर देती है। तो कंपनी के आउटस्टैंडिंग शेयर अब 800 ही हो जाएंगे। तो इससे क्या होगा ना, प्रमोटर्स का जो स्टेक था, प्रमोटर्स से नंबर ऑफ शेयर्स मैंने चेंज नहीं करे, पर उनका स्टेक परसेंटेज के टर्म्स में बढ़ जाएगा। तो प्रमोटर्स का अगर स्टेक बढ़ाना हो ना इस तरीके से, यानी ओनरशिप में आपको रीस्ट्रक्चरिंग करनी हो, किसी का ओनरशिप स्ट्रक्चर, ओनरशिप परसेंटेज कम ज़्यादा करना हो, तो आप Equity Buyback का मोड यूज़ में ले सकते हो, यानी शेयर रीपर्चेस करना। तो Equity Buyback का मीनिंग क्या है? It is a process in which company buys its own equity shares from the market to reduce the number of equity share outstanding. मेरे number of equity share outstanding market में ज़्यादा है, उनको रिड्यूस करने के लिए कंपनी Equity Buyback कर सकती है। तो अब बाईबैक करने के लिए मेरे को पैसा देना पड़ेगा, फ्री में शेयर थोड़ी ना खरीद पाऊंगा मैं। तो buyback price, price at which shares are bought back, ऐसी प्राइस जिसपे मैं शेयर्स बाईबैक करूंगा, is generally at a premium over current market price of share. वो जनरली प्रीमियम पर होती है current market price of share. Example से समझना, मान लो 1000 शेयर एग्जिस्टिंग आउटस्टैंडिंग है बाईबैक से पहले, 200 शेयर्स बाईबैक करना चाहता हूँ, तो ये 200 शेयर जो बाईबैक करूंगा ना, इनको मैं ऑफर दूंगा। देखो मैं तुम्हें को बता रहा हूँ कि 100 रुपीज़ की एक शेयर की मार्केट में आज प्राइस चल रही है, तो 100 रुपीज़ ले लो और शेयर मुझे दे दो, बाईबैक करना चाहता हूँ। तो ये शेयर होल्डर्स है ना मना भी कर सकते हैं, बोलेंगे यार 100 रुपीज़ तो मार्केट में मिल रहा है, मार्केट में बेच लेंगे, बेचना होता तो बाईबैक क्यों करवाएं, आपको शेयर क्यों दे। तो कंपनी ऐसे केस में क्या करती है, जनरली मार्केट प्राइस जो चल रही होती है ना, उसमें कुछ प्रीमियम बोल देती है कि भाई मार्केट 100 प्राइस चल रही है, 10% एक्स्ट्रा देंगे, यानी 110 रुपीज़ देंगे, ये है बाईबैक प्राइस, आप शेयर बेचो। शेयर होल्डर सोचेंगे मार्केट में 100 की प्राइस है, क्या पता शेयर की फ्यूचर में प्राइस बढ़े घटे कुछ भी हो, कौन माथा पच्ची करेगा, 110 में कंपनी खरीद रही है, बेच के निकल लो, कंपनी डायरेक्ट खरीद रही है। इससे generally buyback price current market price से प्रीमियम पर होती है। ये जनरली बोला है, ये कोई फिक्स रूल नहीं है, प्रैक्टिकल लाइफ में हो सकता है इससे कम भी हो बाईबैक प्राइस मार्केट प्राइस से, या इसके बराबर हो, या क्वेश्चन में भी हो सकता है इसके बराबर हो, कम भी हो, कुछ भी हो सकता है, लेकिन ये जनरली ऐसा मिलेगा आपको, ये ध्यान रखना। तो buyback price per share generally कैसे आती है, current market price per share plus buyback premium per share. Buyback करने के लिए हम प्रीमियम कितना दे रहे हैं पर शेयर। इसके बाद बाईबैक करने के लिए आपको टोटल अमाउंट कितनी रिक्वायरमेंट होगी। देखो बाईबैक करना है, मैंने शेयर अनाउंस कर दिया कि 200 शेयर्स बाईबैक करूंगा इस प्राइस पर, तो सर उसके लिए मुझे टोटल अमाउंट की रिक्वायरमेंट पहले ही देख लेनी है, मैंने अनाउंस तो कर दिया, मेरे को बताओ टोटल पैसा पे करना पड़ेगा ना बाईबैक करने के लिए, शेयर्स खरीदने के लिए। 200 इंटू 110 कितना, 22,000 रुपीज़। मैंने बाईबैक अनाउंस कर दिया और बाद में देखा तिजोरी में तो पैसा ही नहीं था, शेयर होल्डर्स तो पैसा मांगने आ जाएंगे कि शेयर आपने बाईबैक कर लिया, पैसा दिया ही नहीं। तो पहले ही मेरे को प्लानिंग करनी पड़ेगी कि मेरे को बाईबैक करने के लिए टोटल अमाउंट की कितनी रिक्वायरमेंट है। कैसे आएगा, सिंपल सा है, कितने शेयर्स बाईबैक कर रहा हूँ, number of equity shares bought back into buyback की प्राइस क्या है पर शेयर, खत्म, बिल्कुल आसान सा है।
इसके बाद देखिए बाईबैक के इफेक्ट क्या आते हैं Equity Buyback के। Number of equity shares outstanding after buyback decrease हो जाते हैं, बोनस में इंक्रीज, इसमें डिक्रीज आफ्टर बाईबैक। कैसे? Number of equity shares outstanding before buyback minus number of shares bought back. पहले 1000 शेयर से 200 बाईबैक कर लिए तो अब 800 ही बचेंगे ना, सिंपल सा है। अब ईपीएस आफ्टर बाईबैक सेम वही तरीके से लॉजिक से सोचना है। बाईबैक के बाद कंपनी का ईपीएस क्या होगा ये बताओ। तो sir earning available to equity shareholder before buyback क्या थी, यही फ्यूचर में कंटिन्यू होगी, ये मान के चलेंगे अपन। डिवाइड में number of equity share outstanding after buyback, ये चेंज हो जाएंगे। बस इसमें एक एडजस्टमेंट एक्स्ट्रा होगा न्यूमरेटर में, क्या होगा, माइनस करना है interest on loan taken for buyback 1 minus tax rate. Sir ये क्यों किया हमने, क्या किया ये interest on loan taken for buyback 1 minus tax rate, ये क्या चीज कर दी हम लोगों ने। अब ध्यान से सुनना ये क्या चीज है। देखिए आपको earning available to equity shareholder before buyback वो एज it is ले लेनी है क्योंकि फ्यूचर में यही कंटिन्यू होगी। Divide by number of share after buyback, ये चेंज हो जाएंगे तो आ जाना चाहिए, पर एक एडजस्टमेंट करना, माइनस करना आपको। क्या माइनस करना है सुनो, बाईबैक करने के लिए मुझे अमाउंट की जरूरत है 22,000 के, अभी मैंने बताया total amount required for buyback. लेकिन मैंने देखा यार ये अमाउंट तो मेरे पास है ही नहीं तिजोरी में, मेरे को तो लोन पे पैसा लाना पड़ेगा और फिर मैं दे पाऊंगा, तो मैं लोन पे लेके आ रहा हूँ। और लोन पे लाऊंगा तो इंटरेस्ट आएगा सपोज 10%, यानी सर 22,000 का 10% यानी 2,200 की इंटरेस्ट कॉस्ट आएगी। बाईबैक करूंगा तो उसके लिए पैसा देना है, पैसा लोन पे लाऊंगा तो इंटरेस्ट कॉस्ट आएगी, तो सर फ्यूचर में अब 2,200 का ये और खर्चा बढ़ गया, तो सर ये अर्निंग्स तो पहले की है, फ्यूचर में अब 2,200 का और खर्चा लगेगा। लेकिन सर खर्चा लगेगा तो टैक्स सेविंग भी होगी, भाई खर्चा लगेगा तो टैक्स सेविंग होगी क्योंकि अर्निंग्स तो ऑलरेडी आफ्टर टैक्स है ना, तो खर्चा लगेगा तो टैक्स सेविंग होगी। नेट खर्चा कितना होगा, इंटरेस्ट का खर्चा 1 माइनस टैक्स रेट, ठीक है, 1 माइनस टैक्स रेट सपोज 30% है तो इससे कर दिया, तो नेट खर्चा मेरा ये होगा, इसको माइनस कर दो, फ्यूचर में आपको ये अर्निंग्स मिलने वाली है। बहुत आसान है, बस बाईबैक के केस में ये और होता है आपको, क्लियर। तो अब interest on loan taken for buyback कैसे आता है, total amount required for buyback into interest rate on loan percentage. Logical है, कुछ भी स्पेशल रट्टा मारने की जरूरत नहीं। बाईबैक के बाद मार्केट प्राइस क्या हो जाएगी, EPS after buyback into P ratio. Buyback के बाद मार्केट कैपिटलाइजेशन क्या हो जाएगा, बाईबैक के बाद की मार्केट प्राइस इंटू बाईबैक के बाद नंबर ऑफ शेयर्स, कंप्लीट। इसी के साथ ये टॉपिक भी आपका कंप्लीट और पूरे चैप्टर के सारे कंसेप्ट्स मैंने आपको डिटेल में रिवाइज करा दिए A to Z। मैंने इवन वो कंसेप्ट भी आपको बताए हैं जो क्लास में मैंने रेगुलर बैच में डिस्कस होते हैं कंसेप्चुअल क्लैरिटी के लिए, जिनको क्वेश्चन के लिए जरूरत भी नहीं पड़ती। और भी डिटेल बातें होती है पर उतना अपन इस वीडियो को नहीं खींच सकते तो वो सब बातें नहीं करेंगे। सारे कंसेप्ट मैंने बता दिए हैं। अब आप ये कंसेप्ट रिवाइज कर चुके हो, कंसेप्ट नोट्स एक बार पढ़ना और QUESTION BANK के जो क्लास में मैंने A to Z सारे सोल्यूशन आपको लिखवा के कराए हुए हैं उनसे रिवाइज कर लेना, ठीक है। तो आपके आसानी से सारे क्वेश्चन रिवाइज हो जाएंगे, कहीं दिक्कत नहीं आएगी। और जिन्होंने क्लास नहीं ली है, जो मेरे स्टूडेंट्स नहीं है, यूट्यूब से देख रहे थे, आप रिवाइज करना, नोट्स पढ़ना, उसके बाद QUESTION BANK से क्वेश्चन खुद सॉल्व करना, फिर आंसर मैच करना। डायरेक्टली QUESTION BANK का सॉल्यूशन मत देखना, वरना कुछ मैच नहीं होगा, कुछ समझ ही नहीं आएगा आपको क्या कर रखा है। खुद सॉल्व करना फिर मैच करना। फिर भी आपको किसी को भी डाउट हो, चाहे क्लास स्टूडेंट हो नहीं हो, आप मैसेज डाल देना मुझे, ठीक है। आप मुझे मैसेज करो, मैं रिप्लाई करता हूँ हर स्टूडेंट का। और ज़्यादा बेस्ट रहेगा वीडियो के कमेंट्स में डाल देना, और वीडियो के कमेंट्स में ये भी बता देना वीडियो कैसा लगा, ठीक है। तो वो भी आप थोड़ा सा बता सकते हो।
उससे मेरे को ही मोटिवेशन मिलता है और अच्छा लगता है। अगर आपको अच्छा लगा तो कुछ इंप्रूव करना रहे तो वो भी मैं करूँगा, ठीक है। और आप मैसेज में भी आप मुझे कभी भी डाउट पूछ सकते हो, चाहे क्लास स्टूडेंट हो नहीं हो, उस सबसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये आपको फॉलो करना है। अब देखिए मैं कुछ QUESTION BANK से आपको चीज़ें बता देता हूँ, कुछ स्पेशल क्वेश्चन के पॉइंट्स जो क्लास स्टूडेंट नहीं है उन लोगों के लिए, ताकि उन लोगों को वो पॉइंट्स समझ में आ जाए। देखो मैंने QUESTION BANK में कैटेगरी वाइज बनाया हुआ है, ये तो आपको पता ही है। कैटेगरी वाइज भी जो टॉपिक पहले पढ़ाता हूँ उस अकॉर्डिंग सीक्वेंस से लगाए हुए हैं, ताकि क्लास में अपने क्वेश्चन 1 2 3 ऑनवर्ड्स होते हैं। कभी भी अपन ऐसा नहीं करते कि पहले 40 नंबर वाला क्वेश्चन निकाल लो फिर 28 निकाल लो, ऐसा अपन ने कभी नहीं किया। 1 2 3 ऑनवर्ड्स करें, क्योंकि अपन ने sequence wise easy to hard topic पढ़े, उसी सीक्वेंस में अरेंज है क्वेश्चन। तो ये तो बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है। इनमें देखो आपको स्वैप रेशियो बोला है और 3 बेसिस दिए है, उनके वेट दिए, उसके बेसिस पे अपन ने कैलकुलेट किया था। क्लास में देखो ये सॉल्यूशन किया था अपन ने, ये वेट के आपको डेटा दे रखा था, तीनों निकाले, वेट लगाए और एक्सचेंज रेशियो निकाला। ये क्लास में आपको सॉल्यूशन कराए हुए हैं। तो इस तरीके से करने का क्वेश्चन था, ये तो बेसिक है, इनमें कोई स्पेशल पॉइंट नहीं है। देखो ये जो क्वेश्चन होते हैं इसमें पूछता है आपको book value per share after acquisition बतानी है MERGER के बाद की, तो इसमें वही पॉइंट लगाना है। इसमें सारे स्टूडेंट जो मेरे से पढ़े हुए नहीं है उनके हर स्टूडेंट का डाउट आता है इसमें कंफर्म है कि ये आया कैसे, रिजर्व का ये बैलेंस कैसे आया, ये 450 कैसे आ गया। ये वही, अब आप डायरेक्टली मत देखना, जो नोट्स में पढ़ाया वो फॉलो कर लेना। मैंने निकालना सिखाया है ना कैसे निकालते हैं रिजर्व का आफ्टर बैलेंस, आफ्टर MERGER का बैलेंस, देखना यहाँ पे सॉल्यूशन मैंने आपको करवाया था। देखो शेयर कैपिटल में मर्ज्ड एंटिटी के shares into face value per share of acquirer plus reserves में एक्वायरर के रिजर्व्स प्लस टारगेट का कैपिटल रिजर्व ऑन एक्विजिशन, यानी टारगेट की बुक वैल्यू माइनस टारगेट को जो शेयर्स दिए उनकी फेस वैल्यू 450, ये आ गई बुक वैल्यू। पूरा आपको क्लास में सॉल्यूशन कराया हुआ है, ये BVPS निकाल के दिखाया था, तो सारे अपन ने आंसर करे हुए हैं, तो उस अकॉर्डिंग आप फॉलो करते जाना। इसमें डाउट रहता है जो मैंने बताया था। इसी के साथ इसमें एक पॉइंट है जिसमें आप बोनस शेयर्स और स्प्लिट अप शेयर कर रहे हो, तो बोनस शेयर की वजह से रिजर्व वापस से चेंज होंगे और शेयर कैपिटल चेंज होगी, ये भी मैंने आपको क्लास में कराया था। देखो इसी क्वेश्चन का ये भी दिखा देता हूँ, फटाफट रिवाइज कर लो। देखो Bonus Issue से क्या होगा, 350 की कैपिटल थी, 1/2 का Bonus Issue हो रहा है तो कैपिटल इतने से बढ़ जाएगी, ये टोटल कैपिटल हो जाएगी, यानी रिजर्व्स इतने ही अमाउंट से कम हो जाएंगे तो ये रिजर्व्स हो जाएगी। जो नोट्स में लिखवाया वो एज it is apply हो गया। स्टॉक स्प्लिट अप भी हो रहा है, यानी अब टोटल कैपिटल ये हो गई, शेयर एक 5 रुपये का बनाना है, नंबर ऑफ शेयर्स इतने हो जाएंगे। इसके बाद अब आपको कुछ नहीं करना, अब डायरेक्टली BVPS पूछा है आफ्टर MERGER, तो total book value divide by number of shares, और EPS भी पूछा होगा तो वो भी अपन ने उस अकॉर्डिंग कर लिया।
इसके बाद देखो ये एक बैंक वाला क्वेश्चन है। बैंक वाले क्वेश्चन में आपको कुछ चीज़ें बता रखी है, इनके बेसिस पे आपको क्या निकालना है, स्वैप रेशियो, तो वेट से अप्लाई करने हैं। अब यहाँ पे देखोगे ना तो gross NPA, capital adequacy ratio, MPS और बीवीपीएस। तो capital adequacy ratio, MPS, BVPS ये सारे पॉजिटिव पैरामीटर होते हैं, तो टारगेट डिवाइड बाय एक्वायरर का पैरामीटर। लेकिन एनपीए क्या है, नेगेटिव पैरामीटर है, तो पहले आएगा एक्वायरर का, फिर आएगा डिनोमिनेटर में टारगेट का। इसमें भी बहुत से स्टूडेंट्स, अदर स्टूडेंट्स के डाउट्स रहते हैं, तो वो आपको अब नहीं आना चाहिए कभी भी। और इस क्वेश्चन में प्रीलिमिनरी एक्सपेंस दे रखा है, तो बुक वैल्यू निकालते टाइम इसका एडजस्टमेंट करना मत भूलना। इंस्टीट्यूट की गलती आजकल होता नहीं है वैसे ये प्रीलिमिनरी, पर पहले के टाइम में था। इसके अलावा इस क्वेश्चन में एक और डाउट आता है, पता नहीं वो क्यों ही आता है। आपको कार का फॉर्मूला क्वेश्चन में गिवन है, ये रहा एनपीए का फॉर्मूला गिवन है। इसके बाद क्वेश्चन में पूछते हैं कि सर आपको मर्ज्ड एंटिटी का कार का रेशियो और एनपीए का रेशियो निकालना है, तो फॉर्मूला मालूम है, लेकिन सर हम ये रिस्क वेटेड असेट ये कैसे निकालेंगे? अरे भाई इस फॉर्मूला में कार का परसेंटेज गिवन है, इंडिविजुअल कंपनी का बुक वैल्यू गिवन है, तो risk weighted asset individual company की निकाल नहीं सकते क्या फॉर्मूला में डेटा डाल के, तो उनका टोटल मर्ज्ड एंटिटी किया जाएगा। ऐसे ही इंडिविजुअल एंटिटी का एडवांसेस गिवन है, एनपीए रेशियो गिवन है, तो इंडिविजुअल एंटिटी का एनपीए का अमाउंट निकाल नहीं सकते क्या, तो ऐसे मर्ज्ड एंटिटी का मिल जाएगा, तो फिर मर्ज्ड एंटिटी का रेशियो आ जाएगा। मतलब इनमें तो डाउट होना ही नहीं चाहिए, वो डाउट्स आते हैं। इसके बाद देखिए ये क्वेश्चन है, इसमें अपन एक्सचेंज रेशियो डिस्चार्ज कर रहे हैं शेयर्स दे के सामने वाले को, लेकिन क्वेश्चन में आपको कंसीडरेशन का अमाउंट गिवन है, तो इसमें वो वाला ही टॉपिक लगेगा। कंसीडरेशन का अमाउंट गिवन हो, शेयर्स ऑफर के थ्रू दे रहे हो, तो आप amount of consideration divide by MPS of A करोगे। जैसे टी लिमिटेड के ऑफर में आप कंसीडरेशन इतना दे रहे हो और आपको number of shares to be issued बताना है, तो अपने शेयर की प्राइस से डिवाइड किया तो आ गया। ठीक है, ये वो क्वेश्चन है जिसमें अमाउंट ऑफ कंसीडरेशन दे, मैंने बोला एक आध क्वेश्चन में होता है। इस क्वेश्चन में एक और पॉइंट स्पेशल है, ई लिमिटेड सामने वाली कंपनी ने भी अपना एक ऑफर रखा है कि मेरे को 2 शेयर्स के बदले 1 शेयर दे दो, यानी मार्केट प्राइस के बेस पे। देखो मार्केट प्राइस के बेस पे निकालोगे सेम आएगा कि भाई मार्केट प्राइस के बेस पे निकालोगे तो 110 डिवाइड बाई 220 यानी 1/2, 2 के बदले 1 शेयर्स। अब इस क्वेश्चन में आपसे स्पेशली पूछा है नेट कंसिडरेशन पेबल, तो नेट कंसिडरेशन कितना देंगे सामने वाले को अपन? सर इस केस में कंसिडरेशन कैसे निकालें? बहुत आसान है, सामने वाले के 6 लाख शेयर है, हमें कितना शेयर देना है, 4 एवरी 2 1 शेयर, यानी एक्सचेंज रेशियो 1/2 है। तो यानी आपका आंसर क्या हुआ, देखो इस केस में हम कितने शेयर इशू करने वाले हैं, 6 लाख इंटू 1/2 यानी 3 लाख शेयर। हम 3 लाख शेयर इशू करने वाले हैं, कंसिडरेशन का अमाउंट बताना है, तो 3 लाख शेयर की वर्थ कितनी है, मैं मेरे शेयर इशू करूंगा, मेरे शेयर की मार्केट प्राइस कितनी है अक्वायरर की, देखना अक्वायरर के शेयर की प्राइस 220 है, मैं मार्केट प्राइस पे शेयर इशू करना है, क्वेश्चन में लिखा है, तो यही कंसिडरेशन हो गया। दूसरे केस में पूछा number of shares to be issued, वो ऑलरेडी निकाल के बैठ चुके थे अपन 3 लाख 6 लाख इंटू 1/2। तो ये सॉल्यूशन क्या जब आप डायरेक्टली देखते हो ना कभी समझ नहीं आता, वरना इतना आसान था ये। आगे देखिए अब आप, एक क्वेश्चन ये है, इसमें inventory turnover ratio, debtor turnover ratio दे रखा है। आपको क्या है इस क्वेश्चन में सेल्स का अमाउंट चाहिए ताकि आप आगे वर्किंग कर सको, वो सब डिटेल में मैं अभी नहीं बात करूंगा, क्लास में करवाया आपको। तो सेल्स के अमाउंट के लिए आपको लगता है कि यार इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो में COGS divide by inventory आता है, डेटर टर्नओवर रेशियो में सेल्स डिवाइड बाय डेटर आता है, डेटर टर्नओवर रेशियो लगा लेते हैं तो उससे आंसर मिल जाएगा। COGS निकालेंगे अगर इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो तो GP ratio को अपन को COGS ratio में कन्वर्ट करना पड़ेगा, फिर अप्लाई करेंगे, थोड़ा लेंदी हो जाएगा। तो वो स्टूडेंट जो कर रहे हैं ना उनको अभी तक बेसिक्स ऑफ AFM नहीं आते, जो बेसिक्स में मैंने पढ़ा रखा है, ठीक है। डेटर टर्नओवर रेशियो का फॉर्मूला सेल्स बाई डेटर नहीं होता, इसका फॉर्मूला होता है क्रेडिट सेल्स बाई डेटर। हमें चाहिए टोटल सेल्स, तो कैश सेल क्वेश्चन में गिवन नहीं है, कहाँ से निकालोगे? इसलिए ये फॉर्मूला सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए आप क्वेश्चन गलत करो इसलिए दे रखा है। इस क्वेश्चन में डेटर टर्नओवर रेशियो का कोई रोल नहीं हो सकता, सिर्फ इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो काम में लेना पड़ेगा। कुछ स्टूडेंट बोलते हैं कि सर इंस्टीट्यूट ने इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो से निकाला, हम डेटर टर्नओवर रेशियो से निकाल रहे हैं तो हमारा आंसर मैच नहीं हो रहा। कभी ज़िंदगी में होना भी नहीं है तुम्हारा, क्योंकि तुम्हारे कंसेप्ट ही क्लियर नहीं है। तो वो क्लियर करो तो कभी दिक्कत नहीं आएगी, इंस्टीट्यूट को गालियाँ देना भी बंद कर दोगे। इंस्टीट्यूट हर जगह गलत नहीं होता, जहाँ गलत होता है वो हम भी बता देते हैं, क्योंकि वो भी इतना महान नहीं है इंस्टीट्यूट, उनके भी हाल बहुत ख़राब है। लेकिन अगर उनके हाल ख़राब है तो हमें अपने हाल ज़्यादा ख़राब नहीं करने, हमें एटलीस्ट उनका लेवल तो मैच कराना है ना, ठीक है। तो वो आप थोड़ा ध्यान रखो। इसके बाद देखिए आपको इस क्वेश्चन में पूछा है पोस्ट MERGER मार्केट वैल्यू, और बोला P ratio is likely to remain the same, यानी पोस्ट MERGER फर्म की आपको वैल्यू चाहिए तो पोस्ट MERGER MPS चाहिए, तो उसके लिए बोला पी रेशियो सेम रहने वाला है, यानी एक्वायरर का पी रेशियो कंटिन्यू करेगा। मैंने क्या बोला, एक्वायरर का पी रेशियो दे रखा है, ये ऐसी लाइन मिले यानी मर्ज्ड एंटिटी का पी रेशियो दे रखा है, वैसा मत बोल देना दे नहीं रखा, यही है उसका मतलब। आपको बोला प्रॉफिट बताओ शेयर होल्डर्स को क्या होगा MERGER की वजह से, कुछ नहीं बोला sir, on the basis of EPS MPS, on the basis of MPS निकालोगे, ठीक है। ये सब अपन ने करा हुआ है। जैसे इसमें बोला एक्सपेक्टेड मार्केट प्राइस बताओ ए लिमिटेड आफ्टर एक्विजिशन, यानी मर्ज्ड एंटिटी की market price, assuming P multiple remain unchanged, यानी एक्वायरर का पी रेशियो सेम कंटिन्यू रहने वाला है मर्ज्ड एंटिटी में। इस तरीके से आपको वर्डिंग देता है, ये आप फोकस करना। इसके बाद देखो इस क्वेश्चन में बताओ एमपीएस क्या हो गया after acquisition, assuming P ratio adversely affected by 10%, यानी एक्वायरर का पी रेशियो 10% से कम होने वाला है मर्ज्ड एंटिटी में, यानी 9 हो जाएगा मर्ज्ड एंटिटी का पी रेशियो। क्वेश्चंस में मैं देख लेता हूँ और कोई स्पेशल पॉइंट हो आपको बता दूँ।
देखो अगर इस क्वेश्चन को देखोगे ना, इस क्वेश्चन में कहीं पे भी ये नहीं बोला पी रेशियो मर्ज्ड एंटिटी का क्या होना चाहिए, कहीं नहीं बोला। तो इस क्वेश्चन में आपको है ना पोस्ट मर्जर मार्केट वैल्यू निकालनी पड़ेगी, क्योंकि आपको देखो फॉर्मूला लेना पड़ेगा। मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो बताओ विदाउट डाइल्यूशन ऑफ ईपीएस वाले में कोई दिक्कत नहीं है, एमपीएस वाले में तो मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो अक्वायरर निकालता है एमपीएस 80, तो उसका फॉर्मूला क्या लोगे यहाँ पे, पी रेशियो नहीं बता रखा तो VA plus VT plus synergy in market value. VA यानी अक्वायरर की pre merger market value, VT मतलब टारगेट की pre merger market value, synergy तो सिनर्जी का अमाउंट नहीं दे रखा, पढ़ो क्वेश्चन में लिखा हुआ है इग्नोर सिनर्जी, सिनर्जी का अमाउंट जीरो मान के चलो खत्म। तो ये ध्यान रखना आप, पी रेशियो नहीं दे रखा इस वजह से ये फॉर्मूला लगाओगे आप, ये आपको देखना पड़ेगा। देखो इस क्वेश्चन में बोला मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो बताओ क्या होगा, मर्ज्ड एंटिटी का पी रेशियो ये है तो यानी मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो पूछा, कुछ नहीं बोला तो विदाउट डाइल्यूशन ऑफ एमपीएस, और पी रेशियो मर्ज्ड एंटिटी का दे रखा है तो वो वाला फॉर्मूला काम में लेना एमपीएस के लिए। मिनिमम एक्सचेंज रेशियो क्या होगा टारगेट के लिए, कुछ नहीं बोला without dilution of MPS, P ratio merged entity का बता रखा है तो यानी एमपीएस 80 के लिए P ratio of merged entity वाला फॉर्मूला। इनमें मेथड जो बताया उससे सॉल्व करना, फिर आंसर मैच करना, डायरेक्टली देखोगे कभी नहीं समझ आने वाला। बेसिक बेसिक से क्वेश्चन है, बहुत आसान चैप्टर है। इसके बाद देखो एक ये स्पेसिफिक टाइप का क्वेश्चन होता है, इसमें कैश ऑफर वाला। अब देखो कैश ऑफर वाली हेडिंग आ गई। कैश ऑफर के जो क्वेश्चन आते हैं ना एग्जाम में, वो कभी भी सिंगल नहीं आते, उनमें शेयर ऑफर का पॉइंट घुसा ही दिया जाता है। इसमें शेयर ऑफर का पॉइंट भी है, लास्ट है कैश ऑफर वाला पॉइंट, थर्ड पॉइंट। देखो इसमें क्या हो रहा है, जो सामने वाली बीसीडी कंपनी है ना, उसकी करंट ग्रोथ रेट बता रखी है। मर्जर अगर वो मेरे कंट्रोल में आ जाएगी, जब मर्ज कर लूंगा, अक्वायर कर लूंगा, तो उसकी ग्रोथ रेट बढ़ जाएगी, ये बता रखा है। Current market price of share दे रखी है, उसका एक्सपेक्टेड डिविडेंड यानी D1 दे रखा है। डिविडेंड कुछ नहीं बोला हो तो D1 होता है, सिक्योरिटी वैल्यूएशन में लिखवाया हुआ है। तो यानी इस क्वेश्चन में सामने वाली कंपनी का डिविडेंड ग्रोथ फॉर्मूला से वैल्यू निकाल सकते हो, बिजनेस वैल्यूएशन में सिखाया था। पहले इसकी केई निकालोगे एग्जिस्टिंग ग्रोथ से, और फिर आप उसकी नई वैल्यू निकाल लोगे न्यू ग्रोथ से। तो यानी इसकी वैल्यू आप निकाल सकते हो एक वैल्यूएशन अप्रोच से। तो वीटी इस क्वेश्चन में आपको जरूरत पड़ेगी, क्योंकि सेकंड पार्ट तक देखो इस क्वेश्चन में कहीं पी रेशियो वगैरह की बात नहीं करी। Gain loss to share holder पूछा तो एमपीएस 80 चाहिए होगा, कुछ नहीं बोला तो on basis of MPS। MPS 80 कैसे निकालोगे, VA plus VT करके, क्योंकि इस क्वेश्चन में कहीं नहीं दे रखी है आपको प्री मर्जर वैल्यू। तो आपको वीटी कैसे निकालोगे, मतलब सॉरी प्री मर्जर वैल्यू लेके, पी रेशियो नहीं दे रखा, लेकिन प्री मर्जर वैल्यू नहीं लेंगे इस वाले क्वेश्चन में, टारगेट की हम कैलकुलेटेड वैल्यू लेंगे, क्योंकि प्री मर्जर वैल्यू जब लेते हैं जब उसकी कैलकुलेटेड वैल्यू निकालना पॉसिबल ना हो। इस वाले क्वेश्चन में कैलकुलेटेड वैल्यू निकालना पॉसिबल है, ये प्री मर्जर वैल्यू यहाँ पे मत लेना। गेन लॉस निकालते वक्त आप मार्केट प्राइस ही लोगे, क्योंकि वहाँ फॉर्मूला में मार्केट प्राइस लिखा हुआ है और ऊपर लिखा होता है VA plus VT, वो वर्डिंग हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। देखो इस क्वेश्चन का एक बार मैं सॉल्यूशंस में दिखाऊं, ये अपन ने क्लास में सॉल्यूशन करे थे।
देखो सबसे पहले मैंने सामने वाली कंपनी की वैल्यू निकाली, कैलकुलेटेड वैल्यू आई 30 और मार्केट प्राइस है 20। तो वीटी जब अपन लेंगे ना, वीटी में मैंने वो कैलकुलेटेड वैल्यू दिलवाई थी आपको, कैलकुलेटेड लेना। अक्वायरर की कोई कैलकुलेटेड वैल्यू पॉसिबल नहीं थी तो वो था सिनर्जी मार्केट वैल्यू अलग से दे नहीं रखा था, वो ऑटोमेटिकली इसमें आ चुका। तो इस तरीके से अपने मार्केट प्राइस निकाली थी। गेन लॉस निकालते वक्त अब मार्केट प्राइस ही होगी पोस्ट MERGER अक्वायरर की प्री MERGER एमपीएस। टारगेट के लिए इक्विवेलेंट एमपीएस ली थी अपन ने, प्री MERGER यहाँ पे एमपीएस ही लेना टारगेट की गेन लॉस के लिए। गेन लॉस के लिए कैलकुलेटेड वैल्यू मत लेना, ये तो अक्वायरर जब एक्विजिशन कर लेगा तो उसके अकॉर्डिंग ये वैल्यू होनी चाहिए। भाई टारगेट वाले गेन लॉस देखेंगे तो उसके लिए तो वो प्री MERGER एमपीएस से कंपेरिजन करेंगे। आपको नोट्स में जो लिखा हुआ है वो एज it is follow करो, कभी गलती नहीं होगी, बस ये ध्यान रखना आप लोग। सेकंड वाला पार्ट कैश ऑफर का है, ईपीएस वगैरह की जरूरत पड़ेगी तो देखो आपको सेकंड पार्ट में 10% वो रेट दे रखी है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट के लिए। और सेकंड पार्ट में पी रेशियो मर्ज्ड एंटिटी का बोला है, MERGER के बाद बदलेगा नहीं, यानी सेकंड पार्ट में एमपीएस 80 के लिए आप पी रेशियो वाला फॉर्मूला लगाना। क्वेश्चन में हर अकॉर्डिंग हर तरीके से आपको देखना है। इसके बाद एक ये क्वेश्चन है, इसमें देखो मैक्सिमम प्राइस पूछी है, यानी कैश पर शेयर कितना आप दे सकते हो, तो वही फॉर्मूला आप लगा लेना। कुछ नहीं बोला तो without dilution of MPS, without dilution of MPS आप करोगे। मिनिमम प्राइस पूछी है, सामने वाला मैनेजमेंट कितना एक्सेप्ट करेगा, यानी वही विदाउट डाइल्यूशन ऑफ एमपीएस, वो कितना ऑफर विलिंग होगा ऑफर करने के लिए अपना कंट्रोलिंग इंटरेस्ट, यानी प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग ऑफर करने के लिए। इस वाले केस में सामने वाला मैनेजमेंट मिनिमम प्राइस कितनी मांगेगा, minimum market price of target मांगते हैं, वो मिनिमम टारगेट की मार्केट प्राइस है 24, ये मांगता। इस क्वेश्चन में एक एक्स्ट्रा पॉइंट किया, टारगेट वाले अपने केवल कंट्रोलिंग इंटरेस्ट, कंट्रोलिंग यानी प्रमोटर्स की होल्डिंग बेचने के लिए मिनिमम पैसा कितना मांगेंगे, यानी उसके प्रमोटर वाले लोग मिनिमम कैश कितना मांगेंगे पर शेयर। ये स्पेशल पॉइंट बोला, ध्यान से सुनना। इस कंपनी में टारगेट कंपनी ने 10 लाख शेयर्स आउटस्टैंडिंग थे, 40% शेयर्स प्रमोटर्स के पास थे, यानी 4 लाख शेयर्स। इसके बाद क्वेश्चन में बोला हुआ था कि प्रमोटर्स ही लोग है ना कंपनी के मैनेजमेंट में थे, जब मैं कंपनी खरीद लूँगा तो उनको 4 लाख रुपीज़ की सैलरी कम दूंगा पर एनम, जिससे कि ओवरऑल जो बेनिफिट है उस सेविंग्स, उस पर एनम जो सेविंग होगी मर्ज्ड एंटिटी में, उसकी प्रेजेंट वैल्यू 30 लाख है, तो सिनर्जी मार्केट वैल्यू में तो जाएगा फर्स्ट वाले पार्ट में। लेकिन इस पार्ट में क्या होगा, सामने वाले को 4-4 लाख का हर साल नुकसान होगा, तो पीवी करा जाए तो उनका loss of remuneration per share कितना होगा, 30 लाख। और टॉप मैनेजमेंट में कौन से लोग थे, टॉप मैनेजमेंट में प्रमोटर्स वाले लोग थे, यानी प्रमोटर शेयर होल्डर्स थे, तो 30 लाख रुपीस का प्रमोटर शेयर होल्डर्स को नुकसान होगा। तो इस क्वेश्चन में देखो promoter share holders minimum cash कितना मांगेंगे वो पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन में बहुत अच्छा पॉइंट है ये, ध्यान से देखना। प्रमोटर वाले शेयर होल्डर्स कितना मांगेंगे, देखो एक तो वो मांगेंगे जो प्री MERGER मार्केट प्राइस है 24 प्लस प्रमोटर शेयर होल्डर को कितना नुकसान हो रहा है 30 लाख, प्रमोटर शेयर होल्डर के नंबर ऑफ शेयर्स कितने 4 लाख, उससे डिवाइड करना। Total 10 lakh share target company के से डिवाइड मत कर देना, क्योंकि 30 लाख का लॉस तो प्रमोटर्स को ही होगा ना, यानी उनको 7.50 पर शेयर नुकसान हो रहा है, तो पर शेयर मिनिमम इतना मांगेंगे। अगर इस क्वेश्चन में बोला होता non promoter share holder minimum कितना मांगेंगे, वो एम्प्लॉयमेंट वगैरह में नहीं है, उनको कोई लॉस नहीं है वो सब, तो वो तो केवल 24 ही मांगेंगे। ठीक है, क्वेश्चन अच्छा बनाया गया है। इसी के साथ ये पॉइंट भी कंप्लीट।
ये वैल्यू ऑफ एक्विजिशन का क्वेश्चन है जो मैंने आपको कराया था, सिंपल सा है। VAT और VA निकालोगे। इस क्वेश्चन में VA जो है वो कैलकुलेटेड वैल्यू आएगी। एक्वायरर कंपनी की आप कैलकुलेटेड वैल्यू निकालने के लिए डेटा दे रखा है कैश फ्लो का, और मर्ज्ड एंटिटी की भी कैलकुलेटेड वैल्यू निकालने का डेटा है, तो दोनों उसी तरीके से निकलेगा इस क्वेश्चन में, फिर हो जाएगा सॉल्व। इसके बाद ये नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइनेंशियल फिजिबिलिटी का, उसी टॉपिक में। तो <laughs> फाइनेंशियल फिजिबिलिटी वाले में देखो ये सब कंसिडरेशन वगैरह की बात कर रखी है। डेटर और इन्वेंट्री से आप कितना रियलाइज कर लोगे वो अमाउंट भी दे रखा है आपको, वो ले लोगे, वो लेस कर दोगे। कैश का अमाउंट सामने वाले का आपको मिल जाएगा, वो लेस कर दोगे। कुछ स्टूडेंट ज़्यादा दिमाग लगाने वाले वो होते हैं, बोलते हैं सर सब कुछ कर दिया हमने, लाइबिलिटी का, डेटर, कैश, इन्वेंट्री सब रियलाइज भी कर लिया सर, फिर प्लांट एंड इक्विपमेंट को भी रियलाइज कर लेते बेच के। क्वेश्चन में कहीं बोला ही नहीं क्यों रियलाइज करोगे। तो सर कैश भी तो लिया, कैश तो आपको मिलता है, प्लांट एंड इक्विपमेंट भी सर अजम्पशन ले सकते हैं ना, मत ले लेना ऐसी अजम्पशन, वो कभी ज़िंदगी में बोलेगा भी नहीं क्वेश्चन में, क्योंकि आप सामने वाली कंपनी को खरीद रहे हो, उसकी सारी लाइबिलिटी सेटल कर दी, सारी असेट्स रियलाइज कर ली, अब उसकी प्लांट एंड इक्विपमेंट भी बेच दोगे तो फिर उस कंपनी को खरीदा क्यों था, झक मराने के लिए। सोचो उसको आपने खरीदा और उसकी प्लांट एंड इक्विपमेंट भी बेच रहे हो तो बचा क्या उस कंपनी का, उसके plant and equipment he main worth की होगी, इसलिए आपने उस पर्पज से खरीदा होगा। ठीक है, तो वो ज़बरदस्ती की अपना दिमाग मत चलाया करो अजम्पशन लेने के लिए, वो बहुत स्टूडेंट्स का इसमें डाउट रहता है, वो मैंने आपको क्लैरिफाई किया। ये Demerger का क्वेश्चन है, सारा डेटा आपको दे रखा है। देखो 1 अप्रैल को Demerger हो रहा है और आपको ये फॉर्चून इंडिया जो कंपनी है इसका 31 मार्च की बैलेंस शीट दे रखी है और फॉर्चून फार्मा की 1 अप्रैल। 1 अप्रैल को देखो क्या हुआ था ना, 31 मार्च को एक फॉर्चून इंडिया कंपनी थी जिसमें फार्मा और FMCG दो डिवीजन में काम करती है। तो फॉर्चून इंडिया ने 1 अप्रैल को फार्मा डिवीजन अलग करके फॉर्चून फार्मा लिमिटेड बना दिया। तो 1 अप्रैल को ये एग्जिस्टेंस में आई, तो 31 मार्च को अगर इस कंपनी का डेटा दे रखा है तो फार्मा प्लस FMCG दोनों का डेटा दे रखा होगा एसेट और लाइबिलिटी का, और फार्मा वाली कंपनी का तो फार्मा का डेटा आ गया होगा एज it is. तो फॉर्चून इंडिया में 1 अप्रैल को अगर आप देखोगे आफ्टर Demerger तो जो असेट बचेंगे, असेट और लाइबिलिटी वो FMCG की बचेंगे, वो निकाल सकते हो। इसकी total asset liability pharma plus FMCG में से फार्मा वाली हटा दो तो निकाल सकते हो, ये काम में आता है आपको। तो इस क्वेश्चन में सारा डेटा दे रखा है, उसमें सामने वाली कंपनी कितने शेयर इशू करेगी किस रेशियो में वो आपसे पूछा गया। तो उसके लिए अपन ने कुछ कैलकुलेशन करी है इधर क्वेश्चन के डेटा के अकॉर्डिंग। मैं आपको डायरेक्टली सॉल्यूशन से रिवाइज करा देता हूँ क्योंकि इतना टाइम नहीं है अपने पास रिवीजन में कि मैं आपको पूरा क्वेश्चन कराऊँ। तो देखो फॉर्चून इंडिया लिमिटेड के दो डिवीज़न थे, इस डिवीज़न को इस डेट को इस पर ट्रांसफर किया था। मैंने बोला था ऐसा चार्ट जरूर बनाना ताकि क्वेश्चन में गलती ना हो। तो 1 अप्रैल के बाद फॉर्चून इंडिया में FMCG बचेगा, फॉर्चून फार्मा में सिर्फ फार्मा बचेगा। Number of share outstanding Fortune Pharma में कितने होंगे वो आप निकाल लो, क्योंकि फॉर्चून फार्मा के जो नंबर ऑफ शेयर आउटस्टैंडिंग होंगे वही शेयर तो उसने इशू करे होंगे share holders of demerged company को।
तो वो कैसे निकालोगे? देखो आप फॉर्चून फार्मा का आप ईपीएस निकाल सकते हो, फॉर्चून फार्मा का आप फ्यूचर में क्या ईपीएस होगा वो निकाल सकते हो, क्योंकि फॉर्चून फार्मा का फ्यूचर का एमपीएस और पी रेशियो क्वेश्चन में गिवन है। एमपीएस, फॉर्चून फार्मा का एमपीएस और फॉर्चून फार्मा का आपको ईपीएस का डेटा क्वेश्चन में गिवन है, वो आप निकाल सकते हो। सॉरी एमपीएस का डेटा गिवन है तो इसका ईपीएस आप निकाल सकते हो। इसका ईपीएस मिल गया तो फॉर्चून फार्मा का अपकमिंग ईयर का आपको प्रॉफिट भी गिवन है, ये रहा फॉर्चून फार्मा का प्रॉफिट, ये प्रॉफिट भी आपको गिवन है। तो प्रॉफिट डिवाइड बाय ईपीएस किया तो इसके नंबर ऑफ शेयर्स मिल जाएंगे। तो यानी ये नंबर ऑफ शेयर आउटस्टैंडिंग है, तो यही इसमें इशू करे होंगे डीमर्ज कंपनी के शेयर होल्डर्स को, तो उसके अकॉर्डिंग आप रेशियो बता सकते हो। सेकंड पॉइंट में पूछा है कि जो फॉर्चून इंडिया लिमिटेड है उसके मार्केट, उसका ईपीएस क्या हो जाएगा, उसकी सॉरी मार्केट प्राइस क्या हो जाएगी एफएमसीजी वाले की आफ्टर Demerger. तो वो कैसे आएगी? आप आफ्टर Demerger उसका ईपीएस पता कर सकते हो, पी रेशियो आपको क्वेश्चन में गिवन है आफ्टर Demerger. आफ्टर Demerger का ईपीएस कैसे निकालें? बहुत सिंपल है। आफ्टर Demerger का आपको प्रॉफिट मालूम है, आफ्टर Demerger का profit number of share same रहेंगे डीमर्ज कंपनी के, ये आ गया तो ये आ गया आफ्टर Demerger एमपीएस। इसके बाद लास्ट पूछा बुक वैल्यू पर शेयर बताओ दोनों कंपनी की आफ्टर Demerger. बिल्कुल सिंपल है, फॉर्चून फार्मा की असेट लाइबिलिटी गिवन है, divide by number of share. Fortune India FMCG की असेट लाइबिलिटी निकालनी पड़ेगी एफएमसीजी की आपको, डिवाइड बाय उसके नंबर ऑफ शेयर, तो इसकी बुक वैल्यू पर शेयर। इसी के साथ ये क्वेश्चन आपका मैंने रिवाइज करा दिया है। ये रिकंस्ट्रक्शन का नॉर्मल क्वेश्चन है, वही तरीके से आप कर सकते हो, कुछ इसमें स्पेशल नहीं है। Bonus Issue का एक नॉर्मल क्वेश्चन है, वही चीज़ें करोगे तो हो जाएगा। बाकी क्लास वाले स्टूडेंट्स को क्लास सोल्यूशन से आप रिवाइज कर लेना। और ये फिर Equity Buyback का, इस क्वेश्चन में post buyback earning per share निकालना है, तो बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है ये तो। ये क्वेश्चन देखो वही Equity Buyback वाले टॉपिक का है। इसमें आप 20% शेयर्स बाईबैक कर रहे हो, करंट मार्केट कैपिटलाइजेशन दे रखा है कंपनी का 15,000 करोड़, करंट ईपीएस और करंट पी रेशियो दे रखा है। Current EPS current P ratio तो करंट एमपीएस निकाल सकते हो, करंट एमपीएस और करंट मार्केट कैपिटलाइजेशन है तो करंट नंबर ऑफ शेयर्स निकाल सकते हो बिफोर बाईबैक के। रिवर्स कैलकुलेशन का क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन में दिमाग चलाओ बहुत आसान हो जाता है। इसके बाद post buyback market price per share, buyback के बाद मार्केट प्राइस क्या होगी वो आपको दे रखी है क्वेश्चन में। और पोस्ट बाईबैक बोला गया है कि पी रेशियो सेम रहेगा, नहीं बोलता तो भी वही है। तो post buyback MPS after buyback given है, P ratio after buyback same है जो आपको गिवन है क्वेश्चन में, तो ईपीएस आफ्टर बाईबैक निकाल सकते हो। EPS after buyback into P ratio तो एमपीएस आफ्टर बाईबैक आता है, वो भी आपको मिल जाएगा। इसके बाद लोन एट 10% आप ले रहे हो बाईबैक का पेमेंट करने के लिए, क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि अमाउंट ऑफ बाईबैक आप है ना लोन लेके पे करने वाले हो। आपसे पूछा गया है कि इंटरेस्ट अमाउंट बताओ कितना आपको पे करना पड़ेगा लोन लेने पर। सर इसकी कैलकुलेशन कैसे करें, थोड़ा दिमाग चलाओ। आपके पास सारा डेटा है, ईपीएस आफ्टर बाईबैक के फॉर्मूला में डाल दो, सारा डेटा है उसको ईपीएस आफ्टर बाईबैक के फॉर्मूला में डाल दो, आंसर मिल जाएगा। देखना करंट मार्केट प्राइस निकाल सकते हो डेटा से, तो करंट नंबर ऑफ शेयर मिल जाएंगे। 20% शेयर यानी इतने शेयर बाईबैक करने हैं तो number of share after buyback मिल जाएंगे। Earning available to share before buyback आपके पास अवेलेबल है नंबर ऑफ शेयर और ईपीएस के अकॉर्डिंग, तो ईपीएस आफ्टर बाईबैक आप निकाल सकते हो क्योंकि एमपीएस आफ्टर बाईबैक है, पी रेशियो है, तो ये ईपीएस आफ्टर बाईबैक। आपके पास सारा डेटा आ गया, ईपीएस आफ्टर बाईबैक के फॉर्मूला में रखो। EPS after buyback is equal to earning before buyback निकाली थी अभी, माइनस इंटरेस्ट ऑन लोन यही निकालना है, 1 माइनस टैक्स रेट डिवाइड में number of share after buyback, interest on loan balancing figure आ जाएगा कंप्लीट। सेकंड पार्ट में पूछा लोन का अमाउंट कितना होगा, भाई लोन का अमाउंट कितना होगा, 10% इंटरेस्ट रेट है, तो देखो इंटरेस्ट ऑन लोन कैसे आता है, amount of loan into interest rate, तो अमाउंट ऑफ लोन नहीं निकाल सकते क्या। इसके बाद थर्ड पार्ट, बाईबैक का प्रीमियम पर शेयर और percentage premium over current market price. Buyback का प्रीमियम कैसे आता है, तो बाईबैक की प्राइस निकालो पहले। बाईबैक की प्राइस कैसे आएगी, आपने बाईबैक कितने अमाउंट का किया, जितना अमाउंट का लोन लिया वो बाईबैक के लिए तो लिया, डिवाइड बाय आप कितने शेयर्स बाईबैक करे वो आपको पता है, तो ये आ गया buyback price per share. Current market price per share question में गिवन है, तो ये आ जाएगी आपकी buyback premium. Buyback premium per share मिल गया तो परसेंटेज में कितना हुआ, 5000 का प्रीमियम, करंट मार्केट प्राइस 15,000 है, तो ये प्रीमियम पर शेयर परसेंटेज। बहुत आसान क्वेश्चन था, कंप्लीट है। नेक्स्ट क्वेश्चन और देख लीजिए अब आप इसी से रिलेटेड बाईबैक का। एक कंपनी है जिसके पास 100 लाख का सरप्लस कैश है और वो 27% अपने शेयर होल्डर को डिस्ट्रीब्यूट करना चाहती है, फ्री में नहीं, शेयर बाईबैक करने के लिए। भाई शेयर बाईबैक करूंगा तो पैसा देना है, तो आपकी बार मेरे पास सरप्लस तिजोरी में पैसा है उसका 27% पे करना है, यानी 27 लाख रुपीज पे करके बाईबैक करूंगा। आपकी बार बाईबैक करने के लिए कोई लोन लेने की जरूरत नहीं है इस क्वेश्चन में, इसलिए लोन की कोई वर्डिंग भी नहीं मिलेगी। तिजोरी में पैसे से बाईबैक करूँगा, कितने अमाउंट का, 27 लाख का टोटल अमाउंट ऑफ बाईबैक है। फाइनेंस मैनेजर ने एस्टिमेट किया कि बाईबैक की जो बाईबैक की प्राइस है, जो शेयर प्राइस आफ्टर रिपर्चेज है, बाईबैक के बाद जो मार्केट प्राइस है वो 10% ज़्यादा होगी बाईबैक की प्राइस से। तो बाईबैक की प्राइस आपसे फर्स्ट पार्ट में पूछा गया कि बाईबैक की प्राइस बताओ, तो उसे अपन एक बार एक्स मान लें, तो मार्केट प्राइस आफ्टर बाईबैक क्या हो जाएगी, 1.10x। इसके बाद बोला गया है कि नंबर ऑफ शेयर आउटस्टैंडिंग आज के दिन 10 लाख है और करंट ईपीएस 3 लाख है, सॉरी ₹3 है, तो करंट अर्निंग्स बिफोर बाईबैक आप पता कर सकते हो 30 लाख की, ये बाद में आपके काम में आएगा। तो आपको देखो price at which share can be buyback पता करना है, तो इसको पता करने का अलग तरीका है। इस क्वेश्चन में बोला कि मार्केट कैपिटलाइजेशन आफ्टर बाईबैक 210 लाख हो जाएगा। मार्केट कैपिटलाइजेशन आफ्टर बाईबैक का फॉर्मूला क्या होता है, मार्केट कैपिटलाइजेशन आफ्टर बाईबैक का जो फॉर्मूला है वो आपको मैंने लिखवाया हुआ है, MPS after buyback into number of share after buyback. MPS after buyback अपन ने क्या निकाला, 1.10x, क्योंकि हमें बाईबैक प्राइस पर शेयर को एक्स अज्यूम किया, ये अपन ने लिख दिया। Market capitalisation after buyback given है, बस number of share after buyback और पता चल जाए। तो ये कैसे पता करोगे, number of share before buyback पता है 10 लाख माइनस बाईबैक कितने करें शेयर, सर वो तो पता नहीं, पर वो सोचो कैसे निकाल सकते हो। बाईबैक का अमाउंट मालूम है 27 lakh, divide by buyback price per share कर दोगे तो number of share bought back पता चल गया, ये माइनस करोगे 10 लाख में तो number of share after buyback. तो बस इस तरीके से एक इक्वेशन बनेगी, इसमें से एक्स निकाल लो यानी buyback price per share automatically आ जाएगी। आपको डेटा देख के सोचना है कि कौन से इक्वेशन में पुट करूं, जो भी नोट्स में डेटा है वो सारा आपके काम का है। नोट्स याद कर लो, कभी कोई क्वेश्चन गलत नहीं होगा।
सेकंड, इसके बाद तो सिंपल है, नंबर ऑफ शेयर कितने बाईबैक कर रहे हैं, total amount buyback price per share आ गया। इसके बाद इंपैक्ट बताओ ईपीएस पे क्या होगा आफ्टर बाईबैक, तो बिफोर बाईबैक अर्निंग्स क्या है, ये है, after buyback number of share तो आ गया ईपीएस आफ्टर बाईबैक। इसी के साथ ये टॉपिक और इसके जितने भी क्वेश्चन थे वो मैंने आपको रिवाइज करा दिए हैं, तो आपको अब इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। क्वेश्चन रिवाइज जरूर थोड़ी फास्ट कराएं क्योंकि अदर स्टूडेंट्स के लिए है, तो इसमें अपन ज़्यादा टाइम यूट्यूब पे रिवीजन में नहीं दे सकते, क्योंकि एक एक क्वेश्चन को सॉल्व करने में अपने को क्लास में 20-20 मिनट तक भी लगी है, 20-25 मिनट भी वो टाइम लगता है, तो उतना अपन यहाँ पे यूट्यूब पे अफोर्ड नहीं कर सकते टाइम देना, तो वो आप समझते हैं। इसलिए मैंने कंसेप्ट डिटेल में रिवाइज़ कराया ताकि आप खुद से कर सको, स्पेशल पॉइंट्स बता दिए। तो अब आप रिवाइज़ करना और फिर क्वेश्चंस क्लास वाले सॉल्यूशन से गो थ्रू करना, क्लास स्टूडेंट हो, अदरवाइज नहीं हो तो आप नोट्स से स्टेप फॉलो करके आंसर निकालना, फिर अपना आंसर मैच करना, फिर भी डाउट हो पूछ लेना। कुछ स्टूडेंट्स को ऐसा लगे सर क्लास सॉल्यूशन हमें भी दे दो, तो देखो वो बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, आप उसके लिए तो मैसेज करना ही मत, बिना बात में मैं मना ही करूँगा, क्योंकि हर चीज़ नहीं दी जा सकती, वो कभी शेयर नहीं होंगे। तो मैं आज के लिए बोल रहा हूँ वो शेयर नहीं होंगे मतलब नहीं होंगे, तो उसके लिए प्लीज़ मैसेज मत करना, वो आपको भी समझना चाहिए कुछ चीज़ों को। तो जो चीज़ शेयरेबल होती है जैसे नोट्स, वो मैं फ्री में शेयर कर देता हूँ। तो ये आज का अपना रिवीजन वीडियो कंप्लीट। अच्छा लगा हो तो ज़रूर कमेंट्स करना, मुझे मैसेज करके भी बताना, और आप अपने जूनियर्स को भी रिकमेंड कर सकते हो, उनको भी शेयर कर सकते हो अगर आपको अच्छा लगता है तो, समझ में आता है तो। आज के लिए बस इतना ही, thank you so much.